तो आज के इस प्रोग्राम की ओर बढ़ते हैं और इसीलिए आज के इस प्रोग्राम का या फिर इस ट्रेनिंग सीरीज का नाम क्या है? परिवर्तन। तो are you excited? Are you ready? तो दोस्तों, इस ट्रेनिंग प्रोग्राम की हम शुरुआत करते हैं, क्योंकि ये भी, ये जो सेटअप देख रहे हो, ये मंथन का सेटअप है। मतलब मेरे साइड में कुछ मेंटोर रहेंगे इधर और कुछ मेरे इधर साइड में कुछ मेंटोर रहेंगे। हम सब लोग मिलके विचारों का मंथन यहां पर करने वाले हैं और इस विचारों के मंथन में ऐसे बहुत सारे नए नए हमें यहां पर विचार मिलने वाले। तो दोस्तों, हम जब फील्ड पे काम करते हैं, आप सब लोग जो फील्ड पे काम करते हो, तब होता क्या है, बहुत सारे सवाल आते, बहुत सारी कठिनाई आती है, बहुत सारे प्रॉब्लम्स आते हैं। तो वो जो प्रॉब्लम्स है या फिर कुछ सवाल आते हैं, तो कई बार ये सवाल हमारे मन में ही रह जाते, रहते कि नहीं रहते? क्योंकि कई बार ये हम किसी सीनियर को, अपलाइन को नहीं पूछ पाते, बरोबर? तो ये जो सवाल आपके मन में रह गए हैं, ऐसे ही कुछ सवाल मैं आपकी साइड से, मैं किसकी साइड से हूं आज? मैं आपकी साइड से ये जो सवाल है, हमारे Netsurf के कुछ सक्सेसफुल मेंटोर्स, हमारे Netsurf के जो मेंटोर्स है, ये सभी मेंटोर्स हमारे Netsurf के सक्सेसफुल लोग हैं, एक्सपीरियंस लोग हैं, अनुभवी लोग हैं। इनका एवरेज एक्सपीरियंस की मैं अगर बात करता हूं तो कम से कम 20 साल का एक्सपीरियंस है इनके पास। कम से कम कितना? 20 साल का एवरेज एक्सपीरियंस इस Direct Selling इंडस्ट्री का उनके पास है। ऐसे एक्सपीरियंस लोगों को मैं यहां पर आज सवाल पूछूंगा। किसके साइड से? आपकी साइड से। आपके मन के सवाल इन लोगों को मैं यहां पर पूछने वाला हूं। तो यहां पर जो सेटअप हमने लगाया हुआ है, इस सेटअप के ऊपर हमने एक पैनलिस्ट को हम बुलाने वाले हैं। तो ऐसे हमने 12 पैनलिस्ट, Netsurf के 12 मेंटोर्स को हमने सिलेक्ट किया है और उनको मैं रोक ठोक और बेधड़क सवाल पूछने वाला हूं, क्योंकि मुझे परमिशन मिल चुकी है मैनेजमेंट से। तो यहां पर आज के इस मंथन में बहुत सारे ऐसे सवाल होंगे, शायद आप आपके अपलाइन को पूछने से भी डरते होंगे, लेकिन मैं डरने वाला, क्योंकि मेरे साथ कितने लोग हैं?
मेरे साथ यहां पर हजार लोग मेरे साथ हैं और मैं कितने लोगों को क्वेश्चन पूछूंगा? सिर्फ बारह लोग। तो हमारी पार्टी बड़ी है। तो इसी पैनलिस्ट को मैं वन बाय वन यहां पर बुलाना चाहूंगा। सबसे पहले हमारे पैनलिस्ट है मिस्टर प्रमोद सुग्रे। इंट्रोडक्शन की कोई जरूरत नहीं, हमारे Netsurf के दादा मिस्टर प्रमोद सुग्रे। उसी के साथ मैं बुलाना चाहूंगा Netsurf के highest earner mister Vilas Thorat sir. उसी के साथ मैं बुलाना चाहूंगा हमारे जबरदस्त motivational speaker mister Mukesh Chaudhary. उसी के साथ मैं बुलाना चाहूंगा हमारे धुरंधर और एक जबरदस्त ग्राउंड वर्क पे काम करने वाले आप सभी के चहीते मिस्टर सत्यवान कदम। अगले पैनलिस्ट को मैं बुलाना चाहूंगा हमारे आध्यात्म के साथ लोगों के विचारों में परिवर्तन करते हैं ऐसे हमारे great trainer mister Ravikant Benkar sir. उसी के साथ मैं बुलाना चाहूंगा जो मेंटोरिंग के किंग है ऐसे हमारे मिस्टर सतीश शेजुल सर। उसी के साथ एक ऐसे व्यक्ति को बुलाना चाहूंगा कि जो Direct Selling के ऊपर बुक लिख सकते हैं, इतना नॉलेज इन्होंने Direct Selling का अर्जित करके रखा है, मिस्टर किरण भोईर सर। उसी के साथ मैं बुलाना चाहूंगा Netsurf के calculation master mister Mahendra Salvi sir. अगले पैनलिस्ट को मैं बुलाना चाहूंगा कि जो अनस्टॉपेबल है। क्या है अनस्टॉपेबल? वो जहां जाते हैं वहां पे पॉकेट खड़ा कर देते हैं, ऐसे मिस्टर देवोत्र मंडल सर। अगले पैनलिस्ट को मैं बुलाना चाहूंगा मिस्टर किशोर परब सर, जो कि एक स्मार्ट प्लानिंग करते हैं, मिस्टर किशोर परब सर। अगले हमारे पैनलिस्ट है जिनको मैं बुलाना चाहूंगा हमारे सबसे सबके अपलाइन और हमारे Netsurf के पहले sale mister Dnyaneshwar Dahitule sir. Last but not least मैं बुलाना चाहूंगा हमारे साउथ के सुपरस्टार मिस्टर तो आज की सीरीज का जो टॉपिक है ये है टीम वर्क या फिर टीम। तो मैं इनको टीम के बारे में क्वेश्चन पूछने वाला हूं और उसके पहले कुछ बेसिक सवालों के जवाब भी मैं इनसे जानना चाहूंगा। तो सबसे पहले सभी पैनलिस्ट से हमें जानना चाहते हैं कि ये Direct Selling इंडस्ट्री क्या है।
एक्चुअली Direct Selling जो है, ये जिसको हम बोलते हैं ना कि ये प्रोडक्ट डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम है। मार्केट में प्रोडक्ट बेचने के मेन दो तरीके होते हैं, एक होता है पुल बिजनेस और दूसरा जो होता है उसे कहते हैं पुश बिजनेस।
हम्म
पुल बिजनेस में क्या होता है, जो कंपनियां प्रोडक्ट बनाती है, प्रोडक्ट को मार्केट में बेचने के लिए बहुत ज़्यादा पैमाने में वो एडवर्टाइजिंग पे खर्चा करती है और कस्टमर के दिमाग में उस प्रोडक्ट को इस हिसाब से फिट करते हैं कि जब भी वो कस्टमर मार्केट में प्रोडक्ट लेने के लिए जाए तो वो उसी टाइप का प्रोडक्ट, उस कंपनी का प्रोडक्ट परचेस करे।
हम्म
तो ये सिस्टम में होता यह है कि जो लाखों करोड़ों लगाते हैं वही लाखों करोड़ों कमाते हैं।
हम्म
लेकिन ये जो Direct Selling इंडस्ट्री जिसको हम बोलते हैं पुश बिजनेस, इसमें आ, होता यह है कि जो प्रोडक्ट इस्तेमाल करता है उसे अगर प्रोडक्ट पसंद आए, अच्छा लगे, तो वो क्या करता है, अपने दोस्तों रिश्तेदारों को उसके बारे में बताता है और उसके दोस्त रिश्तेदार जब ये प्रोडक्ट परचेस करते हैं तो इसके माध्यम से इसे कुछ बेनिफिट मिलता है।
हम्म हम्म हम्म
तो ये जो बिजनेस है Direct Selling, इसमें होता यह है कि एक आम व्यक्ति भी बहुत कम समय में खास बन सकता है। ये ताकत डायरेक्ट इंडस्ट्री में है, Direct Selling इंडस्ट्री में है।
Okay sir.
Sir, Direct Selling industry ये सिर्फ प्रोडक्ट डिस्ट्रीब्यूशन ही नहीं है, इसके ऊपर जानना बहुत इंपॉर्टेंट नहीं, ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। हमारा सबका प्रॉब्लम क्या है? मनी। हमको इनकम चाहिए। इनकम पाने से पहले जो मनी किधर है वो देखना पड़ेगा। मनी ना कोई बैंक के पास रहता है, ना गवर्नमेंट के पास रहता है। मनी जो रहता है वो लोगों के पास रहता है। जो लोगों को पैसा लोगों को सही तरीके से डिस्ट्रीब्यूट करना ही Direct Selling का मेन काम होता है। मैं इसके कुछ एग्जाम्पल देता हूँ, इकोनॉमी के बारे में आपको थोड़ा जानकारी देता हूँ। आप लोगों में कुछ डाउट रहती है, सर ये पैसा है ना, सरकार क्यों नहीं प्रिंट कर सकता है, ऐसा नहीं प्रिंट करके देख सकता है।
हम्म
दोस्तों, एक बार मैंने जिम्बाब्वे गया था मेरे दोस्त के साथ, दस हजार रुपया वहाँ का करेंसी के लिए एक्सचेंज के लिए मैंने भेजा था।
वो दस हजार लेके गया, आते वक्त दो बैग पैसे लेके आया था। मुझको ऐसा लगा कि इतना पैसा मिला क्या जिम्बाब्वे खरीद सकते हैं पूरा। बाद में वापस बाहर जाया, वहां पे एक केला खाने के लिए आधा बैग पैसा खर्चा हुआ मेरा। तब मेरे को पता चला नोट प्रिंट करने से क्या होता है। लोगों का फीलिंग्स बढ़ाने के लिए वो देश ने बहुत सारा नोट प्रिंट किया है, मगर ये इकोनॉमी फुल बर्बाद हो चुकी है। ऐसे ही मैंने कुछ छोटी छोटी कंट्री में गया था, पावरफुल इकोनॉमी। वो कंट्री क्या कर रही है? सिर्फ एक ही चीज, लोगों को पैसा लोगों में सही तरीके से ये Direct Selling माध्यम से डिस्ट्रीब्यूट कर रहा है। ये सक्सेस का राज है।
क्या बात है, क्या बात है।
आ, सर मैं मैं यहाँ पर कुछ बोलना चाहूँगा।
हम्म।
Direct Selling इंडस्ट्री ऐसा एक इंडस्ट्री है जो यहाँ पर कोई भी आके काम कर सकता है। मतलब आप हो सकता है गवर्नमेंट जॉब में हो, आप प्राइवेट जॉब में हो, कि आप खेती बाड़ी करते हो, वो, लेकिन वो काम करके आपको जम नहीं रहा है। मतलब आप तो कर तो रहे हो, लेकिन आपका जो जिंदगी का सपना है वो सपना आप शायद वहां पर पूरा नहीं कर पा रहे हो। लेकिन ये Direct Selling इंडस्ट्री ऐसा है, आप यहाँ पर आके फुल टाइम क्या पार्ट टाइम आके काम करके आपका जिंदगी का जो सपना है वो हर सपना को आप यहाँ पर पूरा कर सकते हैं। जैसे बहुत सारा लोगों के पास इन्वेस्टमेंट करने के लिए पैसा नहीं होता है, जो मैं पैसा लगा के कोई एक बिजनेस खड़ा करूं, लेकिन यहाँ पर जिनके पास पैसा भी नहीं है वो बिना पैसा में भी Direct Selling में आके मेहनत करके उसका जिंदगी का हर सपना को यहाँ से वो पूरा कर सकता है।
हम्म। हम्म। ओके।
जैसे यहाँ पे, अ, देवू ने कहा कि एक आम आदमी बिजनेस शुरू कर सकता है, लेकिन एक बिजनेस एंगल से बोला जाए तो 1 लाख रुपया कमाने के लिए कम से कम 10, 15, 20 लाख रुपया इन्वेस्ट करना पड़ेगा। 10 लाख रुपया कमाना है तो करोड़ों में इन्वेस्ट करना पड़ेगा।
हम्म।
इन्वेंट्री है, स्टॉक है, टेंशन है, कंपटीशन है, बहुत सारा प्रॉब्लम होता है। लेकिन ये ऐसा अपॉर्चुनिटी ये इंडस्ट्री दिया है कि एक आम आदमी भी कर सकता है और कोई बिजनेसमैन है वो भी टेंशन फ्री, रिस्क फ्री ये बिजनेस कर सकता है, इसलिए बहुत अच्छा अपॉर्चुनिटी है।
ओके,
जैसे दहीतुले साहब ने इसकी शुरुआत की थी, तो ये प्रोडक्ट डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम के साथ साथ एक प्रोडक्ट प्रमोशन सिस्टम भी है। देखो, एक प्रोडक्ट जब मार्केट में मूव होता है तो उसके चार स्टेज होते हैं। पहला है प्रोडक्ट मैन्युफैक्चरिंग, दूसरा है प्रोडक्ट प्रमोशन यानी एडवर्टाइजमेंट, तीसरा होता है प्रोडक्ट डिस्ट्रीब्यूशन यानी रिटेलर, होलसेलर, सी एंड एफ, ये सारे लोग आते हैं, एंड प्रोडक्ट कंजम्पशन जो हम लोग कंज्यूम करते हैं। अब Direct Selling में भी क्या है, एक प्रोडक्ट मैन्युफैक्चर हो रहा है और कस्टमर है ये प्रोडक्ट क्या कर रहे हैं, यूज कर रहे हैं, लेकिन यहाँ पे प्रमोशन जो है या डिस्ट्रीब्यूशन जो है ये हमारे कंज्यूमर ही कर पाते हैं और उसकी वजह से हमारे जो कंज्यूमर्स है इनको यहाँ पे बहुत अच्छे पैसे भी मिलते हैं, उनके सपने पूरे करने का मौका भी मिलता है और साथ ही साथ एक बहुत ही जबरदस्त ऐसा करियर अपॉर्चुनिटी ये Direct Selling इंडस्ट्री से ही मिलती है।
क्या बात है, क्या बात है।
मतलब आप सभी पैनलिस्ट से जानने के बाद, Direct Selling के बारे में जानने के बाद ये पता चल रहा है कि ये प्रोडक्ट डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम ही है और इसमें एक आम आदमी काम कर सकता है और अच्छा इनकम भी ले सकता है। तो यहां पर अगर मैं आपको इसी से लेके अगला क्वेश्चन ये पूछना चाहूंगा कि कई बार हमारे बहुत सारे ऐसे मार्केट में लोग होते हैं, वो ये चाहते हैं कि Direct Selling में करियर करना चाहते हैं। तो मैं आप सभी पैनलिस्ट से आपके अनुभव में ये जानना चाहता हूं कि Direct Selling करियर करने का सही विकल्प है क्या? सर।
हाँ, ये मैं बताना चाहूँगा। Direct Selling इंडस्ट्री की शुरुआत ही इसीलिए हुई है कि आम इंसान जिसको करियर करना है तो वो Direct Selling की इंडस्ट्री से कर सकता है। जैसे देखा जाए कि करियर करना है, पैसे कमाने हैं तो बिजनेस करना पड़ता है और बिजनेस की बहुत सारी रिक्वायरमेंट होती है। कोई भी बिजनेस हो तो सबसे पहले उसको कैपिटल इन्वेस्टमेंट लगता है, बाद में समय देना पड़ता है। समय कितना देना पड़ता है तो 24 घंटों में 15 घंटे, 12 से 15 घंटे उस बिजनेस में लोग देते हैं। इसके बाद एजुकेशन की ज़रूरत होती है, इसके बाद कंपटीशन को फेस करना पड़ता है। और ये सब कुछ अगर देखा जाए तो भारत में 100% लोगों में सिर्फ 5% लोग ही ये रिक्वायरमेंट पूरी करते हैं। तो बाकी के जो 95% लोग हैं उसमें कुछ लोग ऐसे हैं जो एम्बिशियस है, जिनको करियर करना है, जिनको पैसे कमाने हैं, उनके लिए Direct Selling एक ऑप्शन है। क्योंकि Direct Selling में कैपिटल इन्वेस्टमेंट की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। समय अपने हिसाब से देख सकते हैं, पार्ट टाइम फुल टाइम देख सकते हैं। कंपटीशन को अगर देखा जाए तो यहाँ पे कोऑपरेशन है, साथ में एजुकेशन तो कंपनी की तरफ से, जैसे आज आप सभी लोग एजुकेशन के लिए आए तो एजुकेशन भी मिलने वाला है। तो ये 95% में जो लोग एम्बिशियस है उनके लिए Direct Selling ये इंडस्ट्री ये एक सही ऑप्शन है और गुड ऑप्शन है। इस
ओके।
अ, आपने जो सवाल पूछा कि Direct Selling एक्चुअली वाकई लोगों के लिए एक अच्छा विकल्प है क्या?
हम्म हम्म
आ, सर मैं अपने आप को इसके अंदर एक फिट मानता हूँ। अगर ये सवाल मुझे लगता है कि मेरे लिए है, आ, इसके लिए कि अगर मोस्टली मार्केट की मैं बात करूं तो मार्केट में किसी आम इंसान को एक अच्छी सफलता चाहिए, बड़ी सफलता चाहिए, उसके लिए या तो उसका एजुकेशन बहुत अच्छा होना चाहिए या फिर उसका फाइनेंशियल बैकग्राउंड यानी घर का बैकग्राउंड अच्छा होना चाहिए। और मैं अगर मैं इसमें देखता हूँ तो मेरा ना फाइनेंशियल बैकग्राउंड अच्छा था और नहीं मेरा एजुकेशन अच्छा था। इसलिए आ, मुझे लगा कि शायद मैं कहीं ज़िंदगी में बहुत बड़ी सफलता नहीं पा सकता, लेकिन जैसे ही मैं Direct Selling इंडस्ट्री में आया और मुझे लगा कि भले ही मैं ये दोनों जो मेरे पास ऑप्शन है उसमें मैं भले ही वीक हूँ, लेकिन आज मेरे लिए एक ऑप्शन है और वो विकल्प है, वो Direct Selling इंडस्ट्री है और आज मैं एक बड़े लेवल के ऊपर और बड़ी बड़ी सफलता के लिए मैं पा चुका हूँ। ये सही ऑप्शन है। अगर मेरे जैसे कोई लोग हैं तो उनके लिए एक बहुत बेस्ट विकल्प मैं मानता हूँ।
इसका लाइव एग्जाम्पल हो आप।
Live example.
जी सर।
आ, आ, या मैं बोलना चाहूँगा कि देखिए, आम आदमी के लिए मार्केट में अगर पैसे कमाने हैं तो उसके सामने ज़्यादातर तीन ही रास्ते होते हैं।
हम्म
एक तो सर्विस करके पैसे कमाओ, या बिजनेस करके पैसे कमाओ, या खेती करके पैसे कमाओ।
हम्म हम्म
और ये तीनों जगह पे होता है कि बहुत सारे लिमिटेशंस, और लिमिटेशंस की वजह से प्रॉब्लम क्या है कि एक आम आदमी के सपने जो है ये सपने ही रह जाते हैं।
हम्म
लेकिन Direct Selling इंडस्ट्री में इतनी जबरदस्त ताकत है कि यहाँ पे अगर देखा जाए तो ये थोड़ा समय और थोड़ा मेहनत देने के लिए अगर कोई भी तैयार है तो वो इस इंडस्ट्री में इतना पैसा कमा सकता है कि बाहर 50 साल में जितना नहीं कमा सकता है वो इस इंडस्ट्री में 2 से 3 साल में कमा सकता है। इतनी जबरदस्त ताकत इस इंडस्ट्री में है। तो आपने जो सवाल पूछा था, आपने जो सवाल पूछा कि Direct Selling ये करियर के लिए अच्छा ऑप्शन है क्या, तो मेरे हिसाब से अगर मैं कहूं तो Direct Selling करियर करने के लिए गुड ऑप्शन नहीं है, बेटर भी नहीं है, तो बेस्ट ऑप्शन है, ये मैं बोलना चाहूंगा।
सही विकल्प है क्या? क्या बात है, मतलब Direct Selling ये बेस्ट ऑप्शन है। जी सर,
यस, मैं कुछ कहना चाहता हूं सर। बाहर में लास्ट 20 साल में देखा तो कितना नए नए बिजनेस बंद होते हैं because of the competition. वहां पे सक्सेस रेट बहुत कम है सर। उसके बावजूद भी Direct Selling को लोग सीरियस क्यों नहीं लेते हैं? उसको दिमाग में क्या है, सिर्फ ये बेचना है, खरीदना है, इतना ही। यहाँ नहीं है। करियर के लिए ये बेस्ट क्यों है? हम प्रोडक्ट के साथ उसको चार अपॉर्चुनिटी दे रहे हैं। पहली चीज, एक यूजर को हम डिस्काउंट दे रहे हैं, उसी यूजर को उसको रिटेल करने का मौका दे रहे हैं, उसी रिटेलर चाहे तो इसी प्रोडक्ट को लेके ये नेटवर्क करा सकता है। उसी के साथ एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये वर्ल्ड क्लास एजुकेशन प्रोडक्ट के साथ दे रहे हैं। इसके वजह क्या होता है, ये सालों सालों तक चलता है। इसीलिए Direct Selling करियर करने के लिए बेस्ट नहीं, बहुत बेस्ट प्लेटफॉर्म है।
बहुत बेस्ट ऑप्शन। जी सर।
सर मेरे मेरे हिसाब से भी Direct Selling ये सबसे बेस्ट ऑप्शन है, क्योंकि जब हम जॉब करने चले जाते हैं तो वहाँ हमें शुरुआती दौर में कुछ सीखने को मिलता है, लेकिन बाद में हम सब कुछ सीख जाने के बाद नई सीख वहाँ से कुछ मिलती नहीं है।
हम्म
और जब हम बिजनेस भी करने चले जाते हैं तो दो तीन साल तक नए नए चैलेंजेस आते हैं, वहाँ हम थोड़े सीख जाते हैं, बाद में बिजनेस सेटल हो जाता है, फिर वहाँ पे भी हमें सीख नहीं मिलती है।
हम्म। हम्म।
लेकिन Direct Selling एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहाँ पे हमें अलग-अलग जाति प्रजाति के लोग मिलते हैं, यानी बहुत पंडित लोग मिलते हैं, बहुत ज्ञानी लोग मिलते हैं। कई कई इतने ज्ञानी होते हैं कि जैसे खुदा की आखिरी संतान है, यानी इतने ज्ञानी भी मिल जाते हैं। और इन्हें कहने का मतलब ये है, मार्केट में इतने सारे नमूने मिल जाते हैं और हमें एक भारी वाला नमूना बना के जाते हैं वो लोग।
क्या बात है, सही है सर,
यानी इसलिए मुझे लगता है यानी ऐसे अनेक कारण हैं। जैसे देखो, खुद कमाना एक अलग बात है, अच्छी बात है, लेकिन खुद कमाते कमाते लोगों को कमा के देना ये सबसे अच्छी बात है।
क्या बात,
यानी मैंने Netsurf में कमाया, लेकिन मुझे इस बात का ज़्यादा आनंद है कि मेरे टीम में भी बहुत सारे करोड़पति है, बहुत सारे लखपति है। और मुझे और एक कारण लगता है कि जैसे हम जॉब करते हैं तो वो एक पीढ़ी के लिए करते हैं।
हम्म,
यानी अगर कोई डॉक्टर है तो डॉक्टर अपनी डॉक्टरी अगले जनरेशन को दे नहीं पाएगा। अगर कोई लॉयर है तो अपनी वकालत अगले जनरेशन को दे नहीं पाएगा। लेकिन Direct Selling एकमात्र ऐसा प्लेटफॉर्म है, ये जनरेशन टू जनरेशन वाला बिजनेस है, ये पीढ़ी दर पीढ़ी का बिजनेस है और इन्हें इससे अनेक पीढ़ियां हम रोशन कर सकते हैं। और इन्हें इसकी वजह से आने वाले कई पुश्ते हमें भुलाकर भी भूल नहीं सकती है, इसलिए हमें ये करना जरूरी है।
ओके, क्या बात। मतलब आप सभी पैनलिस्ट का कहना है कि Direct Selling ये बेस्ट ऑप्शन है करियर करने का, और सर ने भी कहा कि ये कई आने वाले जनरेशन इसमें बिजनेस जो है इस Direct Selling का। तो इसी को लेके मेरा अगला सवाल है सर, अगर नेक्स्ट जनरेशन की बात हो रही है, हम कई पुश्तों की बात कर रहे हैं, तो फिर अगर हम इसमें करियर की भी बात कर रहे हैं तो क्या फिर इसके लिए हमारे गवर्नमेंट से कोई लीगल फ्रेमवर्क है या फिर कोई गाइडलाइंस यहां पर गवर्नमेंट ने बनाई? जी सर।
यस सर, इसके बारे में बोलना चाहूँगा कि इंडिया में केरला गवर्नमेंट ने सबसे पहले इनिशिएटिव लिया कि इस Direct Selling के लिए कुछ ना कुछ गाइडलाइन होना चाहिए, जो 2011 में हुआ। उसके बाद कंज्यूमर मिनिस्टर ने, सेंट्रल गवर्नमेंट ने इसके लिए समिति गठन किया और 9 सितंबर 2016 में इसके लिए गाइडलाइन बनाया गया। अभी इसमें 9 क्लॉजेस है। अगर इस इंडस्ट्री में हमको करियर करना है तो ये समझना भी जरूरी है और मैं बोलूँगा कि याद रखना भी जरूरी है, याद करना भी जरूरी है।
हम्म
तो वन बाय वन मैं बोलूँगा। पहला सबसे पहले दिया है वहाँ डेफिनेशन।
हम्म
देखिए अभी तक हम काम कर रहे थे, लेकिन हम कौन है, हम कोई कंपनी में काम करते हुए कोई मेंबर बोलता है, कोई डिस्ट्रीब्यूटर बोलता है, तो हमारा कोई नाम नहीं था। मतलब हम जो काम करें तो हमारा कोई डेफिनेशन था नहीं था। जैसे एक डॉक्टर बोलता है कि मैं डॉक्टर हूँ, एक इंजीनियर बोलता है कि मैं इंजीनियर हूँ, तो हम काम करते समय हमको ही मालूम नहीं था हम कौन है, क्यों कब कोई मेंबर बोल रहा है, कोई डिस्ट्रीब्यूटर बोल रहा है। लेकिन इस गाइडलाइन में वहाँ डेफिनेशन दिया है कि आप कौन हो, तो you are the direct seller, you are the legal person appointed by direct selling entity. मतलब पहली बार आपको रिकॉग्नाइज किया गया, तो आपको एक पहचान मिल गई। उसके बाद जैसे बोलते हैं कंपनी को क्या बोलना है, तो उसको बोलना है Direct Selling एंटिटी। तो ये डेफिनेशन इसमें डिटेल्स दिया है। सेकेंड दिया है यहाँ पे कि कोई भी कंपनी, आज देखो मार्केट में क्या हो रहा था, कोई भी उठ रहा था, कोई भी कंपनी निकाल रहा था, एक डायरेक्टर है इस कंपनी में केस में अटक गया, दूसरी कंपनी निकाल रहा था। लेकिन सेकेंड क्लॉज में दिया है कि Direct Selling ये बिजनेस सेटअप करने के लिए क्या होना चाहिए, तो कोई भी उस कंपनी का की पर्सन या मैनेजमेंट का कोई भी आदमी लास्ट पाँच साल में कोई भी केस में, मतलब उसके ऊपर लीगल कोई केस नहीं हुआ रहेगा। तो उसमें क्या होगा, यहाँ पे कंपनी बनाना ये आसान नहीं रहा, जो छोटी मोटी कंपनी नहीं रहेगी तो वहाँ पे कंपटीशन होगा। उसके बाद अगर मैं बोलूँगा सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है थर्ड, जो आपको बहुत अच्छा समझना है, वहाँ पे लिखा है condition to conduct direct selling business. मतलब Direct Selling कंडक्ट करने के लिए, कंपनी कंडक्ट करने के लिए क्या कंडीशन है, तो उसमें लिखा है प्रोडक्ट शुड बी ओन, खुद का प्रोडक्ट होना जरूरी है। बहुत बड़ी बात है। मैं आपको बोलूंगा कि 90% company they don't have their own products, 90% company के पास खुद के प्रोडक्ट्स नहीं है। अभी वहां पे प्रोडक्ट्स ये वर्चुअल नहीं होना चाहिए। मार्केट में बोल आप देख रहे हैं कि बहुत से लोग यहाँ कॉइन के पीछे यहाँ वहाँ भाग रहे हैं। मैं आपको बोल रहा हूँ ज़्यादा टाइम नहीं, आने वाले 4-5 महीने में ये सब गायब होगा, क्योंकि वर्चुअल जो है ही नहीं वो प्रोडक्ट Direct Selling में नहीं चलेगा। मतलब जो कॉइन सिस्टम है वो नहीं चलेगा।
नहीं चलेगा।
उसके बाद वहाँ पे लिखा है कि जो प्रोडक्ट होता है वो वैल्यू फॉर मनी होना चाहिए, ओन मैन्युफैक्चर होना चाहिए और मैजिकल नहीं होना चाहिए। मैजिकल मतलब बहुत सारी कंपनी आती है, ये एक प्रोडक्ट होता है, वो बोलता है कि ऐसे ऐसा घुमाया तो उसमें से मतलब ब्रासलेट है, ये है मैजिकल, तो वो प्रोडक्ट भी नहीं चलेगा।
ब्रेसलेट टाइप, इस टाइप के कुछ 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 होते हैं।
देखो ये गाइडलाइन पढ़ेंगे बहुत अच्छा लगेगा आपको। उसके बाद चौथा चौथा जो पॉइंट दिया है कि हम डायरेक्ट सेलर है तो कंपनी के साथ हमारा कॉन्ट्रैक्ट होना चाहिए, मतलब लिखित कॉन्ट्रैक्ट होना चाहिए। उसमें पाँच नंबर, पाँच नंबर जो दिया है सबसे बड़ा है कि जैसा कंपनी के लिए कंडीशन है वैसा हमारे लिए भी कंडीशन है। अभी तक कोई भी आदमी कुछ ना झूठा बोल के प्रोजेक्शन प्लान दिखा के बिजनेस कर रहा था, लेकिन पांचवें क्लॉज में लिखा है कि कोई भी डायरेक्ट सेल उसका ऑब्लिगेशन, मतलब उसने गलत चीज नहीं बोलना चाहिए, उसने गलत कमिटमेंट नहीं देना चाहिए। तो बहुत अच्छी बात वहां पे लिखी है। छठवें में बोलूंगा कि कंपनी का और डायरेक्ट सेलर का ये रिलेशन अच्छा होना चाहिए, मतलब आप अगर कुछ करते तो रिस्पॉन्सिबल कंपनी का और आपका दोनों का रहेगा, ये रिलेशन अच्छा होना चाहिए। सबसे बड़ी बात यह है, सातवां पॉइंट जो है कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट। देखो बहुत सारी कंपनियों में क्या होता है कि प्रोडक्ट लोग चिपकाते, पुश करते, वो प्रोडक्ट तो ले लेता है लेकिन बाद में देखता है अरे ये तो प्रोडक्ट अच्छा नहीं है, क्वालिटी नहीं। अभी कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट में क्या है, थर्टी डेज में ये प्रोडक्ट आपको रिटर्न देना पड़ेगा, मतलब रिटर्न दे सकता है कंपनी को, पैसा रिटर्न देना पड़ेगा। उसमें क्या होगा, तो जो, जो प्रोडक्ट क्वालिटी नहीं है ये कंपनी, देखो मैं ये जब क्लास बोल रहा हूँ उसमें छोटी मोटी कंपनी रहने नहीं वाली, रहने ही नहीं वाली, बिकॉज वहाँ प्रोडक्ट रिटर्न देना पड़ेगा, सब रिटर्न देंगे तो कंपनी चलेगी नहीं जिसके पास क्वालिटी प्रोडक्ट नहीं है।
हम्म,
उसके बाद मैं आठवां, आठवां जो मेन पॉइंट बोलूँगा कि वहाँ पे पिरामिड स्कीम, मतलब मनी सर्कुलेशन जो होता है, ये मनी सर्कुलेशन नहीं चलेगा, उसका एक क्राइटेरिया दिया है। तो ये मनी सर्कुलेशन पिरामिड स्कीम में क्या क्या प्रोहिबिशन है वो करना पड़ेगा। और लास्ट नाइन्थ नंबर का क्लॉज है, सबसे बड़ा है, जैसा कंज्यूमर मिनिस्ट्री ने ये इसका एक मैकेनिज्म बनाया, वैसा हर स्टेट गवर्नमेंट को भी है ये मैकेनिज्म बनाना पड़ेगा और हर एरिया में नोडल ऑफिसर अपॉइंटमेंट करना पड़ेगा। और ये प्रोसेस ऑलरेडी चल रहा है, लास्ट दो महीने पहले ये चालू हो गया। मैं आपको बोल रहा हूँ कि आने वाले तैयार हो जाइए, आने वाले तीन चार महीने में हो सकता है ये गाइडलाइन इंप्लीमेंट हो और उसमें Netsurf ये सबसे अच्छी कंपनी हो।
क्या बात। जी सर।
सर मैं कुछ कहना चाहूँगा इसके ऊपर।
हम्म,
देखो Direct Selling क्या है, ये Direct Selling समझने के लिए या जो गाइडलाइंस है वो समझने के लिए मैं एक आपको कंसेप्ट बताना चाहता हूँ।
जी सर।
ये कंसेप्ट है लॉक कंसेप्ट। अभी देखो कि हम लोग, बहुत सारे लोग यहाँ पे आए हुए हैं, तो शायद घर के, घर पे लॉक लगा के आए होंगे।
हम्म हम्म,
हम लोग घर पे लॉक क्यों लगाते?
चोरों के लिए ऑब्वियस।
नहीं दोस्तों, चोरों के लिए नहीं होता है। चोरों के लिए कभी भी लॉक नहीं होता है। देखो चोर है ना चोर, वो चोर है, वो आप लॉक लगाओ और कुछ लगाओ, कुछ सिस्टम लगाओ, चोरी करना है तो वो करेगा ही।
हम्म, सही है।
वैसे हुआ क्या मालूम है क्या, वैसे हुआ क्या कि Direct Selling के जो गाइडलाइंस है वो आने के पहले ऐसे बहुत चोर पैदा हुए।
हम्म,
हाँ, और उन्होंने क्या किया, कोई भी उठता है, कंपनी डालता है, पैसा हड़पता है और बाद में निकल जाता है। ये जो हुआ ना, Direct Selling की गाइडलाइन आने के बाद में ये पहले बंद हुआ। आप देखो कि अभी लोग क्या कर रहे हैं, मतलब Direct Selling गाइडलाइन के पहले क्या था, पहले इसको कोई भी मान मरातब नहीं था, कोई भी स्टेटस नहीं था, कोई भी पहचान नहीं थी, है ना। मतलब Direct Selling बिजनेस कौन करता था, कि जिसको कुछ होता नहीं है वो Direct Selling करता था, ऐसा एक माहौल था। लेकिन Direct Selling आने के बाद में आज हम सब लोगों को क्या मिला है, एक स्टेटस मिला है, एक रिकॉग्निशन मिला है, एक सम्मान मिला है।
क्या बात है,
और मुझे लगता है सर कि इसके ये ना, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। और दूसरी बात मैं यहाँ पे कहना चाहूंगा कि देखो, Direct Selling आने के पहले ये बिजनेस कितना था, 8,000 करोड़, 10,000 करोड़, ज्यादा नहीं था, इतनी बड़ी लोक संख्या होने के बावजूद भी। लेकिन जैसे ही Direct Selling आई ना, मुझे कहने में बहुत अभिमान होता है, स्वाभिमान होता है यहाँ पे कि यही बिजनेस 8-10 करोड़ का डायरेक्टली 18,000 करोड़ पे गया। और अभी सभी लोग यही कह रहे हैं कि इंडिया ये मार्केट बहुत बड़ा होगा और 2025 में यही बिजनेस 75,000 करोड़ तक जा सकता है।
क्या बात।
इतनी जबरदस्त ताकत यहाँ पर।
मतलब Direct Selling के इस गाइडलाइन की वजह से इस इंडस्ट्री में बहुत बड़ा ग्रोथ जो है ये होने वाला है।
यस।
जी सर,
रविकांत सर की बात को मैं थोड़ा आगे लेके जाऊंगा। जैसे बैंगलोर फेमस है ट्रैफिक के लिए, अगर बहुत ट्रैफिक है और स्क्वायर में चौ, चौक में सिग्नल्स नहीं है तो ट्रैफिक जाम हो जाएगा, एक्सीडेंट हो जाएगा, बहुत सारा प्रॉब्लम हो जाएगा। लेकिन वहीं पे अगर सिग्नल प्लेस हो गए, अगर वहाँ पे पुलिस खड़ा है तो डिसिप्लिन आ जाएगा। तो ये इंडस्ट्री में भी गाइडलाइंस की वजह से डिसिप्लिन आया है। यहाँ पे अच्छा काम करने वाले जो लोग हैं उनको सपोर्ट किया जाएगा। तो मेरा ऐसा कहना है कि अच्छा काम करने वाले को रोका रोका नहीं जाएगा और गलत काम करने वाले को ठोका जाएगा।
क्या बात है।
आ, सर मैं कुछ बोलना चाहूंगा। जैसे किरण सर ने बताया गाइडलाइन के बारे में, तो गाइडलाइन आने से पहले भी Direct Selling कंपनी चल रहा था कि नहीं चल रहा था?
जी सर,
चल रहा था।
चल रहा था।
तो हम बात करें इंडिया में लगभग 5000 से भी ज्यादा Direct Selling कंपनी चल रहा था, लेकिन गाइडलाइन आज आ चुका है, 4 से 5 साल हो चुका है, लेकिन गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के पास पेपर क्या 5000 कंपनी ने सबमिट किया? नहीं किया। अभी तक देखेंगे तो सिर्फ लगभग 475 कंपनी ने ही पेपर सबमिट किया, तो बाकी का कंपनी किधर गया? कुछ बंद हो गया और कुछ आपका ही आजू बाजू में पड़ा हुआ है जो चल रहा है। तो आपको खुद को गाइडलाइन पढ़ना चाहिए और आपका आजू बाजू में जो दूसरा कंपनी में काम कर रहे हैं ना, उसको हाथ में गाइडलाइन पकड़ा दीजिए और उसको बताइए गाइडलाइन एक बार पढ़ ले, उसके बाद तू जो कंपनी में काम कर रहा है ना, करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए तू डिसीजन ले। बाद में मत बोलना मुझे पता नहीं था गाइडलाइन के बारे में इसलिए मैं गलत कंपनी में फंस गया। और आज और एक बात बताना चाहूंगा, जो गाइडलाइन आने के बाद भी Netsurf का बिजनेस प्लान में कुछ भी चेंज नहीं हुआ।
हम्म,
तो मुझे तो ऐसा लगता है, मुझे तो ऐसा लगता है जो Netsurf का बिजनेस प्लान देख के गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने गाइडलाइन बनाया होगा।
क्या बात है, क्या बात है, क्या बात है। मतलब आप सभी पैनलिस्ट का कहना है कि Direct Selling के लिए लीगल गाइडलाइंस बन चुकी है, वो जल्दी उसका भी इंप्लीमेंटेशन हो जाएगा। और देबू सर ने जैसे कहा कि इस Direct Selling इंडस्ट्री में अगर आपको सक्सेसफुल करियर करना है तो उसके लिए एक सही प्लेटफॉर्म की आवश्यकता होना बहुत जरूरी है, और वो एकमेव प्लेटफॉर्म है जिसका नाम है नेट। तो मैं आप सभी मेंटोर से, आप सभी पैनलिस्ट से मैं ये जानना चाहता हूं कि आप सब लोगों ने भी Netsurf में सक्सेसफुल करियर किया हुआ है, Netsurf में आप बहुत सालों से जुड़े हुए हैं, तो मैं आप सभी लोगों से ये पूछना चाहूंगा Netsurf की यूएसपीज के बारे में, Netsurf की खास विशेषता है, आज आपके माध्यम से हम सुनना चाहते हैं। जी sir.
Hello hello actually आज भी आ, मुझे वो दिन याद है पच्चीस मई 2001 जब Netsurf की शुरुआत हुई थी। उस समय का माहौल अगर हम देखते हैं ना, तो उस समय Network Marketing के लिए माहौल बहुत निगेटिव था।
हम्म,
मतलब उस समय पे, आज से लगभग 21 साल पहले की बात है, Network Marketing कंपनियां शुरू होती थी, बंद होती थी, शुरू होती थी, बंद होती थी। मतलब ये कंपनियां कितनी दिन चलेगी इसकी कोई गारंटी नहीं थी। करियर वगैरह बनाना तो बहुत दूर की बात है, पैसे कितने दिन मिलेंगे इसकी भी कोई गारंटी नहीं थी। और ऐसे निगेटिव माहौल में, ऐसे सिचुएशन में जब हमारे सीएमडी सुजीत जैन सर ने Netsurf की शुरुआत की तो हमारा सबसे पहला सेंटेंस था, we are redefining network marketing. Redefining मतलब हम कुछ नया करने जा रहे हैं, कुछ अलग करने जा रहे हैं। और दोस्तों ये 21 साल पहले कहा था और आज भी Netsurf हमेशा सबसे कुछ अलग ही करता है। जैसे अभी आप देख रहे हो, ये कोई Direct Selling कंपनी नहीं करती है, ये सिर्फ Netsurf करता है। तो Netsurf की पहली यूएसपी दैट इज रीडिफाइनिंग, हमेशा कुछ अलग करते रहना। दूसरी बात अगर करें तो उस समय हमारे सीएमडी ने कहा था कि यही बिजनेस करेगा मेरा और आपका नेक्स्ट जनरेशन।
नेक्स्ट जनरेशन,
मतलब लॉन्ग टर्म विजन जो है ये हमारा उस दिन पहले दिन से था और यही कारण है आज Netsurf ने 21 साल पूरे किए हैं और लगातार कंटिन्यूअसली ऑर्गेनिक ग्रोथ करते हुए Netsurf आगे बढ़ रहा है। तीसरी बात उस समय हमारे सीएमडी सुजीत जैन सर ने कही थी कि हमें Netsurf के प्रोडक्ट को भारत के घर घर में पहुंचाना है।
अभी भारत के घर घर में <clears throat> कोई भी प्रोडक्ट कब पहुंचेगा? अगर उसमें क्वालिटी हो तो।
तो
तो प्रोडक्ट की क्वालिटी बेस्ट होना चाहिए। और आज हम देखते हैं कि हमारे सभी प्रोडक्ट में एक से बढ़कर एक जबरदस्त ताकत है, क्वालिटी है। मतलब ये प्रोडक्ट की क्वालिटी हमारा तीसरा यूएसपी है। और चौथा यूएसपी जो सबसे बेस्ट है और वो शायद किसी Direct Selling कंपनी के पास मेरे हिसाब से नहीं रहेगा, वो है कॉर्पोरेट कल्चर। Netsurf में काम करने का तरीका एकदम अलग है, एकदम अलग है। और शायद यही कारण है कि लगातार हम लोग कंटिन्यूअसली आगे बढ़ रहे हैं। मैं एक बात बताना चाहूंगा, देखिए Direct Selling इंडस्ट्री में ज्यादातर कंपनियों में होता क्या है, तो टेबल के एक साइड पे होती है Direct Selling कंपनी और टेबल के दूसरे साइड पे होते हैं नेटवर्कर। नेटवर्कर को जब तक मूड है तब तक पैसे कमाते हैं, पैसे छापते हैं। मूड चला गया, कुछ प्रॉब्लम आ गया, कंपनी को छोड़ के वो दूसरे किसी कंपनी में पैसे कमाने के लिए चले जाते हैं। यहां पे होती है दूसरी कंपनी साइड पे, दूसरे बाजू पे। ये कंपनी जब तक पैसा छाप रही है, जब तक पैसे बना रहे हैं, तब तक वो बराबर चल रहा है। उनका मूड चला गया, कुछ प्रॉब्लम आ गया, कंपनी बंद कर देते हैं और कुछ समय के बाद नाम बदल के फिर से नई कंपनी शुरू कर देते हैं। मतलब यहाँ पे क्या है, बीच में दोनों के बीच में कोई बॉन्डिंग होता ही नहीं है, कुछ भी एक दूसरे के ऊपर भरोसा नहीं होता है।
नहीं है
टेबल के एक साइड पे कंपनी, एक साइड पे नेटवर्क।
नेटवर्क।
लेकिन दोस्तों यहीं पे अगर हम बात करते हैं Netsurf की, तो Netsurf के नाम में ही आप देखिए Netsurf Network, मतलब Netsurf और नेटवर्क साथ साथ है। ये बहुत बड़ी बात है, बहुत बड़ी बात है। और यहाँ पे हम देखते हैं कि यहाँ पे Netsurf और नेटवर्क दोनों में इतनी जबरदस्त यूनिटी है कि जिसकी वजह से हम लगातार कंटिन्यूअसली ग्रोथ करते हुए आगे बढ़ रहे हैं।
जी सर,
दहीतुले सर ने एक वर्ड बोला कि Netsurf is a redefining company. What is the meaning redefining? देखिए Netsurf ये पहले टेक्नोलॉजी कंपनी, IT company, उसके बाद ये नेटवर्क में आई। मैं आज आपको Netsurf में सेवन पॉइंट है, उसका मैं थोड़ा डिटेल्स बताना चाहूँगा। पूरे दुनिया में जितनी भी Direct Selling कंपनी है, देखो Network Marketing चालू हुआ है यूएस से 1945, आज से 75 साल पहले। तो पूरे दुनिया में जितनी भी कंपनियां हैं उसमें वो Netsurf में कुछ यूनिक पॉइंट है, मतलब दुनिया की कोई भी कंपनी वो नहीं मिलेंगे। सबसे पहला यूएसपी यहाँ पे जो है वो है ट्रांसपेरेंसी। देखिए आज पूरे वर्ल्ड में कोई भी कंपनी ऐसा ढूंढ के दिखाई, मैं तो हर प्रोग्राम में चैलेंज के बोल रहा हूँ कि पूरे वर्ल्ड में ऐसा कोई भी कंपनी ढूंढ के दिखाइए जहाँ पे जूनियर सीनियर का इनकम देख सकता है। तो पूरे दुनिया में, इंडिया की बात नहीं कर रहा हूँ, पूरे विश्व की बात कर रहा हूँ, ऐसा एक भी कंपनी ढूंढ के नहीं मिलेगा। Netsurf is the only one company in the world जहां हर जूनियर सीनियर का इनकम देख सकता है।
क्या बात,
सेकंड, ऐसे सेवन पॉइंट सुनना है हमको। सेकंड, जैसा जितनी भी कंपनियां, मैं वापस बोलूंगा पूरे विश्व की कंपनियां, जितनी भी कंपनियां, वहां प्रोडक्ट को पुश किया जाता है, मतलब आपको हर महीना प्रोडक्ट परचेस करना पड़ेगा, नहीं तो कंपनी पेआउट देती नहीं।
नहीं है,
बिकॉज वहां पे कंपनी को मालूम है उसका प्रोडक्ट काम का नहीं, सिर्फ नाम का है, तो वो कहाँ ना कहाँ उनको जबरदस्ती चिपकाना पड़ता है, नहीं तो कंपनी चलेगी नहीं।
नहीं है।
पूरे वर्ल्ड में Netsurf is only one company in the world जहां पे वो प्रोडक्ट को परचेस कंपल्सन नहीं। कंपनी बोले आपका जो भी पेआउट आ रहा है, एक दिन आपका हर पंद्रह में आठ आएगा, आठ लाख आएगा, महीने का सिक्सटीन लाख भी आएगा, फिर भी एक रुपया भी प्रोडक्ट परचेस करने की जरूरत नहीं है, फिर भी थर्टी फाइव परसेंट से ज़्यादा ये प्रोडक्ट परचेस होता है।
क्या बात,
तीसरा पॉइंट मैं बोलूँगा यहाँ पे कि सॉफ्टवेयर बिजनेस प्लान। देखिए Netsurf मैंने बताया कि ये सॉफ्टवेयर कंपनी है, आईटी कंपनी है, टेक्नोलॉजी कंपनी है, खुद का बिजनेस प्लान पूरे दुनिया में किसी के पास नहीं है। अभी पूरे दुनिया में यूनिक है, तो दुनिया में कौन से प्लान है मैं बोलना चाहूँगा। देखिए Direct Selling में पूरे वर्ल्ड में नाइन्टी परसेंट कंपनियां ये जनरेशन प्लान में आती है। जनरेशन मतलब वहाँ पे होता है बीवीपीवी। ये बीवीपीवी का बहुत बड़ा भूल भुलैया, हर कंपनी का बीवीपीवी का वैल्यू कुछ अलग ही होता है। उसके बाद नाइन्टी सिक्स के बाद नया प्लान जन्म लिया, वहां बोला बाइनरी, मतलब दो लोग होते हैं, पेयर पे मतलब जोड़ी पे पैसा मिलता है। मतलब आज मैं आपको बोलना चाहूंगा कि पूरे विश्व में नाइन्टी परसेंट बीवीपीवी है, टेन परसेंट जोड़ी है। Netsurf में ना बीवीपीवी है, Netsurf में ना जोड़ी है। Netsurf में ये टर्नओवर मैचिंग है, अमाउंट को मैचिंग देने वाला पहला सॉफ्टवेयर ये Netsurf ने बनाया।
अमाउंट मैचिंग
उसके बाद देखिए ये सब सेवन पॉइंट आपको याद रखना है। उसके बाद पांचवा पॉइंट मैं बोलूंगा कि यहाँ का जो प्रमोशन है, ये प्रमोशन ये टोटल इनकम पे होता है। मतलब अगर देखा जाए तो पूरे वर्ल्ड में, वापस बात करूंगा, पूरे वर्ल्ड में मतलब किसी के पास नहीं मिलेगा, जितनी भी कंपनी है वहां पे जो प्रमोशन होता है ये रैंक पे होता है। देखिए रैंक होती है वहां पे, डायरेक्टर है, सिल्वर डायरेक्टर है, गोल्ड डायरेक्टर है, डायमंड है। अभी वहां सिल्वर से गोल्ड में जाते कंपनी बोलती प्रमोशन हो गया, वहां भी वन परसेंट एक्स्ट्रा मिलता है, लेकिन जो एक्स्ट्रा मिलता है उसका नाम है मेंटेन इनकम, मतलब नाम ही मेंटेन इनकम है। आप डायरेक्टर बन गए, गोल्ड डायरेक्टर बन गए, आपको वो मेंटेन करने के लिए साइड बिजनेस मेंटेन करना पड़ेगा। अगर साइड बिजनेस मेंटेन नहीं करेंगे तो आपका कमीशन वापस कम होगा। देखिए मैं आपको इसका एग्जाम्पल बताऊंगा। मार्केट में बहुत से लीडर काम करते हैं, प्लान प्रेजेंट करते समय आपको एक चेक दिखाते हैं, वो चेक का डेट दो साल पहले का होता है, बिकॉज दो साल पहले एक बार ही उसने मेंटेन किया था, उसके बाद वो मेंटेन नहीं कर पाया, मतलब वहाँ इनकम बढ़ के नीचे आ जाता है।
नहीं हुआ है,
अभी Netsurf में ना कोई रैंक है, Netsurf में ना कोई मतलब रैंक भी नहीं, वो मेंटेनेंस भी। Netsurf में टोटल इनकम, एक्युमुलेशन इनकम पे प्रमोशन है। आपका अगर 50 हुआ तो 4% आ जाता है, 2 लाख हुआ तो 5% आता है, 10 लाख इनकम हुआ तो 6% आता है। मतलब 10 लाख इनकम 6% में गए, अब वापस कम नहीं आएंगे। तो मैं ये बताना चाहूंगा कि Netsurf is the only one company in the world जहां प्रमोशन के बाद डिमोशन नहीं होता।
नहीं होता।
उसके बाद पांचवा पॉइंट, यहाँ पे जो कमीशन स्ट्रक्चर, देखो ये यूनिक पॉइंट्स है, कहाँ नहीं मिलेंगे। अभी जितनी भी कंपनी है, वापस मैं बात करूंगा पूरे दुनिया का, 1945 से आज से 75 साल पूरे दुनिया में जितनी भी प्रोडक्ट बेस्ड कंपनी है या नॉन बैंक कंपनी है, उसका जो कमीशन स्ट्रक्चर है ये डिक्रीज होता है, मतलब वो आखिरी में कम कम होता है। प्रोडक्ट मार्केटिंग बोलते हैं लेवल कमीशन और नॉन बैंकिंग बोलते हैं गैप कमीशन, ये हमेशा आखिरी में कम होता है। यही सिस्टम है और कोई सिस्टम दुनिया को मालूम नहीं था। Netsurf ने पहली बार ऐसा सिस्टम बनाया कि जो कमीशन है ये कमीशन बढ़ रहा है, इंक्रीज हो रहा है। देखो 3%, 4%, 5%, 6%, इससे क्या होता है, दूसरे कंपनी आप सीनियर बन जाएंगे, आपका कमीशन कम होगा, बिजनेस ज्यादा कमीशन कम। Netsurf is the only one company जहां सीनियर बनेंगे तो कम टर्नओवर में ज्यादा कमीशन आता है। तो ये छठवां है।
क्या बात,
अभी मैक्सिमम कमीशन कितना मिलेगा, जैसा मैं आपको बताऊंगा कि टर्नओवर कमीशन तो हमारे पास है, लेकिन हमारे पास जनरेशन कमीशन भी है। मतलब ये हमारा बिजनेस प्लान कौन सा है, तो हमारा बिजनेस प्लान ये दुनिया में है ही नहीं। हमारा बिजनेस प्लान है हाइब्रिड प्लान है।
क्या बात है,
जो टर्नओवर कमीशन मैक्सिमम होता है, जनरेशन कमीशन ज्यादा हो गया तो टर्नओवर कमीशन ये डबल हो जाता है।
हम्म हम्म
मतलब आप कैलकुलेशन करेंगे कि Netsurf में जो टर्नओवर में जितना कमीशन आता है उतना कमीशन लेने के लिए दुनिया की कोई भी कंपनी में 4 गुना ज्यादा बिजनेस देना पड़ेगा। मैक्सिमम कमीशन देने वाली कंपनी है ये Netsurf है।
क्या बात है,
और 7 पॉइंट जो हम बोलते हैं फैमिली प्रोटेक्शन प्लान, तो ये फैमिली प्रोटेक्शन प्लान कोई भी कंपनी में मिलता नहीं, बिकॉज ये Direct Selling है, फैक्ट्री एक्ट में नहीं आता, तो देने की जरूरत नहीं है। Netsurf इथिकल कंपनी है, इसलिए Netsurf ये हर जो डायरेक्ट सेलर जिसका इनकम 2 लाख क्रॉस होता है उसको फैमिली प्रोटेक्शन प्लान देती है। तो ये 7 पॉइंट पूरे दुनिया में किसी के पास नहीं मिलेंगे, सिर्फ और सिर्फ Netsurf में मिलेंगे और 100% Netsurf मिलेंगे।
क्या बात है, क्या बात है। सेवन पॉइंट्स क्लियर कर दिए सेवन वंडर्स की तरह। Thank you so much ji.
Uh, sir मैं भी थर्टी थ्री ईयर्स से Network Marketing कर, Direct Selling कर रहा हूँ। मैंने अक्सर ये देखा है कि जब कंपनी की मैनेजमेंट जब नेटवर्किंग करना शुरू करती है तो कंपनी चलती नहीं, और जब लीडर कंपनी चलाना शुरू करता है तो भी कंपनी चलती नहीं।
हम्म
यानी कंपनी का काम है कंपनी चलाना और नेटवर्क लीडर का काम है नेटवर्क चलाना, क्योंकि कंपनी चलाते समय कुछ प्रॉब्लम आते हैं कंपनी को और लीडर को भी नेटवर्क चलाते समय कुछ प्रॉब्लम आते हैं।
हम्म
लेकिन Netsurf ने उसके ऊपर एक सोल्यूशन लाया है। यानी कंपनी के मैनेजमेंट और जो Netsurf के लीडर है, मेंटोर्स, इन दोनों का एक टीम बनाया, एक कोलैबोरेशन किया और ये अभी दोनों एक साथ काम करते हैं और जितने भी प्रॉब्लम आते हैं उस उसके सोल्यूशन के लिए महीने में एक बार मिलते हैं, उसके ऊपर मंथन होता है, प्लानिंग किया जाता है और उस हिसाब से एक्टिविटी बनाता है। इसके लिए रीजन बनाए, जोन बनाए, एमसी एमसीएम है, ओसीएम है। मुझे लगता है ऐसी अनोखी सिस्टम किसी कंपनी में नहीं है, वो Netsurf में
मतलब एक प्रॉपर ऑर्गेनाइजेशन स्ट्रक्चर Netsurf ने यहां पर बनाया हुआ है।
स्ट्रक्चर बनाया।
जी सर।
मैं, मैं थोड़ा बात करना चाहूँगा कि सर देखो, जब महाराष्ट्र से छत्रपति शिवाजी महाराज जी ने स्वराज्य ये विचारधारा लोगों के सामने रखी और वो विचारधारा को लेके लोग कारवां बन गए और शिवाजी महाराज जी जाने के बाद भी डेढ़ सौ साल राज्य चला सर, डेढ़ विचारधारा कंटिन्यू रही।
हम्म हम्म वो विचारधारा कंटिन्यू रही,
ऐसी विचारधारा Netsurf कंपनी की है, सेहत, बरकत, मुस्कुराहट।
क्या बात, क्या बात।
सर Netsurf की यही विचारधारा है कि हर एक लोगों की सेहत अच्छी हो, हर लो, लोगों की बर, मतलब सेहत, मुस्कुराहट, मतलब जो भी किसान है ना अपना,
हम्म किसान भाई है उसके यहां पर उसको बर
हाँ, प्रोडक्ट यूज करके आ, अपना सेहत बरकत माने यील्ड ज्यादा चाहिए और जो बिजनेस करेगा विदाउट टेंशन पैसा कमाएगा, बराबर ना, ये विचारधारा है।
बरोबर। हम्म
और उसी के साथ हमारे जो चेयरमैन साहब है उनकी भी एक विचारधारा है, यही बिजनेस करेगा आपका और हमारा नेक्स्ट जनरेशन, मतलब ये नेक्स्ट जनरेशन तक एक लेके जा रहे हैं, तो उनके पास पूरा ब्लूप्रिंट रेडी है सर।
ओके,
ये करंट ईयर में कितना टर्नओवर करना, नेक्स्ट ईयर में कितना टर्नओवर करना, बाईस तेईस में कितना करना, चौबीस पच्चीस में कितना करना, चौबीस पच्चीस में वो तीन हजार करोड़ का बिजनेस करने वाले, उसके लिए जो प्रोडक्ट चाहिए वो प्लांट आज उनका काम चालू है सर। हाँ, यानी ये जो है ना Netsurf कंपनी, ये बहुत बड़ी विजनरी कंपनी है, इतने मैं बताऊंगा आपको, लॉन्ग टर्म विजन वाली कंपनी।
लॉन्ग टर्म विजन वाली ये Netsurf कंपनी है।
उसी के साथ आगे सर जी,
यस सर, मैं कुछ कहना चाहूँगा इसमें। सर, हम लोग बोलते हैं कि direct selling business is a people business, है ना, ये लोगों का बिजनेस है और इसमें लोगों को महत्व देना चाहिए। Netsurf ने इसी को पकड़ा है। मैं जब पहली बार सुजीत सर को मिला था तो उन्होंने कहा था कि मेरे लिए सभी डायरेक्ट सेलर एक समान है, सभी को एक ही संधि है। आपने देखा है कि यहाँ पे जितने भी लोग आए अपने में जो हुनर था वो दिखाया और वो आगे चल गए। यहाँ पे आप देख रहे हो, इसलिए लोगों को महत्व देना इंपॉर्टेंट है और Netsurf ने दिया है। दूसरी बात मैं यहाँ पे कहना चाहूंगा, एक सवाल मैं करूंगा, सभी लोगों से करूंगा, भाई आप लोग यहाँ पे जो लोग बैठे हैं, हम लोग कितने साल से हम लोग काम कर रहे हैं? अरे भाई जब Netsurf चालू हुआ ना, Netsurf को 21 साल हुए और Netsurf को 21 साल हुए तो यहाँ पे जो बैठे ना हम लोग, हमें भी 21 साल पूरे हुए।
क्या बात,
आप मुझे एक सब बोलिए कि 21 साल से एक ही कंपनी में नेटवर्क करने वाला आदमी कभी दिखता है आपको?
सिर्फ Netsurf में दिख रहा है।
सिर्फ Netsurf में दिख रहा है। और दूसरी बात, जैसे दहीतुले साहब ने यहाँ पे कहा था कि Netsurf एंड नेटवर्क, भाई हम लोग एक साथ में 21 साल से क्यों है? क्योंकि Netsurf विश्वास रखता है लोगों के ऊपर, Netsurf ने विश्वास दिलाया है लोगों को। और Netsurf कैसे काम करता है, मैं फोर सी कंसेप्ट आपको कहूंगा। फोर सी, देखो Netsurf ने काम कैसे किया।
हम्म,
पहला सी है कोलाबोरेशन, मतलब Netsurf एंड नेटवर्क, कंपनी और हम लोग, हम लोगों ने कोलाबोरेशन में आके काम कर रहा है। यहां भी देखो आप है, हम है, सब लोग है, ये मतलब ये कोलाबोरेशन से काम होता है। दूसरी बात मैं अगर करूंगा तो हम लोग कोऑपरेशन से काम करते हैं, है ना, एक दूसरे के साथ में काम करते हैं। तीसरी बात मैं ये कहता हूं कि हम लोग कोऑर्डिनेशन से काम करते हैं, सहकार्य से काम करते हैं। और चौथी बात और महत्वपूर्ण बात है कि हम लोगों में जो कम्युनिकेशन है ना, ये कम्युनिकेशन स्ट्रांग है, इसके लिए हमें कोई तोड़ नहीं सकता है और यही Netsurf की विशेषता है।
क्या बात है, मतलब ये फोर सी से क्रिएट हुई एक चैंपियन कंपनी। जी।
आ, थोड़ा मैं इसमें कुछ ऐड करना चाहूँगा। Netsurf कंपनी एक लौती कंपनी ऐसी है कि जो अपने यूज़र, रिटेलर और नेटवर्कर ये तीनों को संतुष्ट रख रही है।
हम्म,
आज अगर हम देखते हैं यूज़र और रिटेलर संतुष्ट कैसे है, तो Netsurf के बाद जो भी प्रोडक्ट्स है ये सारे प्रोडक्ट्स यूनिक है, मोनोपोली है, जिन प्रोडक्ट्स से उनके प्रॉब्लम सॉल्व होते हैं, जहाँ से उनके पैसे का रिकवरी होता है, तो इसीलिए ये यूज़र रिटेलर संतुष्ट है। बाद में अगर देखा जाए नेटवर्कर, तो नेटवर्कर के लिए Netsurf ने Pathfinder दिया है।
हम्म,
इन Pathfinder के सिस्टम से वो अगर जाते हैं तो तीन साल में यहाँ पे नेटवर्कर करोड़पति बन सकता है। तीन साल में वो आठ उन्नीस दो सौ पचास में पहुंच सकता है। तो नेटवर्कर भी संतुष्ट है, मतलब यूजर भी संतुष्ट है, रिटेलर भी संतुष्ट है, नेटवर्कर भी संतुष्ट है, जिससे चलते आज हम 21 साल से मार्केट में हैं। अगर हम मार्केट की कंपनी में देखते हैं तो ये यूजर, रिटेलर, नेटवर्कर संतुष्ट नहीं होते, इसीलिए साल दो सालों में कंपनी बंद होती है।
नहीं है।
अगर और अगर Netsurf की विशेषता देखी जाए तो Netsurf के पास ट्रेनिंग सिस्टम है, इन हाउस ट्रेनिंग सिस्टम है।
हम्म
जैसे हम देखते हैं कि Pathfinder में Super Track के लिए डे कॉन्फ्रेंस होता है, Fastrack में वन नाइट टू डेज का कॉन्फ्रेंस होता है कि जो ट्रेनिंग होता है Fastrack में, जैसे हम देखते हैं कि दो लेवल है हमारे, एक डायरेक्टर लेवल है तो जिनके लिए बेसिक ट्रेनिंग होता है, जो प्रेसिडेंट लेवल है उनके लिए एडवांस ट्रेनिंग होता है।
हम्म
और तो और ये जो ट्रेनिंग है, ये ट्रेनिंग हंड्रेड परसेंट फ्री में दिया जाता है, इसके कोई भी चार्ज नहीं होता है।
कोई चार्जेस नहीं है।
और तो और ये जो ट्रेनिंग है, ये ट्रेनिंग के लिए किसी बाहर के ट्रेनर को कंपनी नहीं बुलाती है। ये ट्रेनिंग कंपनी के जो मेंटर लोग हैं जिनके द्वारा ही दिए जाते हैं।
ओके, यानी कि Netsurf के सभी यूआरएन, यानी कि सभी पहलू जो है Netsurf के साथ जितने लोग जुड़ते हैं वो हंड्रेड परसेंट सेटिस्फाइड है। जी सर,
नहीं सर, मैं एक बात बोलूँगा, सभी लोगों ने Netsurf की बहुत सारी विशेषताएं बोली है। हाँ, इसमें रवि अभी बोल रहा था कि 21 साल से दहीतुले है, मैं हूँ, थोरात है, साड़वी है, हाँ, वाटकर यहाँ पे सामने, मतलब हम 21 ईयर Netsurf जब से स्टार्ट हुआ हम लोग Netsurf के साथ हैं। तो मुझे Netsurf की एक अलग विशेषता आप लोगों के साथ शेयर करनी है। Netsurf सिर्फ एक कंपनी नहीं है, Netsurf एक फैमिली है, एक परिवार है। परिवार में क्या मिलता है? परिवार में क्या मिलता है? परिवार में केयर की जाती है, परिवार में नॉलेज दिया जाता है, परिवार में आपकी ग्रोथ के लिए बहुत सारा सपोर्ट किया जाता है। वैसा ही मुझे Netsurf में फील आता है। Netsurf में जो जो आता है वो सबका Netsurf केयर करती है। Netsurf देखती है कि इसको और अच्छा एजुकेशन मिले। Netsurf हमेशा देखती है कि ये हमारा फैमिली मेम्बर है तो इसकी भी ग्रोथ हो। तो Netsurf में एक फैमिली के साथ रहने के बाद जो एक सेटिस्फैक्शन रहता है ना, वो सेटिस्फैक्शन Netsurf में 100% मिलता है। ये मुझे Netsurf की सबसे खास विशेषता लगती है।
क्या बात है, क्या बात है। यानी कि सभी पैनलिस्ट को मैं समझने के बाद, इस Netsurf की विशेषताएं समझने के बाद मैं ये कंक्लूजन पे आ रहा हूं। और इसका मतलब हम सब मिलके क्या कर रहे हैं, राष्ट्र निर्माण का काम कर रहे हैं Netsurf के माध्यम से। दोस्तों, ये बहुत बड़ा काम Netsurf के माध्यम से करने जा रहे हैं। इसलिए मैं कहना चाहूंगा, हम सब निकल पड़े हैं प्रण करके, अपना तन मन अर्पण करके। जिद है एक सूर्य, एक सूर्य उगाना है, अंबर से भी ऊंचा जाना है, Netsurf से एक नए भारत का निर्माण करना है।
क्या बात
तो सभी, सभी मेंटोर्स जो है, मुझे पता है कि हम 100% एक नया सूर्य 100% लाएंगे Netsurf के माध्यम से। तो मैं सभी मेंटोर्स जो है ये इतने 100% यहाँ पर Netsurf के माध्यम से सक्सेसफुल हुए हैं, तो मैं यही आपसे जानना चाहता हूं कि इस Netsurf में सब सक्सेसफुल होने के लिए सबसे महत्वपूर्ण क्या है?
सर, इसके बारे में मैं थोड़ा बताता हूँ। इस हाल में बहुत नए लोग भी आए हैं, बहुत पुराने लोग भी हैं। इस मेंटर में बहुत कम समय में मेंटर मैं बना था। इस क्वेश्चन के लिए आपको एक एक बात बताता हूँ, एक हिंट बताता हूँ। ये Netsurf के स-, Netsurf में सक्सेस होने के लिए आप में वो चीज़ रहनी चाहिए, Netsurf के साथ आपका पल्स मैच होना बहुत इंपॉर्टेंट है। उसका सोच के साथ आपका सोच मैच होना बहुत इंपॉर्टेंट है, उसके विचार के साथ आपका विचार मैच होना बहुत इंपॉर्टेंट है। Netsurf बहुत कुछ प्रयोग करती है, नए नए सोच लाती है, क्योंकि आपका ग्रोथ के लिए। देखिए पोस्ट कोविड में कंपनी ने क्या लाया, सिंगल प्रोडक्ट में एमडीएस, वो आईडी एक्टिवेट, एक्टिवेशन का कुछ लाया था, उसका पैसा उठाना है। और उसके बाद जब भी ये सब मार्केट उड़ता है ना, बाद में कंपनी क्या लाती है, बड़ी पैकेज में बड़ी डिस्काउंट लाती है, उसको भी उठाना है। उसके बाद ये रिटेलर, ये ई-टेलर लाया, रिटेलर के साथ ये ई-टेलर इतना बड़ा मौका था। ये जो यंगस्टर्स है, जो लोग क्या कर रहे, मोबाइल में बैठ के कुछ अलग सा कुछ डिफरेंट कर रहे, उसी सही मौका यूज करके वो कुछ कमाए और आपका भी टर्नओवर बढ़े। ऐसा कुछ नया नया विचार आते ही रहता है, उसका सभी का सही इस्तेमाल करके ग्रो करना है। इसे मैं एक पॉइंट बोल रहा हूं, आपका माइंड ओपन रहना है Netsurf में।
जी सर।
सर मैं इसमें ये कहना चाहूँगा कि Netsurf में सफल होने के लिए मेरे हिसाब से तीन पॉइंट जो है, वो तीन बातें जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। पहली चीज़ मैं कहना चाहूँगा सर कि Netsurf में सक्सेस होने का पहला पॉइंट है वो है बिलीव, यानी भरोसा। आपको भरोसा होना चाहिए सबसे पहला कंपनी पे, दूसरा आपको भरोसा होना चाहिए कंपनी के प्रोडक्ट्स पे, तीसरा भरोसा होना चाहिए आपको कंपनी के बिजनेस प्लान पे, चौथा भरोसा होना चाहिए आपको अपने अपलाइन पे, पांचवा, भरोसा होना चाहिए आपको अपनी डाउनलाइन पे। और सबसे बड़ी चीज है भरोसा होना चाहिए अपने आप पर।
पे
और भरोसा जो है ना दोस्तों, या तो वो होता है या फिर वो नहीं होता। कुछ लोग बोलते हैं कि मुझे 99% तो भरोसा है लेकिन 1% नहीं है, इसका मतलब तुझे अभी तक भरोसा नहीं है, अभी दिल्ली बहुत दूर है।
नहीं है।
तो मेरा ऐसा कहना है कि सबसे पहली चीज जो है वो है बिलीव, यानी भरोसा। दूसरी चीज मैं कहना चाहूंगा वो है पैशंस, यानी धैर्य। दूसरा पॉइंट मैं कहना चाहूंगा, क्योंकि दोस्तों ये कोई लॉटरी नहीं है, ये कोई मटका नहीं है, गेम नहीं है, सट्टा नहीं है, ये इज अ प्योर बिजनेस है। तो यहाँ पे 3 से 5 साल लगते हैं करियर करने के लिए। तो दूसरी चीज़ है वो है पैशंस रखना पड़ेगा। और तीसरी चीज़ जो मैं कहना चाहूँगा मोस्ट इंपॉर्टेंट, वो है बदलाव।
हम्म,
अपने आप के अंदर चेंज करना जरूरी है। और बदलाव चाहे वो एक्सटर्नल रहे चाहे वो इंटरनल रहे, ये दोनों बदलाव अगर हम करते हैं और ये तीनों पॉइंट पे अगर हम काम करते हैं तो डेफिनेटली हम लोग Netsurf में सफल हो सकते हैं।
क्या बात सर।
सर, अगर हम अगर हम आ, किसी भी अपने डाउनलाइन को या किसी को भी मिलते हैं तो बहुत बार लोग ये बोलते कि मुझे Netsurf में बहुत अच्छा करियर बनाना है, फ्यूचर बनाना है, अच्छा घर लेना है, गाड़ी लेना है, यानी ये लोगों का गोल होता है। लेकिन ये गोल अगर पूरा करने के लिए अपने पास एक टीम का होना बहुत ज़रूरी है।
हम्म,
और देखो, नेटवर्किंग का जो फॉर्मूला है, networking is equal to team work, यानी वर्क तभी होगा जब आपके पास एक टीम है। यानी क्योंकि देखो, टीम से पैसा बनता है, पैसे से टीम कभी बनाई नहीं जाती।
यस,
इसलिए मुझे लगता है लोग है ना, पैसे कमाने के लिए कुछ भी करते हैं, पैसे के लिए कुछ भी कर सकते हैं, लेकिन मैं ये कहता हूं, अगर हम टीम बनाने के लिए कुछ भी करेंगे ना, तो हमें पैसे के पीछे भागने की जरूरत नहीं, पैसा हमारे पीछे भागते हुआ आएगा।
पीछे भागे, क्या बात है,
इसलिए मुझे लगता है हमें पैसा बनाना, ये गोल जो है, ये गोल को बदलना चाहिए, टीम बनाना, इसको ही गोल बनाना जरूरी है।
क्या बात, मतलब टीम ये सबसे इंपॉर्टेंट है। थोड़ा सा आपकी जी।
थोरात ने जो अभी पॉइंट बोला उसको मैं थोड़ा आगे लेके जाऊंगा कि यहाँ पे बैठे हुए लोग हो या हम लोग हो, अगर हम अकेले काम करते हैं, पंद्रह दिन का हमारा साइकिल है, कितना भी मेहनत करेगा लाख डेढ़ लाख से ज़्यादा का टर्नओवर नहीं ला सकता है।
हम्म हम्म
इसका मतलब क्या होगा, ज़िंदगी भर अगर अकेला ही काम करेगा तो सर्वाइव हो सकता है।
हम्म
आपने सवाल पूछा है कि Netsurf में सक्सेसफुल होने के लिए क्या करना पड़ेगा, तो मुझे ऐसे लोग लोगों का टीम क्रिएट करना पड़ेगा जो मेरे जैसा लाख डेढ़ लाख का टर्नओवर लाता है।
हम्म
तो जितना बड़ा टीम मैं बनाऊंगा उतना ज़्यादा टर्नओवर आएगा और उतना बड़ा सक्सेस मुझे मिलेगा। तो इन शॉर्ट मुझे इतना ही बोलना है, अगर Netsurf में सक्सेसफुल होना है तो आपको एक अच्छी टीम बनाना जरूरी है।
ओके, मतलब Netsurf में सुग्रे सर आप कह रहे हो कि Netsurf में सक्सेस होने के लिए एक क्वालिटी टीम की जरूरत होती है।
टीम जरूरत होती है।
तो यही तो हमारे सभी अचीवर्स को बार-बार बोला जाता है कि क्वालिटी टीम बनाओ, क्वालिटी टीम बनाओ। तो मैं आपसे ही क्वेश्चन पूछता हूं कि ये क्वालिटी टीम बनाने की प्रोसेस क्या है?
हम्म।
देखिए, टीम ये शब्द हम जब बोलते हैं ना, तो इसका मीनिंग ये है कि thousands of hands with one brain. मतलब यहाँ पे हर कोई अपने पर्सनल गोल के लिए, सपनों के लिए आया है, लेकिन वो एक टीम मेंबर भी है। तो सब लोगों ने अगर एक साथ अच्छे से प्लान करके अगर अच्छा काम हम करते हैं तो बहुत बड़ा अचीवमेंट या बहुत बड़ा हम, अ, टर्नओवर ला सकते हैं और यूनाइट होके बहुत अच्छा अचीवमेंट कर सकते हैं।
सर उसमें मुझे, मैं कुछ बोलना चाहूँगा।
हाँ सर।
देखो, एक अंग्रेजी में एक कहावत है, first you have to follow somebody and then, and then everybody will follow you. मतलब ये है कि पहले टीम बनाना ना आपको, तो पहले आपको खुद को एक लीडर को चुनना पड़ेगा, उसको फॉलो करना पड़ेगा, एक गुड फॉलोअर आपको बनना पड़ेगा। देखो, एक लीडर को चुनना बहुत इंपॉर्टेंट है, उसके विजन को चुनना बहुत इंपॉर्टेंट है, उसके विचारों को ब-, चुनना बहुत इंपॉर्टेंट है। और ये एक्सपीरियंस आप जैसे लेते रहेंगे ना, उसके बाद में आपके एक अच्छा टीम बना सकते हैं, ऐसा मुझे लगता है सर।
जी किशोर सर।
क्वालिटी टीम बनाने के लिए एजुकेशन सिस्टम का होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि ये जो बिजनेस है ये कोई खानदान से सीख के नहीं आए या कोई स्कूल और कॉलेज में पढ़ाया भी नहीं जाता है, तो ये एजुकेशन सिस्टम का उपयोग करना ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर हम लोग Netsurf की बात करते हैं तो Netsurf के पास ऑलरेडी एजुकेशन सिस्टम है। हम खाली क्या करना है कि ये सिस्टम का हमें उपयोग करना चाहिए। जैसे एग्जांपल लेते हैं कि कोई भी नया पर्सन जब Netsurf को ज्वाइन करता है तो पहले होना चाहिए एफडीएम। एफडीएम क्यों होना चाहिए? जिससे यूजर, रिटेलर एंड नेटवर्क करने कौन आया है यह हमें पता होना चाहिए। नेक्स्ट होता है कि प्रोडक्ट ट्रेनिंग। अभी हमारे पास मैक्सिमम लोग यूजर एंड रिटेलर्स आते हैं तो उनको एक क्वालिटी प्रोडक्ट ट्रेनिंग मिलना बहुत जरूरी है, क्योंकि वो अपने प्रोडक्ट को रिटेल कर सकते हो, अच्छी तरह से यूज कर सके। नेक्स्ट होता है अलग-अलग मोटिवेशनल प्रोग्राम्स होते हैं, वहां पे हमारे लोगों को लेके जाना ये जरूरी है। अगर हम लोग बात करते हैं और एक चीज की, तो हमारे पास जो Pathfinder है, ये Pathfinder में क्या है, तो हमारे पास Super Track है। ये Super Track के ट्रेनिंग होते हैं, डे कॉन्फ्रेंस होते हैं। ये डे कॉन्फ्रेंस में जो जो हमारे अचीवर्स है ये जा रहे या नहीं जा रहे, ये हमें देखना जरूरी है। नेक्स्ट है हमारे पास Fastrack. ये Fastrack जो है ये Netsurf का करियर सिस्टम है और जो जो लोग Fastrack ट्रेनिंग अटेंड करेंगे उनका करियर ये हजार दिनों में गारंटेड होने ही वाला है। बस हमें क्या करना है कि हमारे जो भी लोग हैं, जो भी डायरेक्ट सेलर्स है, ये ट्रेनिंग अटेंड कर रहे या नहीं कर रहे, ये हमें देखना चाहिए। अगर हमारे डायरेक्ट सेलर ट्रेनिंग अटेंड कर रहे तो हमारी क्वालिटी टीम ये गारंटी से Netsurf में बन सकती है।
क्या बात सर।
यस सर, इसमें मैं थोड़ा आगे लेके जाता हूँ। किशोर सर का पॉइंट ये, हम यहाँ क्वालिटी टीम बनाने के लिए सोच रहे, क्वालिटी टीम किसका बना रहे? ह्यूमन बीइंग का बना रहे। हमेशा हम यहाँ पे एक बात सुनते रहते हैं, ये deal with human being, direct selling में ये बात बहुत सुनते रहते हैं। इससे, इससे पहले हमको ये करना पड़ेगा, ये ह्यूमन बीइंग क्या है, इसके ऊपर थोड़ा सोचना पड़ेगा क्वालिटी टीम बनाने से पहले। ये ह्यूमन बीइंग किससे बना है? जो ह्यूमन बीइंग में क्या है? इमोशंस है, ड्रीम्स है, एम्बिशंस है। इसके ऊपर हम ज़्यादा यहाँ पे ट्रेनिंग देते हैं, उसके ऊपर ज़्यादा प्रोसेस करते हैं। और इसमें एक चीज़ हम भूल जाते हैं, वो बहुत इंपॉर्टेंट है। और 50% क्या बचा इंसान में, वो है डर। उसमें बहुत बड़ा डर है। इसके लिए हमने राइट ट्रीटमेंट नहीं किया ना, यहाँ पे क्वालिटी टीम नहीं बनने वाला है। क्या है सर उसको राइट ट्रीटमेंट, मैं आपको बताता हूँ। पहली चीज़ है ऑनेस्टी। आप ऑनेस्टी दिखाना बहुत ज़रूरी है। कुछ लोग क्या है बताते हैं प्लान देने के वक्त यहाँ पे आपको मिलता है 15 दिन में 8,19,000, बाद में जाके 10,000 में काम करते रहते हैं। उसमें ऑनेस्टी किधर आई? यहाँ पे जल्दी ही जल्दी फुल टाइमर बनना है और आपका सभी जगह Netsurf के बिना कुछ भी नहीं दिखना चाहिए। मैं भी Netsurf आने से पहले एक सेटल्ड बिजनेस करता था, बाद में मेरा फेसबुक आईडी में जाके आप चेक करो, Netsurf के बिना कोई एक मेरा पोस्ट भी वहाँ पे मैं पोस्ट नहीं करता हूँ, क्योंकि ऑनेस्टी ही लोगों को लगता है यहाँ पे मैं बड़ा टीम करना चाहता हूँ। और Direct Selling में और कुछ प्रॉब्लम है, क्या है? ये मुझको कहाँ जोड़ा गया है, मेरे को कहाँ लगा गया है, ये बहुत डिस्टर्ब रखते हैं लोगों के लिए। उसको क्या करो, ट्रांसपेरेंसी रहो। आपको देखते ही लोग को लग जाएगा ये कितना ट्रांसपेरेंस है। सबके आगे आपका ट्री और स्ट्रक्चर लिख के बोलो, ऐसा है, ऐसा ग्रोथ होने वाला है, इसके बाद आपका डेवलपमेंट होने वाला है, इससे आपका क्वालिटी टीम बनती है। और तीसरी चीज ध्यान में रखना, सैक्रिफाइस करना, ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्वालिटी टीम बनाने के लिए। कुछ लोग ऐसा है, मैं देखा हूं, सुबह 10 बजे तक आपका फोन ही नहीं उठता है और 6 बजे में वो बंद हो जाता है। ओके, उसमें क्या लगती है लोग को, ये क्या कर रहे हैं, ये बिजनेस कर रहे हैं या लोगों को इंप्रूवमेंट कर रहे हैं या यहाँ पे काम कर रहे हैं। ऐसा नहीं करने का, 6 बजे या 7 बजे सोना बस, उसके सभी के बाद आपका फोन चालू रहना है। लोगों को लगना चाहिए ये हमारे लिए काम कर रहे हैं। ये तीन चीज से आपका क्वालिटी टीम बनती है।
आ, सर मैं एक आ, बोलूँगा कि क्वालिटी टीम बनाने का खुद जिम्मेदार, वो लीडर खुद जिम्मेदार होता है।
ओके,
मतलब अगर उस वो लीडर की आ, वो गोल के लिए काम कर रहा है क्या पर्पस के लिए काम कर रहा है।
हम्म,
अगर ये स्मेल अगर टीम में जाता है ना, अगर वो बंगला, गाड़ी, मेरा बैंक बैलेंस, मेरा ये गाड़ी का हफ्ता, अगर इसके लिए वो काम कर रहा है तो टीम को समझता है, हाँ, तो वो क्वालिटी टीम नहीं बनेगी।
समझता है वो।
अगर टीम को ये समझता है कि यार मेरे अचीवमेंट के लिए मेरा सीनियर कुछ कर रहा है, तो सर क्वालिटी टीम बनना चालू हो जाएगा। और उसमें बहुत सारे लोग आएंगे, उसमें हर एक लोगों का जो क्वालिटी है उसको हम पहचानना चाहिए और पहचान के उसको आगे लेके जाना चाहिए।
हम्म,
और इसमें सबसे बड़ी बात है कि लीडर का उसमें विश्वास भरना चाहिए सर। ये जो है ना 20% काम है, मैं हूं ना, अगर ये विश्वास अगर उसको देते ना तो क्वालिटी टीम बनने से आपको कोई नहीं रोकेगा।
कोई नहीं रोक सकता।
ये बात।
क्या बात है सर,
हाँ।
अ, जब बात सर क्वालिटी टीम की चल रही है तो सर क्वालिटी जो है वो आती कहाँ से है? क्वालिटी आती है क्वांटिटी से, यानी कि क्वालिटी टीम बनानी है तो उससे पहले आपको क्वांटिटी लाना ज़रूरी है।
हम्म,
मैं आज भी बहुत सारे लोगों को देखता हूँ कि वो चंद लोग रहते हैं उनके पास और उन्हीं चंद लोगों को ठोक पीट के क्वालिटी बनाना चाहते हैं, हाँ, और उन्हीं चंद लोगों को ठोक पीट के क्वालिटी बनाने के चक्कर में अपना क्वालिटी टाइम वहाँ वेस्ट कर रहे हैं। मतलब चंद लोगों को र-, चंद लोगों को साथ में रख के चांद पे जाने का सपना देख रहे हैं, है ना। तो इसके लिए क्वांटिटी लाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है।
जरूरी,
और जब क्वांटिटी आ जाती है तो उसमें से फिर हमें हमारे जैसे विजनरी लोग, जिनको सपना है, जिनका कुछ तो ड्रीम है, जिनका विजन है, उनको चुनना ज़रूरी है। और उनको चुनने के बाद में फिर जो हम कर रहे हैं वही उनको सिखाना ज़रूरी है, तब जाके एक अच्छी क्वालिटी टीम हम बना सकते हैं।
हम्म, क्या बात है जी,
अ, सर मैं यहाँ पर कुछ बोलना चाहूँगा। अ, सर यहाँ पर क्या होता है ना, एक लीडर जब 100 लोगों को ज्वाइनिंग करा देता है तो उसको लगता है मैंने बहुत भारी काम किया, बहुत बड़ा मैंने टीम बना दिया, लेकिन एक्चुअली सर सच में वो टीम होता ही नहीं है, वो एक नेटवर्क होता है। और वो 100 लोगों का जो नेटवर्क होता है उसमें 70% लोग तो यूजर होता है, 20% लोग तो रिटेलर होता है, लीडर तो सिर्फ 10 लोग ही होता है। और वो 10 लोगों को आपको आइडेंटिफाई करना बहुत ज्यादा जरूरी है। और आइडेंटिफाई करके वो 10 लीडर के साथ आपको शेड्यूलिंग बनाना बहुत जरूरी है। शेड्यूलिंग के साथ साथ उसके साथ जाके डेली काम करना बहुत ज्यादा जरूरी है। काम करने के साथ साथ आपको ग्राउंड वर्क में उतर के भी उसको काम करने का आदत उसके अंदर डाल देना उससे भी ज्यादा जरूरी है। और जब आप उस लीडर के अंदर काम करने का आप आदत डाल देते हो तो ऑटोमाइज हो जाता है और ऑटोमेटिकली वो काम करना चालू कर देता है और एक आपका अच्छा टीम बिल्डअप हो जाता है।
क्या बात है सर।
सर मुझे भी लगता है जब हम काम करना शुरू करते हैं ना तो अपनी धीरे धीरे टीम बनना शुरू हो, हो जाती है। मतलब शुरू में 100 की बनेगी, बाद में 500 की बनेगी, 1000 की बनेगी, 5000 की बनेगी, 50,000 की बनेगी, क्योंकि Netsurf में हैसियत से भी ज़्यादा टीम अपनी जरूर बन जाती है। यानी लेकिन अभी ये समझना ये है कि अगर हमें पचास हजार की टीम बन गई तो वहाँ पे बीच में कुछ लोग होना चाहिए जो इस टीम को हैंडल कर पाए। अगर हम वो लीडर नहीं बना पाए ना, तो ये पचास हजार की टीम भी आगे जाके हम चला नहीं पाएंगे। तो जब ये टीम बढ़ रही उस समय हमें ये ध्यान रखना जरूरी है, उनमें से कुछ लोगों को हमें सिलेक्ट करना पड़ेगा, निकालना पड़ेगा, उनको ट्रेनिंग देना पड़ेगा। हाँ, अभी सिलेक्शन करते समय भी कुछ चीज़ें हमें देखना जरूरी है, जैसे कि हमारे हाथों की पांचों उंगलियां एक जैसी नहीं है। यानी हमने हमारे टीम में जो भी समूह है वहाँ पे भी एक जैसे लोग नहीं है, कुछ अच्छे लोग हैं, कुछ न्यूट्रल है और कुछ खराब भी है। तो उसमें से हमें अच्छे लोगों को निकालना जरूरी है, क्योंकि आगे जाके यही टीम संभालेगा। तो ये अच्छे लोग जो है, मतलब उन्हें हमें कुछ तो देखना चाहिए, क्योंकि अगर अंदर है तो ही कुछ बाहर, बाहर आएगा।
बरोबर,
जैसे कहते हैं ना, जैसे खदान वैसी मिट्टी।
मिट्टी।
यानी हमें अच्छे लोग चाहिए, क्योंकि हम गधे को घोड़ा नहीं बना सकते हैं। यानी जैसे गधे को हम कितना भी साबुन से नहलाए या काजू बादाम भी खिलाए तो ज़्यादा से ज़्यादा क्या होगा, वो तगड़ा गधा बनेगा, घोड़ा नहीं बन सकता है। यानी या तो मैं और एक एग्जाम्पल देना चाहूँगा। जैसे देखो, अगर हम एक अंडा लेते, मुर्गी के नीचे रखते हैं और मुर्गी को बोलते हैं कि तू अभी इस अंडे को 21 दिन सेक, वो मुर्गी उस अंडे को 21 दिन सेकेगी, 21 दिन के बाद एक बच्चा बाहर आएगा।
हम्म, हाँ,
लेकिन अगर हम ऐसा करते हैं कि एक अंडे के साइज का पत्थर ले लो, उसको सफेद कलर लगाओ, सफेद कर, सफेद करो और मुर्गी के नीचे रख दो और मुर्गी को बोलो कि 21 दिन, दिन तुम इसको सेकते रहो, 21 दिन के बाद बच्चा बाहर आएगा?
हम्म, हम्म,
बिल्कुल नहीं आएगा।
नहीं,
उल्टा उस अंडे को सेकते सेकते हमारी मुर्गी मर जाएगी। ऐसे, ऐसे कई सफेद अंडों ने हमारे बहुत सारे लीडर को मार दिया है। इसलिए मुझे लगता है, यानी इसलिए मुझे लगता है आपका सिलेक्शन बहुत अच्छा होना चाहिए।
सिलेक्शन इंपॉर्टेंट है।
देखो, दूसरा सिलेक्शन होने के बाद यानी हमें करना क्या है, उस बंदे का अचीवमेंट होना चाहिए, क्योंकि बंदा अच्छा है उसका अचीवमेंट होना चाहिए, क्योंकि अचीवमेंट होती है तो उसको पैसा मिलता है, रिकग्निशन मिलता है, फिर मोटिवेशन मिलता है।
फिर अचीवमेंट होने के बाद हमें और एक काम करना चाहिए, उसको ट्रेनिंग देना चाहिए। क्योंकि देखो हम रोज हर एक के साथ काम नहीं कर सकते, एक आदमी को हम जीवन भर पकड़ नहीं सकते, उसको अपने पैरों पे खड़ा करना पड़ेगा। और जब हम उसके, उसके साथ काम करते हैं ना, उसका माइंड हमें धीरे धीरे सेट करना पड़ेगा कि यार Netsurf जैसी कंपनी दुनिया में दूसरी कोई नहीं, प्रोडक्ट भी बहुत अच्छे, यानी इतने सारे लोगों का करियर अगर हो चुका है तो तुम्हारा भी करियर होगा। ये उसके दिमाग में हमें डालना पड़ेगा, उसका माइंड सेट करना पड़ेगा। और बाद में उसकी टीम को भी सेट करना जरूरी, क्योंकि बंदा अच्छा है।
हम्म
यानी टीम सेट करते समय फिर उसके नीचे अच्छे लोग ढूंढो, उनका अचीवमेंट करो, उनको ट्रेनिंग दे दो। और जब टीम सेट हो जाएगी तो उसका चेक तो ऑटोमेटिक सेट, सेट हो जाएगा।
सेट हो।
और मुझे लगता है money is the highest motivation.
Yes sir, 100%।
अच्छी टीम बनाने के लिए सब कुछ करना चाहिए।
क्या बात है। मतलब थोरात साहब ने जो हमें एग्जाम्पल्स बताए, बहुत सरल भाषा में हमें एग्जाम्पल बताए, जिसकी वजह से हमें ये क्लियर हो गया। और जो हमारे पैनलिस्ट हैं उन्होंने भी बेहतर टीम, क्वालिटी टीम बनाने का प्रोसेस भी हमें यहां पर बताया है। तो यहां पर बैठे हुए हमारे सभी Fastrack अचीवर एक जबरदस्त, एक बेहतर, एक क्वालिटी टीम, तो क्वालिटी टीम की बात हो ही रही है, तो मैं आपको अगला सवाल यही पूछना चाहूंगा कि कौन सी ऐसी विशेषता है एक लीडर में या एक डायरेक्ट सेलर में होनी चाहिए जिसकी बदौलत वो एक बेहतर टीम प्लेयर बन सकता है? सर।
सर इसके ऊपर मैं बोलता हूँ, यहाँ पे सभी कुछ मेंटर्स बोल रहे हैं Netsurf ऐसा है, दुनिया के सबसे बेहतरीन है, हमारा प्रोडक्ट ऐसा है, हमारा प्लान इतना है। यहाँ पे लोग क्या करते हैं, काम करने के बिना ज्ञानी विज्ञान बन जाते हैं।
हम्म
बहुत बड़ा प्रॉब्लम है ये। हमारा पूर्वजों ने पहले ही चक्र का इन्वेंशन करके रखा है, हमको बार-बार चक्र का इन्वेंशन करने का जरूरत नहीं है।
नहीं है।
यहाँ पे जो हमारा प्लानिंग है, हमारा काम है, हमारा सोच है या हमारा वर्किंग है, उसके ऊपर हम अग्रेसिव रहना बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि अग्रेसिव को लो, लोग बहुत पसंद करते हैं। उस लीडर में वो मेन क्वालिटी होना चाहिए। और दूसरी चीज़ होनी चाहिए कमिटेड। सभी काम पे वो कमिटेड रहना बहुत ज़रूरी है कि यहाँ पे बहुत कुछ डिपेंड रहता है, रीजन से लेके लीडर तक, पेआउट तक सभी लोग डिपेंडेंट रहते हैं। इसीलिए जब आप कमिटेड बनते हो ना, सभी का नज़र में आना शुरू होते हो, आपका सक्सेस बनना वहीं से स्टार्ट होता है।
क्या
सर मेरे हिसाब से एक अच्छा अ, अगर टीम प्लेयर बनना है तो मेरे हिसाब से तीन पॉइंट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है।
हम्म
सबसे पहला, एक अच्छा टीम प्लेयर बनना है तो एक अच्छा, अ, जिसको कहते हैं कि, अ, अच्छा इंसान होना बहुत ज़रूरी है, गुड ह्यूमन बीइंग। क्योंकि टीम बनाने के लिए दोस्तों दिमाग की नहीं, नीयत की ज़रूरत होती है। और अगर नीयत है, अच्छा इंसान है तो उसकी नीयत अच्छी होगी। पहली चीज़ है एक गुड ह्यूमन बीइंग। दूसरी चीज़ मैं कहना चाहूँगा कि एक, अ, उसके अंदर जो गुण होना चाहिए जिसको पोलाइटनेस कहते हैं, यानी नम्रता होनी बहुत ज़रूरी है। आजकल मैंने, मुझे समझ में नहीं आता, बहुत सारे लोगों में अकड़ बहुत होती है सर, और वो किस बात से अकड़ते हैं मुझे समझ में नहीं आता।
हम्म
मुझे, मुझे इतना कहना है कि अकड़ना ये मुर्दे की पहचान है और झुकना ये जिंदा इंसान की शान होती है।
क्या बात है,
अगर मैं इसका उदाहरण दूं, आपने कभी सीढ़ी चढ़ते, आपने किसी को सीढ़ी चढ़ते हुए देखा होगा। जब आप सीढ़ी चढ़ते हैं ना सर, तो सीढ़ी चढ़ते हैं तो आप झुक के चढ़ते हैं, यानी झुक रहे हो मतलब आप ऊपर जा रहे हो। और जब सीढ़ी उतरते हो तो आप अकड़ के उतरते हो, मतलब आप अकड़ रहे हो यानी आप नीचे की तरफ जा रहे हो, यानी कहते हैं कि नम्रता बहुत ज़्यादा जरूरी है।
जरूरी है।
और तीसरी चीज़ एज ए अगर बात करते हैं, अ, एक टीम प्लेयर के अंदर होनी चाहिए, वो होना चाहिए अच्छा, अच्छा गुड लिसनर होना चाहिए, वो, वो सुनने वाला इंसान होना चाहिए।
हम्म
क्योंकि यहाँ पे आपको तो ऊपर वाले की भी सुननी है, यहाँ पे आपको नीचे वाले की भी सुननी है। और अगर आप, मैं गुड लिसनर नहीं हूँ, अगर टीम प्लेयर गुड लिसनर नहीं होगा तो वो ना ऊपर वाले की सुनेगा ना नीचे वाले की सुनेगा।
नीचे वाले,
इसलिए मुझे लगता है कि ये तीन पॉइंट एक टीम प्लेयर के अंदर होना बेस्ट जरूरी है।
क्या बात है।
आ, बहुत अच्छा पॉइंट इसने बोला है मुकेश ने। आ, देखो, जैसे जैसे काम करते जाएगा एक प्लेयर, उसको आज नहीं तो कल प्लेयर से लीडर बनना है, टीम चलानी है, तो वो उसका नॉलेज और उसका स्किल्स ये काम करते वक्त ऑटोमेटिक डेवलप होगा।
हम्म बरोबर,
लेकिन एक बेसिक चीज़ उसके अंदर होनी चाहिए, वो है, होता है एक एटीट्यूड। एक अच्छा एटीट्यूड जिसके पास है वो ही एक अच्छा प्लेयर भी बन सकता है और भविष्य में एक अच्छा टीम लीडर भी बन सकता है। तो मेरे हिसाब से एटीट्यूड एक रहना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है।
बहुत ज्यादा, यस,
एक अच्छा टीम प्लेयर बनने के लिए मुझे लगता है कि परफॉर्मेंस बहुत इंपॉर्टेंट है।
हम्म
परफॉर्मेंस के बिना आप आगे नहीं जा सकते। मैं यहाँ पे उदाहरण देना चाहूँगा महेंद्र सिंह धोनी का। देखिए, उनको इंडियन टीम में सिलेक्ट किया गया तो उनका परफॉर्मेंस बहुत अच्छा था और परफॉर्मेंस के कारण ही वो आगे चल के कैप्टन बन गए। लेकिन कैप्टन बनने के बाद भी उनका एज ए कैप्टन परफॉर्मेंस तो हम सबको पता है, वर्ल्ड चैंपियन हम लोग दो बार बने और नंबर वन टीम बने पूरे वर्ल्ड में। तो एज ए कैप्टन भी परफॉर्म किया, इसीलिए शायद धोनी आज इंडिया के टीम का मेंटोर है। मुझे ऐसा लगता है कि हमारा जो डायरेक्ट सेलर है उसका भी जर्नी इसी तरह से होना चाहिए। उसने एज अ टीम बहुत अच्छा परफॉर्म करना चाहिए ताकि वो अपने मेंटोर के या मैनेजमेंट के नज़र में आए। फिर आगे चल के वो कैप्टन बनेगा, वहां पर भी परफॉर्म करना है, कोच बनेगा, वहां पर भी परफॉर्म करना है। अगर ये ट्रैक फॉलो करेंगे तो हंड्रेड परसेंट आप भी एक दिन मेंटोर बन सकते हैं और Netsurf में सक्सेसफुल हो सकते हैं।
क्या बात है सर।
सर मुझे अभी सतीश ने जो धोनी की बात निकली ना, तो मुझे धोनी के ऊपर एक मैं अलग थॉट मेरे दिमाग में आया, और ये था कि अभी तक अगर, अगर हम लोग देखते हैं ना तो Dhoni is a good captain, good captain, उसने क्या किया क्या नहीं किया, टीम को कैसे ये किया, एक उसका उदाहरण सब लोगों ने दिया।
हम्म जी सर,
लेकिन क्या धोनी को एज अ प्लेयर उसने क्या किया वो कभी किसी ने सोचा क्या?
मेरे दिमाग में ये थॉट आया कि धोनी ने ऐसा क्या किया, तो मुझे ऐसा लगता है कि धोनी ने जो किया ना वो हमारे हर प्लेयर ने, हमारे हर डायरेक्शन ने करना चाहिए, तो एक अच्छा लीडर बन सकता है। और उसमें पहली चीज ये है कि धोनी ने टीम को आने वाली जो चुनौती है ना, ये चुनौती को स्वीकार किया, ये चुनौती स्वीकारी और वो परफॉर्मेंस ऐसे किया। दूसरी बात अगर मुझे धोनी की अच्छी लगती है जो हमारे प्लेयर में चाहिए कि वो हर बार अपने टीम के लिए मददगार साबित हुआ, मतलब हमारे यहाँ के जो लोग हैं ना, ये टीम में मददगार साबित होने चाहिए। और तीसरी और एक बहुत बड़ी बात मैं कहना चाहूंगा, देखो अंग्रेजी में दो शब्द है, एक है यूजफुल और एक है यूजलेस। इसको हम लोग हिंदी में कहते हैं कि हमारा जो टीम प्लेयर है ना, ये टीम के लिए उपयोगी होना चाहिए, ना कि उपद्रवी होना चाहिए। ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है सर।
क्या बात है, ये परफेक्ट है सर,
सर मुझे भी मुझे भी लगता है एक अच्छा टीम प्लेयर बनने के लिए उस बंदे को थोड़ी ज़रूरत होना चाहिए, क्योंकि देखो जिसको अगर भूख ही नहीं लगती उसको हम खाना खाना कैसे खिला सकते हैं। दूसरा जो है वो बंदे के पास समय का होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि जिस बंदे के जिस बंदे के पास समय नहीं है और अगर हम उसको समय देना शुरू करेंगे तो हमारे ऊपर बहुत बुरा समय आ सकता है। तीसरी चीज़ है वो बंदा ड्रीमर होना बहुत ज़रूरी है, यानी सपने देखने वाला बंदा होना चाहिए, क्योंकि देखो जिसको सपने में भी सपने नहीं आते और वही अपने सपने में आना शुरू हो जाएगा तो हो सकता है अपने सारे सपने चूर चूर हो सकते हैं।
बनना चाहिए,
इसलिए थोड़ा ड्रीमर होना जरूरी है और थोड़ा उस बंदे में करंट होना चाहिए, स्पार्क होना चाहिए, क्योंकि जिस बंदे में करंट भी नहीं, स्पार्क भी नहीं, अगर हम कितना भी वोल्टेज लगा लेते हैं वो बल्ब तो जलेगा नहीं, लेकिन उल्टा फ्यूज हमारे इधर उठ जाएगा। <laughs> इसलिए मुझे लगता है इसलिए मुझे लगता है कि बंदे में ये क्वालिटी होना चाहिए। और दो अहम क्वालिटी है, जैसे बंदे में सीखने की भूख होनी चाहिए, क्योंकि देखो अगर हम सीखेंगे नहीं तो खुद को अपडेट नहीं, नहीं कर पाएंगे, अपग्रेड नहीं कर पाएंगे। फिर इससे होगा क्या, हम वही वही बातें बार बार करेंगे और उन्हीं लोगों के साथ करेंगे, फिर लोगों को लगेगा यार ये वही वही बातें कर रहा है, वही पुरानी बातें हैं, फिर लोग लोग इसे पक जाएंगे, अच्छा नहीं लगेगा। फिर लोगों को लोगों की पुरानी आदत है कि वो पुरानी चीज़ों को फेंक देते हैं, वैसे हमें भी फेंक देंगे वो। इसलिए हमें खुद को अपडेट करना जरूरी, अपग्रेड करना जरूरी है। और एक गुण होना चाहिए, यानी मेहनत हमें करना जरूरी, क्योंकि देखो हम चाहते ये है कि कंपनी ने बहुत भारी होना चाहिए, प्रोडक्ट ने बहुत भारी होना चाहिए, प्लान भी बहुत भारी होना चाहिए, अपना डाउनलाइन भी भारी होना चाहिए, सीनियर भी भारी होना चाहिए, भाई तू भी भारी बनना।
भारी होना चाहिए।
तो अगर तू ये चाहता है कि सारे भारी बने, अगर वो भारी बनेंगे तो पैसा उनको मिलेगा ना, तुम्हें क्या मिलेगा? यानी भारी मतलब ये नहीं भारी कि तुम दिखने के लिए बहुत अच्छे हो, भारी मतलब ये मेहनती बंदा चाहिए, यानी आलसी नहीं होना चाहिए, क्योंकि जीवन में मेहनत रंग लाती है। मैं हमेशा कहता हूँ, यानी कुछ लोग जो है थक कर सो जाते हैं, कुछ लोग जो है सोकर थक जाते हैं। यानी तो मेरा कहना है कि हमें कष्टालु बनना है, ना कि कष्ट टालू बनना है। यानी देखो, अगर आज हमने अपने सपनों के लिए काम नहीं किया ना, तो मैं आगे जीवन भर दूसरे के सपने के पूरे करने, सपनों को पूरा करने के लिए हमें काम करना पड़ेगा। मुझे लगता है ये कुछ चीजें होना जरूरी है।
क्या बात है, यानी कि यहां पर जो इन पैनलिस्ट ने जो यहां पर अपने व्यूज रखे उसकी बदौलत यहां पर हमारे जितने भी लीडर्स है, जितने भी प्लेयर्स है, ये आने वाले समय में बेस्ट लीडर, बेस्ट प्लेयर 100% यहां पर बन सकते हैं। तो यहां पर टीम की बात हो रही है सर, टीम की क्वालिटी की बात हो रही है, बेहतर प्लेयर की बात हो रही है। तो यहां पर चलो हमने टीम भी बना ली, क्वालिटी टीम भी बना ली। तो मैं अगला क्वेश्चन यही आपसे पूछना चाहता हूं कि एक टीम में यूनिटी कैसे बनाए और उस टीम के अंदर टीम वर्क कैसे करें। जी सर।
यस सर, ये बहुत इंपॉर्टेंट है टीम को यूनिटी रखना और उसको एक अच्छा काम पे लेके जाना। दोस्तों, इसमें मैं आपको चार चीज़ बताता हूं, उसमें ध्यान देना, आपका टीम 100% यूनिटी हो जाएगी। पहली चीज़, आपका टीम को यूनिटी करने के लिए आप न्यूट्रल होना बहुत ज़रूरी है। और दूसरी चीज़, आपका टीम में आपको कोई भी फेवरेट नहीं होना चाहिए, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। क्योंकि कुछ लोग क्या करते हैं, आपके टीम में कुछ लोगों को फेवरेट बनाते हो, उसकी वजह से टीम का यूनिटी तोड़ जाती है। और तीसरी चीज़ बहुत महत्वपूर्ण है, आपका टीम में क्या होता है, यहाँ पे काम करते करते बीस हज़ार, पचास हज़ार, एक लाख आना शुरू होते ही लोग सेटिस्फैक्शन मूड में चला जाता है। तब सेटिस्फैक्शन मूड में जाते ही टीम को लगता है इसको जो आना था वो आया, वो बाद में हमारे लिए कुछ नहीं कर रहा है, बाद में यूनिटी तोड़ना वहां से शुरू होगी। इसको क्या करना है, दो चार जो फोर्थ चीज है, आपके नए नए चैलेंज आपने ही खड़ा करने पड़ेगा और उसके ऊपर टीम को मोटिवेट करना पड़ेगा। अभी देखो, कोई पार्टी जिंदगी भर नहीं जीत सकता है, पांच साल की ये जीत सकता है और अगला नया चैलेंज वो खड़ा करना पड़ेगा। कोई एक टीम हमेशा के लिए वर्ल्ड चैंपियन नहीं बनती है, सिर्फ एक साल के लिए वर्ल्ड चैंपियन बनती है और अगला साल उसके लिए तैयारी करना पड़ेगा। ऐसा ही नया चैलेंज आपका टीम में आप खड़ा करके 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 टीम को हर टाइम चैलेंज रखना है। यही चार चीज से आपका टीम का यूनिटी बनती है।
क्या बात है।
गुरु का जो बात है, अभी वर्ल्ड चैंपियन का बात बोल रहा था, तो मुझे एक बात याद आ रहा है कि ऑस्ट्रेलिया का टीम जो था नाइन्टीज़ में, वो वर्ल्ड चैंपियन था और बार बार जीत रहा था, पूरी दुनिया में सबको हरा रहा था। तो एक रिपोर्टर ने ऑस्ट्रेलिया का जो वहाँ का उस वक्त का कैप्टन थे स्टीव वॉ, उनको सवाल पूछा कि आपका राज क्या है, आप वर्ल्ड चैंपियन है, आपको कोई भी हरा नहीं पा रहा है, इसका राज क्या है? तो स्टीव वॉ ने जवाब दिया कि क्या है, सामने वाला जो टीम है ना, वो 11 खिलाड़ी के साथ खेलता है और हम लोग 12 खिलाड़ी के साथ खेलते हैं। तो रिपोर्टर को समझ में नहीं आया ऐसे कैसे, तो उसने जवाब दिया, समझाया कि हम लोग 11 खिलाड़ी क्रिकेट खेलते हैं और 12 खिलाड़ी, बारहवां खिलाड़ी हमारे साथ होता है, वो होता है हमारा यूनिटी।
क्या बात है,
तो यूनिटी अगर है तो चैंपियनशिप है।
यानी कि ऑस्ट्रेलियन टीम जो है ये वर्ल्ड चैंपियन है और इस साल भी वर्ल्ड चैंपियन भी वही बनी क्योंकि यूनिटी थी।
हाँ, इस साल भी वो वर्ल्ड चैंपियन रहा है।
जी सर।
सर अगर यूनिटी की बात करते हैं तो मेरे हिसाब से टीम के जितने भी प्लेयर्स हैं या टीम लीडर हैं, अगर वो किसी एक कॉमन गोल के साथ काम कर रहे हैं या किसी एक कॉमन गोल को लेकर काम कर रहे हैं तो यूनिटी जो है वो ऑटोमेटिकली बन जाती है। जैसे सर ने क्रिकेट का नाम लिया, क्रिकेट प्लेयर जो है वो किसी आपस में फाइट नहीं करते, वो एक कॉमन गोल के लिए काम करते हैं, इसलिए वो यूनाइटेड रहते हैं। तो मेरे हिसाब से अभी यहाँ जो इतने भी लोग हैं या हमारे टीम में पाँच दस पंद्रह बीस जितने भी लोग हैं, अगर वो एक हमें हमारा जो सपना है वो आठ उन्नीस दो सौ पचास है, इसलिए हम यूनाइटेड हैं। अगर हर उसी तरह से आपकी टीम में छोटे छोटे गोल है और सभी लोग मिलकर उस कॉमन गोल के लिए अगर काम करें तो यूनाइट जो है वो यूनिटी जो है वो ऑटोमेटिकली मेरे हिसाब से आ जाती है।
ओके।
आ, सर मैं एक बात बोलूँगा कि अगर टीम में यूनिटी लाना है तो पहली बात खुद की लीडर की जो स्ट्रांग और अनिष्ट विचारधारा होनी जरूरी है सर।
हम्म,
उसके प्रामाणिकपना जो है ना वो होना जरूरी है। और इससे क्या होता है, लोग जुड़ जाते हैं और यूनिटी क्रिएट होती है। यूनिटी कैसी होती है, दूध और पानी एक होने के बाद तुम पहचान नहीं सकते, ऐसी यूनिटी होनी चाहिए।
बरोबर,
जैसे कि अभी एक फॉर एग्जांपल मैं सेमिनार को गया हूं और सेमिनार को होने के बाद मेरा अगर सेशन हो गया तो मैं सीधा रूम में नहीं जाना चाहिए, मैं मेंटर है, मैं अभी बड़ा है, ऐसा नहीं जाना चाहिए। टीम में रहना चाहिए, लोगों के साथ डिस्कस करना चाहिए, लोगों के कंधे पर हाथ रखना चाहिए, लोगों का कुछ छोटे मोटे प्रॉब्लम है तो वो समझ के लेना चाहिए, ना कि डायरेक्शन जाना चाहिए। पहला समझ के लो, बाद में डायरेक्शन दो।
क्या बात,
हाँ, और इसमें यूनिटी क्रिएट होती है, ऐसा यूनिटी हम बरकरार रख सकते हैं सर।
ओके सर।
सर मुझे भी लगता है एक यूनाइटेड टीम, यूनिटी टीम में बनाने के लिए एक सच्चे और अच्छे लोगों को एक छत के नीचे लाना जरूरी है, जिसको हम कैबिनेट बोलते हैं।
हम्म,
और जब हम हर महीने में कैबिनेट लेते हैं तो उन्हें सभी लोगों को हमें एक दिशा में लेके जाना पड़ेगा, यानी एक इन्हीं सारे लोगों को एक दिशा में और एक मकसद के लिए काम करना होगा, जैसा मुकेश जी ने कहा।
और उनको कॉन्फिडेंस देना पड़ेगा कि आप हमारे साल साथ तीन साल रहो, तीन साल के बाद आपका करियर पक्का होगा। ये थोड़ा कॉन्फिडेंस देना पड़ेगा और यूनिटी का थोड़ा इम्पोर्टेंस उसको उनको समझाना पड़ेगा। जैसे कि देखो, अगर दो भाई अगर एक साथ है ना, पूरा गांव उनसे डरता है। या तो जैसे, जैसे पांचों उंगलियां जब एक साथ आती है ना तो मुक्का बन जाता है और मुक्के के सामने कोई टिकता नहीं है। और जैसे सभी जानते कि अगर हम एक डजन केला ले, लेने के लिए जब जाते हैं तो उसकी कीमत समझो जो है पचास सौ रुपया जो भी है, एक डजन हम केला लेते हैं और वो जो ठेले वाला होता है ना, वो ठेले वाला छुट्टे केले एक डजन के साथ फ्री में दे देता दे देता है। यानी मतलब अभी छुट्टे केले की कीमत जीरो हो गई क्योंकि वो घर से बाहर निकल गया। वैसे अंगूर लेते समय भी देखो, अगर हम एक किलो अंगूर लेते हैं तो घड़ वाला अंगूर लेते हैं और फिर वो ठेले वाला वापस क्या करता है, मुट्ठी भर अंगूर लेता है और अपने इसमें डाल देता है। मतलब जब तक वो अंगूर घड़ में था तब तक वैल्यू था, घड़ के बाहर चला गया उसकी कीमत जीरो हो गई। वैसे भी देखो, यानी मतलब जब तक आप टीम के साथ हो आपका वैल्यू अनमोल है, लेकिन जब आप टीम के साथ नहीं हो आपका वैल्यू फिर जीरो है।
जीरो है।
ये हमें थोड़ा इंपॉर्टेंस लोगों को समझाना जरूरी है। और बाद में जब यूनिटी हो जाता है तो टीम वर्क हो जाता है।
हम्म,
देखो, अपने एक आदमी में सारे गुण नहीं होते, यानी इसलिए एक आदमी एक, एक दो काम अच्छे कर सकता है, लेकिन टीम में कुछ लोग जो है बहुत सारे काम कर सकते हैं। कोई सेमिनार अच्छा ले सकता है, कोई ट्रेनिंग अच्छा ले सकता है, कोई मोटिवेशन अच्छा ले सकता है। तो अगर ये टीम वर्क में काम हो जाता है तो टीम बहुत अच्छा चलता है। खाली उसके बाद जो हमें ये देखना जरूरी है, हमें खुद को नहीं जिताना है, हमें टीम को जिताने के लिए काम करता करना है, यूनाइटेडली हमें काम करना है।
क्या बात।
अ, सर आपने सवाल पूछा कि टीम में यूनिटी कैसे रखें।
हम्म
एक्चुअली एक इंसान दूसरे इनका इंसान के जैसा बिल्कुल नहीं होता है, सबके अपने अपनी एक प्रवृत्ति होती है।
हम्म
तो ये अलग अलग टाइप के जो लोग हैं उनको अगर यूनाइटेड रखना है, यूनिटी इनमें लाना है, तो इसके लिए ये आसान काम नहीं है, लेकिन ये पॉसिबल भी है।
हम्म
इसके लिए एक प्रोसेस करना पड़ता है और इसके लिए किसी को हमको कॉपी करना पड़ेगा और कहीं दूर जाने की ज़रूरत नहीं। मैं थोड़ा एक एग्जाम्पल के साथ करूंगा। एक आध गांव रहता है, उसमें देखो आ, कुछ रहते हैं जो भजनी मंडल वाले लोग रहते हैं और कुछ रहते हैं वो गुंडे रहते हैं।
हम्म हम्म
अभी गुंडों का और भजनी मंडल वालों का यूनिटी नहीं हो सकता है, करेक्ट ना?
नहीं हो सकता,
लेकिन फिर भी हमारे पास तो सब अलग अलग लोग आने वाले, तो इनका यूनिटी कैसे बनाए?
हाँ,
तो मैंने बोला कि बाहर की तरफ हमको देखने की जरूरत नहीं, आप Netsurf को ऑब्जर्व करो।
हम्म
देखो Netsurf में कितने लोग आए, ये भी तो लोग आए सब अलग अलग, अभी आपको एक सवाल का अलग अलग जवाब दे रहे हैं, मतलब ये सब अलग अलग लोगों में यूनिटी Netsurf ने कैसे बनाया, तो उसका एक प्रोसेस है, वही हमको फॉलो करना चाहिए।
हाँ बरोबर,
पहला चीज, जितना भी लोग हमारे टीम में है वो सबको हमको अपग्रेड नॉलेज देना चाहिए। देखो Netsurf अपने सभी लोगों को अपग्रेड नॉलेज देता है। अपग्रेड नॉलेज के बाद दूसरा जो होता है ना, वो होता है कल्चर, जिसको हम बोलते हैं संस्कार। Netsurf के कुछ संस्कार है, गलत काम नहीं करेंगे, शॉर्ट टर्म नहीं करेंगे, लंबे विजन के साथ काम करेंगे। अभी यह संस्कार सभी लोगों के ऊपर होना जरूरी है जो Netsurf करता है। और तीसरी चीज ये है, बहुत अच्छा अपग्रेड नॉलेज है या अच्छे संस्कार भी है, लेकिन किसी गलत संगत में अगर चला जाता है तो ये दोनों चीज़ों का कार्यक्रम खत्म होता है। तो अपने लोग गलत लोगों की संगत में नहीं जा रहे, ये भी देखना जरूरी है। अभी आप थोड़ा इमेजिन कीजिए, भिन्न भिन्न प्रवृत्ति के लोग हैं, लेकिन उनको सभी को अपग्रेड नॉलेज मिल रहा है, सभी के ऊपर एक ही तरीके से अच्छे संस्कार हो रहे हैं और सभी लोग अच्छे लोगों की संगत में है, तो ऑटोमेटिक ये सभी लोगों का यूनिटी बनता है और फिर ये यूनिटी वाला टीम वो लीडर का आइडेंटिटी क्रिएट करता है।
क्या बात है, क्या बात है। यानी कि यूनिटी का दूसरा नाम है Netsurf Network.
यस।
ये यहां पर सबसे बड़ा एग्जाम्पल यूनिटी का आपने यहां पर बताया। और ये जो सभी Fastrack अचीवर है, ये ऑल ओवर इंडिया से, अलग-अलग रीजन से, अलग-अलग जोन से, अलग-अलग स्टेट से, अलग-अलग गांव से एक ही जगह पर एक साथ यूनाइट होके यहां पर ट्रेनिंग ले रहे हैं। ये भी एक यूनिटी का एक सबसे बड़ा एग्जाम्पल यहां पर है। तो सर यहां पर यूनिटी की भी बात हो रही है, लेकिन मैं कुछ टीम प्लेयर्स की भी फिर से यहां पर मैं बात करना चाहूंगा कि यहां पर हमारे बहुत सारे ऐसे हमारे अचीवर्स है या फिर हमारे बहुत सारे ऐसे लीडर हैं जो कि वन मैन आर्मी की तरह काम करना पसंद करते हैं, यानी कि मैं सब कुछ कर सकता हूं, लेकिन कुछ ऐसे लीडर या डायरेक्ट सेलर होते हैं कि जो टीम के साथ काम करना ज्यादा प्रेफर करते हैं, पसंद करते हैं। तो इन दोनों में सबसे फास्ट ग्रोथ जो है ये किसकी हो सकती है सर?
आ, सर मैं इसके ऊपर बात करना चाहूँगा। देखिए, छोटा से छोटा काम हो या बड़ा से बड़ा काम हो, उसे अगर सॉफ्टली और सक्सेसफुली अगर कंप्लीट करना है तो मेरे हिसाब से मुझे लगता है कि टीम का होना बहुत ज़रूरी है। क्योंकि एक बार सक्सेसफुल बनना अलग बात है, वो कुछ भी जुगाड़ करके कुछ भी करके एक बार सक्सेसफुल बन सकता है, लेकिन सक्सेसफुल बनने के बाद सक्सेसफुल बने रहना ये बहुत इंपॉर्टेंट बात होती है। मतलब कभी-कभी कुछ लोग हैं खुद के खुद के बलबूते पे थोड़ा सा लड़के, जैसे आपने शब्द इस्तेमाल किया वन मैन आर्मी, वो सक्सेसफुल बनते हैं, लेकिन एक्चुअली हमेशा के लिए बने रहने के लिए टीम का होना जरूरी है। लेकिन यहाँ पे एक बात मैं और भी बोलना चाहूँगा थोड़ा अलग एंगल से कि देखिए, एक आधा लीडर है, उसकी टीम भी है, और वो टीम के माध्यम से अच्छे तरीके से डेवलपमेंट कर रहा है, आगे जा रहा है, लेकिन किसी कारणवश हो सकता है, ये इंडस्ट्री है Direct Selling इंडस्ट्री, इसमें शायद हो सकता है कि किसी कारणवश अचानक उसकी टीम, अ, उसके साथ नहीं है या कुछ प्रॉब्लम आया, जो भी कुछ है, तो ऐसे सिचुएशन में अगर टीम उसके साथ नहीं है लेकिन उस बंदे में दम है, उस बंदे में वन मैन आर्मी जैसी क्वालिटी अगर है, तो वो फिर से नई टीम खड़ी कर सकता है और उसको ऊंचाई तक लेकर जा सकता है।
क्या बात है, मतलब आपका, हाँ।
तो मुझे ऐसा लगता है कि वन मैन आर्मी का गुण भी होना चाहिए, लेकिन साथ में अगर टीम भी है तो उसके जैसा योग तो दूसरा कोई हो ही नहीं सकता। करियर एक्चुअली वही से बहुत जबरदस्त तरीके से बनेगा, ऐसा मुझे लगता
जी।
आ, सर मैं यहाँ पर कुछ बोलना चाहूँगा। एक्चुअली ये Direct Selling इंडस्ट्री है और Direct Selling इंडस्ट्री में आपके पास टीम नहीं है, मतलब आप यहाँ पर क्या कर रहे हैं? तो आपके पास Direct Selling इंडस्ट्री में तो टीम होना ही चाहिए, लेकिन आपका वो टीम कंटिन्यू तभी टिकेगा जब उस टीम के साथ आप वन मैन आर्मी जैसा सर्विस देंगे। नहीं तो बहुत लोगों का टीम होता है और टीम खत्म भी हो जाता है। मैं मेरा एक एग्जाम्पल देना चाहूंगा। जब मैंने Netsurf में शुरुआत किया था, स्टार्टिंग में मैंने एक साल के अंदर सत्रह पॉकेट में मैंने काम चालू किया था, लेकिन वो सत्रह पॉकेट को मैंने कभी भी नहीं छोड़ा। मैं लगातार कंटिन्यू उसके साथ काम करते गया और हर पॉकेट में एक वन मैन आर्मी बनाने के लिए मैंने कोशिश किया और वो सत्रह पॉकेट में मैंने एक एक करके वन मैन आर्मी बनाया, जिसके वजह से आज इतना साल हो गया, फिर भी ऐसा एक भी पॉकेट मेरा नहीं है वो सत्रह पॉकेट से जहां से आज भी मेरा बिजनेस नहीं आता है। हर पॉकेट से मेरा कंटिन्यू बिजनेस आता है। और इसमें मैं सर एक लाइव एग्जांपल देना चाहूंगा। Netsurf में क्या लीडर नहीं है जिसके पास टीम नहीं है? Netsurf में बहुत लीडर है सर जिसके पास बहुत भारी भारी टीम है, लेकिन आज वो यहां पर नहीं है। आज यहां पर कौन है जिनके पास टीम है, लेकिन उस टीम के साथ ना तूफान देखा ना बारिश देखा, लगातार कंटिन्यू काम किया वन मैन आर्मी जैसा। ऐसा बारह सौ लीडर आज हमारे यहाँ पर है। मतलब आपको टीम के साथ वन मैन आर्मी होके काम करना ही चाहिए।
क्या बात है, ओके सर,
सर मुझे लगता है, अ, नेटवर्किंग ये जो है ये अकेले का काम है ही नहीं।
हम्म,
अगर हम ऐसा सोचते हैं कि मैं बहुत भारी हूँ, मैं ऐसा हूँ, मैं ऐसा, मैं वैसा हूँ, मैं ये कर सकता हूँ, मैं वो कर सकता हूँ, मैं सुपरमैन हूँ, मैं स्पाइडरमैन हूँ, अगर हम ऐसा सोचते हैं तो मेरे अंदाज से हम खुद से धोखा कर रहे हैं। यानी देखो, हम करियर नाम की अगर, अ, लड़ाई हमें जीतनी है तो उसके लिए हमारे पास एक सेना का होना बहुत ज़रूरी है और वो सेना भी ट्रेंड होना ज़रूरी है। ये नहीं कि ऐसी ब-, खाली बंदूक पकड़ के खड़े हैं, चलाने वाले लोग जरूर होना चाहिए। और दूसरा जो है, जैसे कि, अ, यानी इंडिविजुअल के बाद अगर हम बोलते हैं टीम, यानी कोई बंदा हो सकता है वन मैन आर्मी, लेकिन
टीम, क्वालिटी टीम या टीम नहीं है तो फिर वो, वो
हाँ उसके पास टीम नहीं है तो उसके नीचे जो है सीनियर ने काम करना जरूरी है, उसके नीचे एक अच्छे लोगों को ढूंढ के तैयार करना बहुत जरूरी है।
क्रिएट करना जरूर।
क्योंकि होता क्या है, जीवन में ऐसा कभी एक समय आ सकता है कि हम काम नहीं कर पाएंगे।
हम्म हम्म
अगर टीम पूरी अपने आप पे निर्भर है तो उस टाइम प्रॉब्लम हो सकता है।
आ सकता है।
यहाँ मैं रफीक शेख का एग्जाम्पल देना चाहूँगा। सोचो रफीक शेख अगर वन मैन आर्मी होते थे, अगर उन्होंने टीम नहीं बनाई होती थी, आज उनको जा, जाकर आठ साल हो चुके हैं, फिर भी उनको हर साइकिल कैप लगती है।
हम्म हम्म क्या बात, टीम की बदौलत है,
ये सिर्फ टीम की वजह से। और मुझे लगता है हमें वारिस बनाना बहुत जरूरी है, क्योंकि देखो अगर जानवर भी इस दुनिया को छोड़ने से पहले अपना वारिस छोड़ के अगर जाता है, हम तो इंसान हैं, इसलिए हमें टीम बनाना जरूरी है।
टीम तो बहुत जरूरी है।
सर इसके लिए मैं मेरा एग्जाम्पल दूंगा।
तो यहां पर जी सर,
अ, मैं Netsurf में मेरा ज्वाइनिंग है 2003 में, 2003 में, जस्ट मैं ट्वेल्थ पास किया था और कॉलेज जस्ट मैं ज्वाइन किया था, सीनियर जूनियर कॉलेज। अभी एक दोस्त ने नेटवर्क के बारे में बताया, Netsurf के बारे में बताया, मैं काम स्टार्ट किया। एक जोश था, मतलब मुझे, अ, मुझे लग रहा था कि मैं जो कर रहा हूँ मतलब मैं हंड्रेड परसेंट कर सकता हूँ, पढ़ा लिखा हूँ। तो मैं काम करते गया, काम करते गया और हर साइकिल में लाख डेढ़ लाख का टर्नओवर मैं लेके आता था। मैं पीछे मुड़ के देखा नहीं, ऐसा करते गया करते गया, बहुत साल निकल गए। मुझे लगा मैं सक्सेस हूँ, लेकिन मैं बाद में देख रहा था कि मैंने तो सपना देखा हर पंद्रह दिन का आठ लाख, महीने का सिक्सटीन लाख, लेकिन मैं क्या कर रहा हूँ, तो मैं अकेला काम कर रहा हूँ। मु-, मुझे इतना समझ में आया कि अगर मैं पंद्रह दिन का एक आठ लाख रुपए का टर्नओवर लेके आ रहा हूँ और मुझे अगर कैप करना है तो मुझे अगर मेरे जैसे सौ लोग तैयार करना पड़ेगा, तभी जाके मुझे करोड़ का टर्नओवर आएगा और मेरा कैप लेगा। मुझे ये सीक्रेट मुझे मिल गया। अभी जो सात आठ साल, मतलब देखा जाए तो दो हज़ार तीन से दो हज़ार तेरह तक मैं यही करते रहा, मेरा सिर्फ अचीवमेंट हुआ। जैसे आपका Fastrack में आप आ रहे वैसा हर Fastrack में जाता था, लेकिन मैं शुरुआत प्रोग्राम में जाता था, लेकिन अचीवर में अकेला था। लेकिन मैंने जो गलती की तो उसको सुधार दिया। दो हज़ार चौदह पंद्रह में मैंने ठान लिया कि मैं ये इंप्लीमेंट करूंगा, सिर्फ और सिर्फ मेरे जैसे लोग क्रिएट करूंगा। देखिए दो हज़ार चौदह पंद्रह में जब फाइनेंशियल ईयर स्टार्ट हुआ, दो हज़ार चौदह पंद्रह का अप्रैल महीने का पहले फिफ्टीन डेज का मेरा चेक था ट्वेंटी सिक्स थाउजेंड। उस साल में मैंने मेरे जैसे सौ लोग बनाए, इसीलिए साल के बाद मार्च महीने मेरा चेक बना था आठ लाख उन्नीस हजार दो सौ पचास।
क्या बात है।
एक साल में मेरा बन गया था। मतलब जो मैं तेरह साल में नहीं कर पाया, ग्यारह साल में दो हज़ार तीन से दो हज़ार तेरह चौदह तक, तो वो मैंने एक साल में किया।
हम्म
अभी सिर्फ मेरा कैप नहीं लगा, मेरा टीम बनने के कारण मैं मेंटोर बन गया। वो दो तीन साल में मेरे टीम से चार मेंटोर बन गए, मुझे भी रिकग्निशन मिल गया, मेरे टीम को भी रिकग्निशन मिल गया। इसलिए टीम को बनाना जरूरी है।
सबसे जरूरी है।
क्या बात है, मतलब सभी पैनलिस्ट को सुनने के बाद कभी लगता है वन मैन आर्मी होना जरूरी है, कभी लगता है टीम होना जरूरी है। मैं कहूंगा, मुझे, मैं एनालाइज करता हूं, मुझे लगता है टीम और वन मैन आर्मी दोनों होना बहुत जरूरी है। इसका मतलब यही है कि काफिले उन्हीं के साथ चलते हैं जो अकेले चलने के हौसले रखते हैं। उसी के साथ सर, यहां पर आपने किरण सर, आपने रिकॉग्निशन की बात की थी, आपका रिकॉग्निशन हुआ, पहले सर्वाइवल के वांदे हो रहे थे, अभी रिकॉग्निशन हो रहा है। तो मैं यही जानना चाहता हूं, हमारे सभी Fastrack अचीवर भी जानना चाहते हैं कि हमारी टीम का सदस्यों का सही परिचय कैसे दे, यानी कि सही इंट्रोडक्शन कैसे करे और उनका रिकॉग्निशन सही तरीके से कैसे करे। सर।
आ, सर आपने एक्चुअली ये सवाल में दो सवाल पूछे कि परिचय कैसे करके दे, मतलब इंट्रोडक्शन कैसे करके दे और रिकग्निशन।
जी सर। हम्म
तो मैं थोड़ा इंट्रोडक्शन के ऊपर बात करूंगा, क्योंकि हमारा जो बिजनेस शुरुआत होता है ना, वहाँ इंट्रोडक्शन से ही होता है।
हम्म
एक कोई नया हमारा बंदा रहता है जो किसी नए गेस्ट को इंट्रोड्यूस करता है और उसके लिए कोई हमारा सीनियर रहता है जो उसका कॉल करने के लिए जाता है। अभी वहाँ पे जो पहला इंट्रोडक्शन होता है ना, वो अगर गलत हो गया तो आगे सब कुछ गलत होता है। तो नॉर्मली हमारा जो इंट्रोड्यूसर होता है ना, वो गेस्ट का और उसका जो अपलाइन है जो कॉल करने आया उसका इंट्रोडक्शन कैसे करके देता है।
हम्म
तो पहले तो उसके लिए वो गेस्ट इंपॉर्टेंट रहता है। वो गेस्ट शायद हो सकता है गांव का मुखिया हो, अच्छा नेटवर्कर हो, कोई बड़ा आदमी हो। तो ये पहचान या इंट्रोडक्शन कैसे करके देता है कि ये हमारे सीनियर है, और सीनियर को बताता है कि ये हमारे गांव के मुखिया है, इनका गांव में इतना वजन है, ये इतने ज़बरदस्त है, ये ऐसे तोप है, इनको ज़रा बताओ। तो अभी इसको क्या लगता है, ये येड़ा है दूसरे येड़े को पकड़ के लेके आया, तो ये इसका सुनता नहीं है, तो ये गलत इंट्रोडक्शन हो गया।
बरोबर।
तो मेरे हिसाब से इंट्रोडक्शन कैसे होना चाहिए, ये कितना भी तोप है इसका पूरा इंफॉर्मेशन पहले सीनियर को दो, और जब इंट्रोडक्शन देते का टाइम आएगा तो बताओ कि ये एक्स वाई जेड है, ये मेरे सीनियर है, ये यहाँ से आए, इतना ज़बरदस्त काम किया है, ये क्या बोल रहे हो वो थोड़ा सुनो।
हम्म
अभी इसको लगता है ये तो येड़ा है, कोई अच्छा पकड़ के लेके आया है, तो क्या बोल रहा है वो सुनना चाहिए।
बरोबर।
अभी वो जब सुनेगा तो समझेगा, समझेगा तो करेगा।
बरोबर।
तो ये इंट्रोडक्शन पहला इंपॉर्टेंट है मेरे हिसाब से। और दूसरा इंट्रोडक्शन जब होता है जब हमारा कोई लीडर को स्टेज पे बुलाया जाता है। अभी बहुत सारे लीडर का बैक, बैकग्राउंड जो है थोड़ा वीक रहता है, गरीब रहता है, और हमारा जो बुलाने वाला जो है ना, जैसे आप यहाँ पे हो हमको बुला रहे, वैसा कोई ना कोई हमारा लीडर रहता है, वो कैसे बुलाता है, देखो इंट्रोडक्शन कैसे देता है।
एंकर, एंकर,
मैं अभी जिनको बुलाने जा रहा हूँ वो बहुत गरीब परिवार से है, <laughs> एक टाइम में उनका खाने का वांदा था, फिर वो Netsurf में आए, फिर उनको Netsurf की वजह से आज फोर व्हीलर में घूम रहा है, आज वो इतना रुपया कमा रहा है। वो अंदर बोलता है अरे मैं गरीब था, मैं जो भी था, क्यों बता रहा है, उसका इतना खराब इंट्रोडक्शन देता है, उसका मोटिवेशन डाउन हो जाता है। मेरे हिसाब से जब लीडर को बुलाना है तो उसका बैकग्राउंड से इंपॉर्टेंट है, उसके गुण क्या है। अगर यहाँ पे मैं देखता हूँ, अभी समझो किरण यहाँ पे बैठा है, तो अगर किरण को बुलाना है तो मैं किस तरीके से बुलाऊंगा कि ये जो Direct Selling इंडस्ट्री है इसमें सबसे ज़्यादा नॉलेज अगर ये पूरी दुनिया में किसी के पास है तो हमारे ऐसे ज़बरदस्त मेंटोर किरण भोईर सर।
हम्म हम्म हम्म
और फिर अगर मैं उसको बुलाता हूँ तो इससे होता क्या है, वो अंदर से ही मोटिवेट होके आता है।
हाँ,
मतलब राइट इंट्रोडक्शन, करेक्ट इंट्रोडक्शन से आप बिजनेस बूस्ट कर सकते हो, गलत इंट्रोडक्शन नहीं होना चाहिए।
बूस्ट कर सकते हैं। क्या बात।
अ, सर मैं एक बोलना चाहूँगा कि हमारे टीम में रिकग्निशन मतलब सम्मान होना जरूरी है।
हम्म
हर एक छोटे छोटे, अब अभी देखो तुम कितना भी बोलो कि Netsurf का जो प्रोडक्ट है ना, ये Netsurf का backbone है और Biofit ये जो है ना, ये बहुत बड़ी स्ट्रेंथ है।
हम्म हम्म
अभी कैसा होता है कि हमारे विलेज में कोई किसान प्रोडक्ट लेता है, यूज करता है, बहुत अच्छा उसको रिजल्ट आता है, वो खुश रहता है। कोई दस हजार का लेता है, कोई बीस हजार का लेता है, कोई एक एक लाख तक का लोग प्रोडक्ट यूज करते हैं खुद के लिए।
बरोबर।
तो ऐसे सिचुएशन में उसमें हमारे महाराष्ट्र में ना कि शेतकरी मेळावा बोलते,
हाँ, मतलब किसान गोष्टी।
किसान गोष्ठी, ऐसा गांव-गांव में लेके वो जो किसान है ना जिन्होंने प्रोडक्ट अच्छा यूज किया है, उसको शाल श्रीफल दे के अगर उसका सत्कार करते हैं तो उसको भी मोटिवेशन लगता है।
हम्म हम्म
सर अभी तक है ना किसानों को किसी ने नहीं पूछा सर, हर एक सिस्टम आया, ऐसा जूस निकाला, फेंक के चला गया सर।
किसी ने नहीं पूछा,
सिर्फ Netsurf यही है जिसका यील्ड बढ़ाती है, जिसके सब कुछ करती है। तो वही सम्मान, यूजर का सम्मान होना जरूरी होता है।
जरूरी,
दूसरी बात, हमारे टीम में कुछ रिटेलर भी होते हैं जो दिन का दो तीन सौ रुपए कमाते हैं, अपने फैमिली को संभालते हैं, उन लोगों का भी सम्मान होना जरूरी है। क्या लगता है सर सम्मान के लिए? एक फूल और दो ताली, बस वही सम्मान उसको मोटिवेशन बढ़ाता है और वही आदमी कल जाके और सौ दो सौ का ज्यादा रिटेलिंग करता है। और तीसरा जो है ना हमारा जो इंट्रोड्यूसर, अभी कुछ लोग कैसा होता है कि लोगों को दो तीन ज्वाइनिंग करने के लिए, डिस्ट्रीब्यूटर बनाने के लिए कुछ समय लगता है, लेकिन कुछ लोगों के पास वलय बहुत अच्छा रहता है कि वो जाते हैं ऐसा दो तीन दिन में पाँच दस ज्वाइनिंग करके लाते हैं।
ज्वाइनिंग कर लेते हैं,
तो उन लोगों का भी सम्मान होना चाहिए कि सर आपने पांच ज्वाइनिंग दिया सर पांच दिन में, क्या है। तो वो भी एक उसको लगता है यार मैं जो काम कर रहा हूँ ना वही कोई तो देख रहा है ऊपर, तो उसको भी प्रेरणा मिलती है, वो भी आगे बढ़ता है।
बरोबर।
और एक है सर, आज हमें आठ लाख आता है, बारह सोलह लाख आता है, ये छोड़ दो, लेकिन जब पहला चेक आता है ना मेरा पाँच सौ का, तो बोलते ना पहला प्यार पहला प्यार होता है, तो उन लोगों का भी सम्मान होना जरूरी है, बरोबर ना।
हम्म पांच सौ का पहला प्यार होता है, क्या बात है।
जो पहला चेक है ना, हाँ, उन लोगों का सर सम्मान होना जरूरी है कि उसको लगता है यार मेरा पहला चेक आया, किसी ने तो मुझे हेलो किया, याद रहता है सर हमेशा।
और वो याद रहता है हमेशा उसको।
तो मेरा ख्याल, और इन लोगों का जो सम्मान है ना, तो उस टाइम में अगर मैं भी उधर अवेलेबल रहूंगा तो मेरे हाथ से नहीं होना चाहिए, वो सम्मान होना चाहिए हमारे एमसीएम मेंबर के हाथों हाथों से, वो सम्मान होना चाहिए Fastrack डायरेक्टर क्लब लेवल अचीवर से, और वो सम्मान होना चाहिए हमारे प्रेसिडेंट Fastrack वाले के हाथों से।
हम्म हम्म अचीवर। हम्म,
यानी इसको बोलते हैं एक तीर में दो निशान।
मतलब एक ही साथ दो दो लोगों का रिकॉग्निशन
हाँ, एक ही साथ दो दो लोगों का रिकग्निशन हम कर सकते हैं, ऐसा यही मुझे बोलना।
कर सकते हैं। क्या बात जी सर,
जैसे सत्यवान साहब ने यहाँ पे बताया, तो ऑलरेडी Netsurf के पास जो Pathfinder है ये एक रिकग्निशन सिस्टम ही है। हमें क्या करना है कि हमारे जो भी सुपर अचीवर्स है, जो भी हमारे Fastrack achievers है, क्लब Netsurf achievers है, इन लोगों का जो सम्मान है, इन लोगों का जो फेलिसिटेशन है, ये अलग-अलग प्रोग्राम के माध्यम से करना बहुत जरूरी है। अभी ऐसा करने से क्या होता है कि जिस बंदे का यहाँ पे फेलिसिटेट किया जा रहा है तो उसका एक मोटिवेशन आ जाता है। दूसरी बात क्या होती है कि उनके टीम जो है उनको वहां पे स्टेज पे जाते हुए देख रही है, तो वो उस बंदे का जो है, वो उस लीडर का उसके टीम में भी क्या हो जाता है, वहां पे महत्व बढ़ जाता है, उसके इंपॉर्टेंस बढ़ जाते हैं। और साथ ही साथ उसमें और एक बेनिफिट क्या होता है कि नीचे जो देखने वाले लोग हैं ना, कि इनमें भी एक मोटिवेशन ऐसे आ जाता है कि एक ना एक दिन मैं भी ये स्टेज पे जाके मेरा भी सम्मान होना चाहिए, ये आग उन लोगों में लग जाती है। इसीलिए रिकग्निशन सिस्टम होना बहुत जरूरी है।
क्या बात
आ, सर मैं यहाँ पर कुछ बोलना चाहूंगा। अचीवमेंट करने से तो सम्मान मिलता ही है, लेकिन Netsurf को एक खास बिजनेस बोला जाता है, क्योंकि Netsurf में ऐसा कुछ खास बात है जो मुझे लगता है ऑल वर्ल्ड का कोई भी Direct Selling कंपनी में नहीं है और ऐसा रिकॉग्निशन कहां पर भी नहीं मिलता है। जैसे Netsurf जो काम करता है ऑल इंडिया में रीजन वाइज काम करता है। कंपनी का ऑल इंडिया में 25 रीजन है और उस 25 रीजन में हर रीजन में काम करने वाला बहुत लीडर है हमारा, जो बहुत अच्छा पे आउट भी लेता है। लेकिन एक रीजन में कुछ ही लीडर होता है जो उसका एमसीएम मेंबर बन पाता है, और जो एमसीएम मेंबर बनता है वो कंपनी का एनुअल इवेंट में स्टेज में जाता है और हर महीना कंपनी का प्लानिंग को लेके, टीम पूरा रीजन का प्लानिंग को लेके एक अच्छा सा होटल में कंपनी के साथ बैठ के प्लानिंग करता है। और ऐसे ही हर रीजन में एक ओसीएम होता है। मतलब आज इस कंपनी में कमाने वाला बहुत लीडर है, करोड़पति बताओ तो 100 से ज्यादा करोड़पति है, लेकिन ओसीएम कितना है? ओनली फॉर 25 ओसीएम है। मतलब यहाँ पर करोड़पति बनने के बाद भी आपके अंदर कुछ तो खास बात है और उसको बाहर निकाल के लेके आना जरूरी है। आप लेके आते हो तो आप आपका रीजन का ओसीएम भी बन सकते हो। और ऐसा ही और एक बात बताना चाहूंगा, Netsurf में देखेंगे तो लास्ट 4-5 साल के अंदर Netsurf में नया 12 मेंटोर आ चुका है। मतलब यहां पर जो मुझे 1200 लोग देख रहा है, ये 1200 लोगों के अंदर भी बहुत सारा खास बात है और आपका अंदर जो खास बात है उसको आप Netsurf में बाहर निकाल के लेके आते हो तो आगे आने वाले 2-3 साल में Netsurf में 100 मेंटर होने में टाइम नहीं लगेगा, ये मैं बोल सकता हूं।
मतलब देबू सर आप कह रहे हैं कि हमारे सामने प्रोबेबल मेंटोर यहां पर बैठे हुए हैं। जी सर,
यस सर, मैं कुछ बोलना चाहता हूं सर।
हमारा जो इस बिजनेस में इंट्रोडक्शन और रिकॉग्नाइजेशन बहुत कुछ काम के लिए आता है। इंट्रोडक्शन क्यों करना चाहिए? जो ये हमारे साथ जो लोग जुड़ते हैं ना, वो हमारे से एज में कम रहता है या ज़्यादा रहता है, स्टेटस में हमारे से थोड़ा कम रहता है, हमारे से ज़्यादा रहता है। ये सभी लोगों को इंट्रोड्यूस करते वक्त हमारे शब्द के ऊपर ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है। कुछ लोग बहुत गड़बड़ करते हैं, या क्या करते हैं, मेरे नीचे पीछे आगे बैगे, वो बोलना ही नहीं है कि उसके जो बहुत हर्ट लगती है, किसी को हर्ट नहीं करना चाहिए। और रिकॉग्नाइजेशन ये बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है, क्योंकि सब कुछ हम पैसे से नहीं कर सकते हैं, कुछ रिकॉग्नाइजेशन के से भी हम बहुत कुछ कर सकते हैं। Step by step by step by हमको यहाँ पे उसको आगे लेके जाना है तो रिकॉग्नाइजेशन करना बहुत इंपॉर्टेंट है। अभी कुछ लोग बोला यहाँ पे फेलिटेट करना है, वो तो कुछ रिकॉग्नाइजेशन ही है। मैं कुछ और अलग से बोलता हूँ, जो आदमी अच्छा काम करते हैं ना, उसको उसी का टीम के आगे उसका बारे में कुछ आप छोटे मोटे मीटिंग में उसके बारे में बोलो ना, वो जिंदगी भर याद रखेगा, अरे मेरे टीम के आगे मेरे ऊपर ये बोल रहा है करके। ये रिकॉग्नाइजेशन किस बहुत चीज आता है, मैं इसलिए एक एग्जांपल यहाँ पे उदाहरण लेता हूं। दो फ्रेंड्स थे, वो रोड में सिगरेट पीता रहता है, उस दोनों को उसका दोनों बाप ने देख लेते हैं।
हम्म,
बाद में एक बाप ने क्या करता है, सबका आगे एक को बुला के थप्पड़ मार लेता है, तू क्यों सिगरेट पी रहे थे। बाद में वो लड़का ना सिगरेट पीना बंद करता है, वो ज़्यादा करता है, क्योंकि उसका सीक्रेट सबके आगे खुल चुका है, मैं क्यों बंद करूं, आज के बाद मैं सिगरेट ज़बरदस्त पीऊंगा। और, और पिता ने एक काम करता है, सबका आगे और दूसरे जो बच्चा है उसको बुलाता है और सबके आगे बोलता है, देख ये मेरा बच्चा है, ये कभी भी ज़िंदगी में बैड वर्क नहीं किया है, ये गंदी काम नहीं करेगा, ये ऐसा मेरा बच्चा होना मेरा भगवान की दया है, ऐसा करके बोलता है। वो बाद में वो बच्चे को समझ में आता है, मेरा बाप ने मेरे ऊपर इतना बिलीव रखा है, वो बाद में ज़िंदगी में कभी भी बैड काम नहीं करेगा। ऐसा ही रिकॉग्नाइजेशन, ऐसा ही रिकॉग्नाइजेशन आपको कुछ अलग जो बिना नहीं काम कर रहे ना, उसको भी काम में लग जाता है।
ओके, मतलब यहां पर सभी पैनलिस्ट ने रिकॉग्निशन कैसे करना चाहिए, इंट्रोडक्शन कैसे करना चाहिए, यहां पर आज हमें बहुत सारे व्यूज उन्होंने यहां पर अपने अपने रखे हैं। तो यहां पर सभी Fastrack अचीवर जब फील्ड पे जाएंगे, सभी लीडर जब फील्ड पे जाएंगे तो 100% अपने टीम के सभी सदस्यों का अच्छा रिकॉग्निशन करेंगे, अच्छा सम्मान करेंगे, अच्छा परिचय, इंट्रोडक्शन 100% करेंगे। उसी के साथ मैं आगे बढ़ता हूं, कुछ रोक ठोक वाला सवाल की मैं बात कर रहा था, ट्रांसपेरेंट सवाल की मैं बात कर रहा था, उसी सवाल को मैं लेके आया हूं, क्योंकि यह समस्या हमारे डायरेक्ट सेलर के साथ कई बार होती है कि इनके टीम में या फिर हमारे बहुत सारे लीडर्स की टीम में एक आध टीम लीडर जो है वो काम करना बंद कर देता है, फिर लेकिन उसकी जो टीम होती है या फिर उसकी डाउनलाइन जो होती है वो काम करते रहती है। तो ये जो परिस्थिति निर्माण होती है, तो इस परिस्थिति का निराकरण कैसे करना चाहिए, मैं आपसे जानना चाहता हूं।
सर इसका मैं ही स्टार्टिंग करता हूं, क्योंकि इस जो ज-, आपने सवाल पूछा है इसका प्रॉब्लम मेरे टीम में बहुत कम है।
क्यों ऐसा है मैं आपको बोलता हूं, जो काम क्यों नहीं कर रहे, यहाँ पे लोग क्या करते हैं जल्दबाजी में प्रेजेंटेशन देने के टाइम में, ये बहुत इजी है, आसान है, सिर्फ दो तीन लोगों को लॉगिन कर बस हो जाता है, सब कुछ देखने के लिए मैं हूं ना, ऐसा बोल के छोड़ देता है। वो वही काम करता है, बाद में मैं किया ना, आगे तू बोला था मैं उतना ही किया हूं, आगे कुछ करने वाला ही नहीं हूं। जब आप प्रेजेंटेशन देते वक्त ही इसका सीरियसनेस इसको समझाते हो, ये जनरेशन वाइज चलने वाला है, आप जो आपका काम कर रहे हैं उससे भी बढ़िया यहाँ होने वाला है, इसलिए आपका कमिटमेंट हमेशा हमको चाहिए, ऐसा आप बताते तो ये प्रॉब्लम आता ही नहीं है।
अम, अ, इस, इनके बारे में बोलूँगा सर, कैसा होता है कि, अ, एक लीडर को डेवलप करने के लिए बहुत पापड़ बेलना पड़ता है।
हम्म
मतलब ऐसा नहीं कि आया वो सब कुछ किया, ऐसा नहीं होता।
हम्म
हाँ, तो उसको बहुत, आ, डेवलप करना पड़ता है। मैं आपको एक एग्जांपल दूंगा। अ, जो फाइटर जेट होता है ना, फाइटर जेट में अगर कुछ बिगाड़ आता है ना, तो पायलट को नीचे से इंस्ट्रक्शन दिया जाता है कि तुम वो छोड़ दो, हाँ, और वो हमेशा बचाने की कोशिश करता है, लेकिन वो उसको छोड़ना ही पड़ता है बाद में।
हाँ, ओके, इजेक्ट हो जाओ, क्योंकि नीचे से इंस्ट्रक्शन आ रहा है।
हाँ, तो वो फाइटर जेट का जो वैल्यू है ना करोड़ों में, लेकिन उसको पायलट इंपॉर्टेंट है।
हम्म ओके
हाँ, ऐसा हमारे टीम में भी ये जो आदमी है ना, यहाँ तक लाने के लिए बहुत हमने उसको ये किया है, तो हर टाइम में उसका जो भी इनएक्टिव है उसको एक्टिव कैसा करे, इसके ऊपर ज्यादा ध्यान देना चाहिए सर। हाँ, नहीं तो ऐसा बोलेंगे ना, ये भी जा गया वो भी गया, बाद में अकेला रह गया, ऐसा नहीं होना चाहिए।
ओके, वो भी जाएगा। <laughs>
तो हर एक आदमी को जो भी नाराज लोग हैं उसकी नाराजगी क्यों है, क्या है, वो अगर समझ के हम लाते तो उसको एक्टिव बना सकते हैं।
ओके सर,
सर, सत्यवान सर ने सही कहा, यानी अगर सीनियर काम नहीं कर रहा है इसका मतलब ये है कि वो पहले काम करता था, यानी फिर अभी क्यों नहीं कर रहा है, यानी उसके रूट तक जाना जरूरी है।
हम्म हम्म हम्म
जैसे समय की उसको प्रॉब्लम है क्या, फैमिली प्रॉब्लम है क्या, या ईगो या उसका बैड पैच चल रहा है क्या, यानी वहाँ पे हमें फोकस करना जरूरी है।
बैड
अगर उसमें क्वालिटी कम है तो उसको ट्रेनिंग दे दो, फैमिली प्रॉब्लम है तो फैमिली के साथ बैठो, अगर सॉल्व करने की कोशिश करो, बैड पैच चल रहा है तो उसको समझाओ। बड़े-बड़े प्लेयर के बैड पैच चलते हैं, हम भी, अ, इंसान है, हमारा भी हो सकता है। इस दरमियान जो है ना, मुझे लगता है उस बंदे को हमें थोड़ा कॉन्फिडेंस देना है, सुधरने का मौका देना है, बदलने का मौका देना है, समय देना जरूरी है। और उस दरमियान उसके कम्युनिकेशन में रहो, उसको सपोर्ट करो और उसकी सोच बदलने की कोशिश करो। उसको करियर समझाओ कि अभी तुम्हारा करियर बहुत नज़दीक है, तुम ऐसा करोगे तो प्रॉब्लम हो जाएगा। और मुझे लगता है कि इसमें से अस्सी टक्का लोग बदल जाते हैं, फिर भी कुछ लोग रहते ट्वेंटी परसेंट जो बदलते नहीं।
हम्म
मुझे तो लगता है उनको छोड़ दो, भगवान भरोसे।
भरोसा।
यानी और यानी कहने का मतलब ये है, और जो डाउनलाइन अच्छा काम कर रहा है उसको हाथ में ले लो और आगे ब-, बढ़ना जरूरी है।
जरूरी है जी।
आ, सर मैं यहाँ पर कुछ बोलना चाहूँगा। देखिए Direct Selling इंडस्ट्री में एक, एक कॉमन बात है, मुझे नहीं लगता है जो ऐसा कोई भी यहाँ पर होगा जो जिसके टीम में ऐसा नहीं होता है।
हाँ। हाँ,
हर किसी के टीम में ऐसा होता है, लेकिन सच में आप एक ग्रेट लीडर है तो आप जितना भी बड़ा लेवल आप अचीवमेंट किए होंगे उसके बाद भी आपको ग्राउंड वर्क कभी भी भूलना नहीं चाहिए। आप आपका नीचे का ग्राउंड वर्क के साथ आप अटैचमेंट रखेंगे, कम्युनिकेशन को स्ट्रांग रखेंगे, नीचे का लीडर्स को भी आप उसका वैल्यू उसको आप देंगे, तो कभी मिडिल का लीडर काम छोड़ के जाए, काम करता है कि नहीं करता है, ना आपको फर्क पड़ेगा ना नीचे वाला लोग को फर्क पड़ेगा, और आपका बिजनेस कभी भी डाउन नहीं होगा और अच्छा लेवल में ग्रोथ के साथ आप आगे जा सकते हैं।
क्या बात है जी सर।
सर इसमें मुझे कुछ कहना है। देखो सर, आपने एक पहले मुझे सवाल किया था तो उसका जवाब मैंने ये दिया था कि Network Marketing ये बिजनेस लोगों का बिजनेस है, तो इसलिए हर व्यक्ति महत्वपूर्ण है।
हम्म
मुझे लगता है कि ये जो इनएक्टिव आदमी है, है ना, कि वो अभी इनएक्टिव है ना, लेकिन पहले तो उसने काम किया है एक्टिवली, पहले वो एक्टिव था, अभी वो है।
हम्म हम्म पहले एक्टिव था वो,
तो जैसे थोड़ा साहब ने कहा उसके ऊपर विचार होना चाहिए, लेकिन मुझे क्या चाहिए, मुझे क्या कहना है कि यहाँ पे बैठा हुआ हर एक व्यक्ति के नीचे ऐसी सिचुएशन आएगी क्या?
आएगी।
हंड्रेड परसेंट आएगी। तो उसके लिए हमें खुद को तैयार होना है कि भाई हमें उसका एक मेंटरिंग करना चाहिए, वो आदमी को छोड़ना नहीं हमें बिल्कुल भी, अंत तक प्रयत्न करना है।
हम्म
और मुझे लगता है कि यह प्रयत्न कैसा होना चाहिए मालूम है? देखो सबको नारद मुनि मालूम है, नारद मुनि नारायण नारायण करके आते थे, है ना।
माइथोलॉजी में मतलब हाँ हम्म
देखो कि उन्होंने, उनको एक आदमी मिला, बहुत नटखट था, बहुत खतरनाक था, और उसका नाम क्या था? उसका नाम था वाल्या लुटारू। मालूम है क्या वाल्या लुटारू?
हम्म
वाल्या लुटारू ये लुटता था लोगों को, ये, ये कहानी मालूम है आपको। लेकिन देखो कि नारद मुनि ने उसके ऊपर इस प्रकार का मेंटरिंग किया कि जिसने वो लुटारूपन छोड़ा, सब कुछ छोड़ा, और वो वाल्या का वाल्मी-, वाल्मीकि ऋषि बना और उसने रामायण लिखा।
क्या बात,
मतलब एक लुटारू आदमी में इसमें चे-, इतना चेंज हो सकता है, तो यार वो अपना आदमी है जिसके उसके खुद के सपनों के लिए आया है, वो कन्विंस हो सकता है कि नहीं हो सकता है?
हंड्रेड परसेंट
मुझे लगता है कि हर एक में हमारे लीडर्स ने ये क्वालिटी अपने में लानी चाहिए कि हम लोग लोगों को अच्छा कन्विंस कर सके। आजकल ये बहुत कम हो चुका है, मुझे लगता है वापस इसके ऊपर हमें काम करना पड़ेगा।
क्या बात है। मतलब एक बहुत जबरदस्त एग्जाम्पल के माध्यम से यहाँ पर बेंडकर साहब ने हमें क्लियर किया। मैंने उनके बारे में पहले ही बताया कि वो माइथोलॉजी का विचार लेके हमें बहुत सारे हमारे विचारों में परिवर्तन करते हैं। तो यानी कि यहाँ पर मैंने जो सवाल पूछा था कि ये इनएक्टिव लीडर का, यानी कि यहाँ पर आपकी टीम में भी ऐसे अगर कोई प्रॉब्लम आ रहे हैं तो इन लोगों ने जो यहाँ पर व्यूज रखे उसके माध्यम से ये जो परेशानी है उसका सॉल्यूशन आप हंड्रेड परसेंट ढूंढ सकते हो। उसी को मैं आगे बढ़ते हुए उसी को मैं आगे बढ़ते हुए मैं थोड़ा सा और अलग टाइप का क्वेश्चन पूछना चाहूंगा। कभी-कभी हमारे ये जो Fastrack अचीवर या लीडर्स जो है, जब ये फील्ड पे काम करते हैं सर, तो उस वक्त होता क्या है कि उनके पास एक आध दूसरे टीम का बंदा आ जाता है, यानी कि दूसरा लीडर आ जाता है, या फिर उनका दूसरा किसी के पास चले जाता है, दूसरी टीम में ज्वाइन हो जाता है, जिसे हमारी भाषा में उसे स्नैचिंग कहते हैं, है ना। तो ये जो परेशानी होती है, इस परेशानियों का जो है, इस परेशानियों को कैसे संभालना चाहिए? जी सर।
सर मुझे लगता है हमें सिर्फ पैसा नहीं कमाना है, हमें इंसान भी बनना है, अपने अंदर की इंसानियत को भी जगाना है, हमें मानव बनना है, दाव-, दानव नहीं बनना है। हम, हमें अपने टीम में राम राज्य स्थापित करना जरूरी है, ना कि रावण राज। देखो, स्नैचिंग करने वालों को मैं एक सलाह देना चाहूंगा। जैसे देखो, अपने थाली में क्या है ये देखना जरूरी है, दूसरे के थाली में क्या है ये देखने की जरूरत नहीं है। देखो, बहुत बार होता ये है, कुछ लोगों के ये आदत रहती है, उनको रीजन में क्या चल रहा है पता है, किसके डाउनलाइन में क्या चल रहा है ये पता है, लेकिन इसके नीचे क्या चल रहा है इसको कुछ पता ही नहीं होता है। और फिर ये अलग-अलग लोगों के दिमाग घुमाता है, उसको अपनी तरफ खींचने की कोशिश करता है। मैं तो बोलता हूं ये चोरी है,
हम्म,
और इतिहास गवाह है, चोरों का कभी इतिहास नहीं बना, लेकिन वो खुद इतिहास बन गए।
सही है सर।
और इतिहास के पन्ने थोड़े पलट कर देखो, अ, इतिहास में आपने देखा है, यानी पढ़ा है, रावण ने सीता का हरण किया था।
और पीछे जाकर। हम्म हम्म
ने रावण ने सीता का हरण करने के बाद पूरा रामायण हुआ और सबसे बड़ा शिव भक्त बलशाली रावण मारा गया। यानी हमारे यहाँ भी कुछ लोग इसका हरण करते, उसका हरण करते, यानी डाउनलाइन में से। अरे रावण की लंका जली यार, फिर कोई तो हनुमान बन के आएगा और तुम्हारी लंका को भी जला पाए, जला देगा।
मतलब सर, मतलब इस दुनिया का सबसे बड़ा स्नैचर की ये हालत हो सकती है, तो हम तो एक साधारण से इंसान है, तो हमारी क्या हालत हो सकती है ये हमें समझ लेना चाहिए। जी सर।
यस सर, थोड़ा साहब का बात थोड़ा मैं आगे लेके जाता हूँ। ये स्नैचिंग पसंद क्यों लगती है लोगों को? वहां पे एक सेटल्ड हुआ लीडर यहाँ आया तो यहाँ पे भी बहुत टर्नओवर लगती है करके आपको लगता है, इन कभी नहीं होने वाला है। क्यों? वो वहां सक्सेस क्यों है? वो पोजीशन की वजह से, वहां का स्ट्रक्चर ऐसा है, वहां का सपोर्ट ऐसा था, वो टाइम ऐसी थी, इसीलिए वो वहां पे सक्सेस था। यहाँ आके वो सक्सेस नहीं बनेगा, वो प्योर फेलूर बनेगा। क्योंकि वो यहाँ लाने वक्त उसका साथ जो लोग आता है उसका एक्सपेक्टेशन बढ़ता है, उसके वजह सब कुछ बिगड़ जाता है। आपको क्या लगता है लीडर यहाँ पे ही डेवलप होना है, बाहर से आके वो कुछ भी नहीं कर सकते? मैं बोलता हूँ महेंद्र सिंह धोनी जी है, वो क्रिकेट में लीडर है, Netsurf में आके कुछ नहीं करेगा, क्योंकि Netsurf में लीडर होने के लिए टाइम चाहिए, एजुकेशन चाहिए। ये लीडर यहाँ पे पैदा होना बहुत जरूरी है। इसका एक एग्जाम्पल उदाहरण मैं लेता हूँ।
एक बंदे ने क्या करता है, उसका पैंट बहुत लूज रहता है, इसलिए क्या है, मेरा पैंट बहुत लूज हो रहा है, नीचे गिर रहा है, इसीलिए एक बेल्ट खरीदता है।
हम्म
वो बेल्ट को प्रॉपर ओल नहीं लगाता है, बाद में भी वो पैंट लूज होता है। वो बंदा क्या सोचते हैं, बेल्ट को ओल लगाना चाहिए था, नहीं वो उल्टा सोचा, एक काम करते हैं, मेरा पेट को ही बड़ा कर देता हूँ। ओके, उसका पेट को बड़ा करने के टाइम में वो क्या किया, चक्कर में समोसा खाया, इडली खाया, वो खाया, रात भर खाया, पेट तो बड़ा हुआ मगर वो बीमार पड़ गया। स्नैचिंग भी ऐसा है, सब बीमार का ही चीज है वो। इससे क्या होता है, प्रॉब्लम बहुत आता है। देखिए, एक मैनेजर कंपनी तरफ से हमारे रीजन में काम करता रहता है। मैनेजर को क्या होता है, उसका कोई टीम फेवरेट नहीं रहता है, वो कोई, क्योंकि Netsurf के लिए सभी लोग काम कर रहे हैं, उसको बहुत परेशानी होती है, किसका साथ लूँ किसका दूँ, वो बहुत है। इसके साथ Netsurf भी एक विचार ऊपर बहुत भरोसा रखती है कि हम एक फैमिली है, हम एक कुटुंब है। देखिए, अभी मैं और कदम सर इधर हूँ, मैं और कदम सर भाई भैया जैसे रहते हैं। कदम सर का कोई टीम का बंदे को मेरे टीम ने स्नैचिंग किया तो हमारे क्या होने वाला है, हमारा जो संबंध है वो कोलैप्स होने वाला है। ये अगली जनरेशन तक हमको लेके जाने के लिए आपका दिमाग में जो वो स्नैचिंग है वो करने वालों को और होने वालों को समझाइए, ये गलत है, गलत है, गलत।
गलत है।
अ, बहुत बार क्या होता है, जैसे एक टीम से दूसरे टीम में स्नैचिंग होता है, लेकिन बहुत बार ये होता है कि हमारे ही इंटरनल टीम में इधर का उधर जाना चाहता है या जाता है, या वो लीडर ही खुद बहुत सारा आईडी इधर का उधर करता है, तो इससे भी बहुत बड़ा प्रॉब्लम होता है। देखिए यहाँ पे काउंसलिंग बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि कभी भी स्नैचिंग ये बेनिफिट नहीं देता है। तो जो स्नैच कर रहा है उसको भी समझाना ज़रूरी है कि लाखों लोग हमारे शहर में रहते हैं, अभी 130 करोड़ का हमारा कंट्री है, बहुत लोग हैं, ये एक आदमी लेने से आपका इमेज खराब हो रहा है, ये ज़्यादा बड़ा नुकसान है। तो ये उसको भी समझाना है। और जो दूसरा है, जो दूसरी जगह जाना चाहता है, उसको भी समझाना ज़रूरी है कि आप वहाँ जाना चाहता है, ठीक है, वहाँ जाकर आप बड़ा टीम खड़ा करेंगे और वो बाद में आपके ही टीम में से कुछ लोग अगर बोलते हैं या पूरा टीम बोलता है कि हम लोग इनके साथ काम करना नहीं चाहते, हम लोग दूसरी जगह जाना चाहते हैं, तो आप क्या करोगे? मतलब उसके पास इसका जवाब नहीं है। तो काउंसलिंग ये बहुत अच्छा सॉल्यूशन है ये कंट्रोल करने के लिए।
आ, सर मैं कुछ बोलना चाहूंगा। आ, सबसे पहले आप सबको मालूम है जो Netsurf एक सॉफ्टवेयर बेस्ड कंपनी है और यहाँ पर कोई भी किसी को स्क्रैचिंग करता है तो आपको लगता है जो किसी को मालूम नहीं चला, लेकिन आपको मालूम नहीं है, टॉप टू बॉटम सबको मालूम चलता है क्योंकि आपने किसी को स्क्रैचिंग किया है तो।
हम्म
और आपका जो गेट लीडर का जो नाम है ना वो वहां पर ही खत्म हो जाता है। और मैं सच में आपको बोलना चाहता हूं, आप एक गेट लीडर है और आपको लगता है मैं स्नैचिंग करके एक अच्छा टीम लगा के मैं बहुत बड़ा टीम बना सकता हूं, मैं कैब लगा सकता हूं, तो मैं आप सबको बोलना चाहूंगा बाहर में बहुत सारा Direct Selling कंपनी है, उसका टीम को स्नैचिंग करो और Netsurf में लेके आओ, एक अच्छा गेट लीडर हो और आप करके दिखाओ।
हम्म परफेक्ट।
देखो यहाँ पे एक बात मैं बोलना चाहूँगा कि देखिए, Netsurf में इतिहास गवाह है कि आज तक जब भी कोई व्यक्ति एक टीम से दूसरे टीम में चला गया है वो कभी सक्सेसफुल नहीं हुआ है, उल्टा फेल ही हुआ है। और जब वो एक टीम से दूसरे टीम में चला जाता है ना, उसके ऊपर का ट्रस्ट लेवल भी खत्म होता है, क्योंकि लोग क्या सोचते हैं वो वहां से यहाँ आया है तो कल यहाँ से कहीं और तो गारंटेड जाएगा। जैसे हम बोलते हैं ना, सड़ा हुआ आम है, टोकरी में रखो तो बाकी सारे आम को वो क्या कर देता है, खराब कर देता है।
हम्म, खराब कर देता है।
वैसे एक निगेटिव आदमी अगर टीम में आता है तो वो पूरे टीम को निगेटिव कर देता है। तो इसलिए स्नैचिंग जो है ये अच्छा नहीं है, ऐसा मुझे लगता है।
नहीं
दूसरी इंपॉर्टेंट बात यह है कि स्नैचिंग जो है ये Netsurf में इसके पहले हुआ है क्या? तो शायद हुआ होगा, होता होगा, लेकिन अब नहीं होगा, क्योंकि अभी Netsurf ने क्या किया है, इतने सारे चेक पॉइंट्स डाल के रखे हैं कि वहां पे स्नैचिंग करना बहुत मुश्किल है।
होता।
चलो मैं आपको एग्जाम्पल बताता हूं।
हम्म
पहली बात तो है, एक मोबाइल नंबर है तो उसका अगर लॉगिन हुआ तो दूसरी जगह पे वो मोबाइल नंबर लॉगिन के लिए नहीं चलेगा।
हम्म नहीं लगा, पहला लॉक लग गया।
मतलब हाँ, पहला लॉक यहाँ पे हो गया, लोग बहुत होशियार रहते हैं उसके बावजूद भी। अभी दूसरा पॉइंट है, that is PAN number.
Hmm
PAN number एक जगह पे डाल दिया, दूसरी जगह पे पैन नंबर तो डाल ही नहीं सकते, वही डालना पड़ेगा।
हम्म बरोबर।
मैं इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि पहला पॉइंट जब बोला तो लोग बोलेंगे मोबाइल नंबर नहीं तो दूसरा डाल सकते हैं ना, तो यहाँ पे पैन नंबर तो दूसरा नहीं डाल सकते, और दूसरा डाल दिया तो ये तो पूरा क्राइम है, वो तो फिर तो कार्यक्रम ही हो जाएगा उसका।
दूसरा एक ही होता है, क्रिमिनल एक्टिविटी हो जाए,
हाँ, तीसरी इंपॉर्टेंट बात है कि जैसे अभी हमारा जो है, आ, हम जो ये करते हैं, लॉगिन करते हैं आधार कार्ड के माध्यम से, बराबर है। अभी आधार कार्ड के माध्यम से जब लॉगिन करते हैं तो वहां पे दूसरा आधार कार्ड तो हो ही नहीं सकता, ये भी इंपॉर्टेंट बात यहाँ पे। तो एक बात ध्यान में रखना है, कहीं पे भी स्नैचिंग करने की उसने कोशिश की, वो कहीं ना कहीं हंड्रेड परसेंट जो है ये यहाँ पे पकड़ा ही जाएगा।
पकड़ा ही जाने वाला।
तो दिबोदा जो बोल रहे थे, मैं उसके ऊपर <laughs> बोलना चाहूंगा कि अगर स्नैचिंग करने की इतनी ही खुजली है तो बाकी दूसरे टीम के लोगों को स्नैच करो, क्योंकि उसका मोबाइल नंबर भी अलग है, उसका आधार कार्ड नंबर भी अलग है और उसका पैन कार्ड नंबर भी अलग है, वहां करके दिखाओ तो वो आप चल कर सकते हैं।
मतलब आप सभी पैनलिस्ट का कहना एक ही है कि भाई स्नैचिंग करना है तो दूसरे Network Marketing, दूसरे डायरेक्ट सेलर जो दूसरे कंपनी में काम करते हैं उनका स्नैचिंग करो। ये आज हमको क्लियर हो गया सर।
यस।
तो अगला क्वेश्चन भी ऐसा ही ट्रिकी क्वेश्चन है, क्योंकि आप सभी लोगों के साथ हुआ है, क्योंकि आप बहुत ज्यादा एक्सपर्ट, बहुत ज्यादा अनुभवी लोग हो, तो आपके साथ ये कई बार हुआ है कि यदि कोई डायरेक्ट सेलर अपने सीनियर के साथ या अपलाइन के साथ, और इन लोगों के साथ भी कई बार होता है कि वो अगर उसके सीनियर के साथ, उसके मत के साथ अगर वो असहमत है, तो ऐसी परिस्थिति में वो अपलाइन ने या फिर उस डायरेक्ट सेलर ने क्या करना चाहिए?
मैं इसके बारे में बोलना चाहूँगा कि देखिए यहाँ पे बहुत से लीडर्स आते हैं, लेकिन हर एक का काम करने का सिस्टम, काम करने का पैटर्न ये अलग हो सकता है। तो मुझे लगता है कि अगर हमारे नीचे कोई ऐसा लीडर्स है जिस जिसका काम करने का पैटर्न अलग है, वो हमारे सिस्टम से असहमत है, तो उसको थोड़ा फ्रीडम देना चाहिए। बोलते हैं कि डेलीगेशन मतलब जिम्मेदारी देना और उसको अधिकार देना, राइट्स देना, ये एक ही कॉइन का दो बाजू है। अगर उसको आप डेलीगेट करते हैं, बिजनेस के लिए जिम्मेदारी देते हैं, तो उसको राइट भी देना चाहिए। और ऐसे में क्या होगा कि अगर आप थोड़ा फ्रीडम देते तो उसके आइडियाज़ आपको आएंगे, ब्रेनस्टॉर्मिंग होगा और नए नए आइडियाज़ आपको मिल सकते हैं। तो मुझे लगता है कि ये थोड़ा सहमति, अगर उसका असहमत है तो उसको थोड़ा फ्रीडम देना चाहिए।
फ्रीडम देना चाहिए।
यस।
आ, सर अभी देखो, अब फिर से वही टॉपिक आता है कि दो इंसान है, दोनों का सोचने का तरीका अलग है और एक कोई भी मुद्दा रहेगा तो मेरा मु-, अ, सोचने का तरीका अलग रहेगा, सामने का अलग रहेगा, तो मतभेद हो ही सकता है।
बरोबर है।
तो देखो मैं एक सिस्टम फॉलो करता हूँ, जैसे अभी यहाँ पे मेरे अपलाइन है दहीतुले साहब, कोई एक मुद्दा है जिसके ऊपर मुझे लगता है ऐसा करना चाहिए और दहीतुले साहब अगर सहमत नहीं है तो मैं उनको कन्विंस करने की कोशिश करता हूँ।
हम्म हम्म बरोबर,
अगर वो कन्विंस हो गए तो एकमत हो गया, अगर वो नहीं हो रहे तो मैं बोलता हूँ आप मुझे कन्विंस कीजिए। अगर उन्होंने मुझे कन्विंस किया तो भी एकमत हो गया, अगर वो भी नहीं हो पाया तो एक ऐसा मुद्दा है जिसके ऊपर मेरा और दहीतुले साहब का मतभेद हुआ है तो मैं वहां पे ही छोड़ दूंगा, क्योंकि वो मुद्दे के ऊपर मतभेद हुआ है, उसको कैरी करके मनभेद की तरफ नहीं लेके जाऊंगा।
फिर से एक मत हो गया। हम्म
हो सकता है कोई दूसरा मुद्दा जब आए तो मेरा और दहीतुले साहब का एकमत हो।
हम्म
तो ये 21 साल में हमने ये बहुत बार किया है, मतभेद तो हमारे साथ बहुत बार हुआ लेकिन मनभेद कभी नहीं हुआ। क्योंकि मतभेद होना ठीक बात है, मनभेद नहीं होना चाहिए।
मतलब 21 साल में कभी दहीतुले सर में और आप में कभी मतभेद, मतलब मतभेद
मतभेद बहुत हुए,
मतभेद
बहुत हुए लेकिन मनभेद नहीं हुए।
मनभेद, मनभेद कभी नहीं हुए।
जी सर, दहीतुले सर आप ही बताओ अभी आगे।
नहीं, एक्चुअली सर ने जो बात कही ना ये बिल्कुल सही है। अगर बात करें तो Netsurf का पहला डिस्ट्रीब्यूटर होने की वजह से मेरा तो कोई सीनियर ही नहीं है, सिंपल सी बात है। तो ये सवाल जो है ये फिर भी मैं थोड़ा बोलना चाहूँगा कि जब मैं Netsurf में लॉगिन हुआ था तो मेरा सीनियर ना होने की वजह से पहले ही दिन मैंने अपने आप से बता दिया था कि ये मेरा बिजनेस है, ये मेरी कंपनी है, इसे चलाने की जिम्मेदारी मुझे उठानी पड़ेगी, क्योंकि करियर मुझे बनाना है, जिंदगी में बदलाव मुझे लाना है। तो खुद से पहले ही मैंने बोल दिया था। तो यहाँ पे ऊपर कोई सीनियर आ रहा है, मदद कर रहा है, नहीं कर रहा है, वो दूर की बात है। मैं तो हमेशा बोलता हूँ आपके ऊपर सीनियर कौन है, क्या है, सपोर्ट कर रहा है, नहीं कर रहा है, ये देखने के बजाय आपके नीचे टीम में आप दिखिए, वो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट बात होती है। क्योंकि मनभेद मतभेद जो सर ने कहा, ये शायद ऊपर वाले के साथ एक बार हुआ ना तो चलेगा, लेकिन नीचे डाउनलाइन में कभी नहीं करना चाहिए, ऐसा मुझे लगता है।
हम्म जी हम्म
आ, सर मैं यहाँ पर बोलना चाहूँगा, मुझे लगता है Direct Selling इंडस्ट्री में आप आपका कुछ सपना लेके आए हो तो यहाँ पर तो मतभेद होना ही चाहिए। मुझे तो सर ऐसा लगता है, क्योंकि आपके पास जो सपना है, जो जोश है, जो जुनून है, जो आप करके दिखाना चाहते हो, शायद आप ऐसा एक किसी के साथ काम कर रहे हो जिसके अंदर वो जोश नहीं है, वो जुनून नहीं है, जिसके वजह से आप दबाव में आ जा रहे हो, आप वो खुल के काम नहीं कर पा रहे हो। तो वहां पर आप मतभेद करके आप जो करना चाहते हो वो काम को आपको प्रूफ करके दिखाना पड़ेगा। आपके अंदर वो कैपेसिटी है तो, और आपको लगता है जो नहीं मेरे अंदर ये कैपेसिटी नहीं है, तो मैं बोलूंगा आप चुप बैठो, जो आपको अपलाइन बता रहा है वो सिस्टम को फॉलो करो और उस सिस्टम में काम करके आप आगे बढ़ो।
मतलब अगर तुम सही हो तो प्रूव करके दिखाओ, नहीं है तो फिर फॉलो करो।
राइट।
जी सर।
आ, मैं मैं एक बोलूंगा सर, देखो आ, टीम और परिवार एक ही होता है। अगर परिवार में माता पिता के साथ अगर मतभेद होते हैं, क्या माता पिता को हम छोड़ देते हैं?
हम्म, नहीं नहीं,
अगर डाउनलाइन, परिवार में डाउनलाइन वाइफ होती है, मतलब हाँ, डाउनलाइन मतलब हाँ ठीक है चलो, अगर उसके साथ मतभेद होते हैं, क्या उसको छोड़ देते हैं?
हम्म <laughs> अपलाइन भी होती है, डाउनलाइन भी होती है। हाँ।
नहीं देते सर। उसमें क्या करते हैं कि परिवार में अगर कुछ मतभेद होते हैं तो एक बुजुर्ग आदमी को बुलाते हैं, कोई किसी का ससुर जो होता है, किसी का दादा जो होता है, कोई तो एक बुजुर्ग आदमी आता है और वो डिस्कस करके वो प्रॉब्लम सॉल्व कर देता है।
हम्म
उसके बाद बोलते हैं कि ये अभी बाद में दिमाग में मत लाओ, ये छोड़ दो सब अभी, और उधर ही वो प्रॉब्लम सॉल्व करते हैं।
हम्म हम्म सॉल्व करो।
उसके बाद चाय पीते हैं, पेड़ा खाते हैं। ऐसा ही टीम में होना चाहिए सर।
ओके, मतलब थर्ड पार्टी को लाना चाहिए प्रॉब्लम।
हाँ, थर्ड पार्टी यानी टीम में अगर कुछ मतभेद होता है तो हमारे इधर थर्ड अंपायर कौन है? या तो मैनेजर रहेगा या तो बड़ा अपलाइन रहेगा।
हम्म,
उनको बुला के ये जो मतभेद है वो पूरा सॉल्व करके बाद में चाय, कोई चाय पिलाते हैं, बाद में कोई बैठते हैं तो वो डिजर्व होता है, ऐसा होता है।
क्या बात। मतलब यहाँ पर पैनलिस्ट ने बहुत सारे अपने अपने व्यूज रखे हैं, तो आपके भी छोटे मोटे मतभेद हो गए, उसको भी आप सॉर्ट आउट करो, मनभेद मत करो और आगे बढ़ो। और उसी को लेके मैं आगे का सवाल पूछना चाहूंगा। ये बहुत महत्वपूर्ण सवाल है और हम सब लोगों के लिए बहुत महत्वपूर्ण सवाल है कि Netsurf कंपनी बहुत सारे प्रोजेक्ट्स, टूल्स जो है, अलग-अलग टूल्स जो है ये इंप्लीमेंट करती है, लॉन्च करती है। तो आपके पास तो बहुत बड़ी टीम हुई सर, और आपके पास बहुत सारे अलग-अलग टीम है, उनके अंदर बहुत सारे अलग-अलग डायरेक्ट सेलर्स है। तो ये जो टूल्स या फिर ये जो प्रोजेक्ट्स होते हैं, ये आपकी टीम के अंदर आप किस तरीके से इंप्लीमेंट करते हो और उसके लिए क्या कोई खास रणनीति बनानी चाहिए क्या? जी सर।
यस सर, ये मेरे लिए बहुत अच्छा रहा है सवाल, बहुत मेरा फेवरेट क्वेश्चन भी है ये। देखिए, दुनिया ने, दुनिया का सबको जो Direct Selling कंपनी है वो क्या कर रहे हैं, लोगों का इमोशन के साथ वो खेल रहा है।
लोगों का इमोशन देखिए आप उस कंपनी में क्या रहती है, कार फंड, हाउस फंड, वो क्या है, इमोशन है लोगों के लिए, कुछ टीम के लिए नहीं रहता है। Netsurf का ये खास विशेषता है वो है Pathfinder. उसको पता है जो Pathfinder देने से क्या होता है, टीम का इनकम बढ़ता है, टीम का इनकम बढ़ा तो लीडर का इनकम बढ़ने वाला ही है, ये सीधी बात है। जब जो हम सभी लोगों को ये रणनीति के बारे में आप बता रहे उसका बात मैं बोलता हूँ, सभी को Netsurf में हम Netsurf का प्रोडक्ट बोल के ही इन्वाइट करके लाते हैं। बाद में जो आदमी यहाँ पे करियर बनने के लिए सोचता है उस आदमी को हम बोलते हैं आपका और कुछ नया प्रोडक्ट है वो है Pathfinder, आज के बाद इस प्रोडक्ट के ऊपर आपको ज़्यादा काम करना पड़ेगा। तो वो पहले से ही उसको हम शिफ्ट कर देते हैं, Super Track हो या इसमें कोई कोई हमारा नेक्स्ट नेक्स्ट स्टेप है उसके ऊपर लेके जाते हैं। और अगला स्टेप जो हमारा है Fastrack. दोस्तों मैं एक बात बोलता हूँ, मैं Fastrack का बेबी हूँ, जो यही Fastrack मुझको यहाँ तक लेके आया है। ये मेरा सिक्स्थ Fastrack रनिंग है, इसीलिए सभी को ये Fastrack में रहना बहुत ज़रूरी है। आप Fastrack के ऊपर कैसे टीम को मोटिवेट करते हो, वहाँ पे ट्रेनिंग मिलती है, वहाँ पे वो, वो, वो उसका ज़रूरी है, उसके साथ और कुछ बोलना है। जो आप इनकम कमा रहे हो ना उसका इनकम का डबल कर सकते हो, इसीलिए आपको Fastrack में जाना बहुत ज़रूरी है। उसके साथ जो Fastrack छः महीना जो बंदा यहाँ पे करता है कंसिस्टेंसी में, उसको वो प्रैक्टिस लग जाता है, उसको समझाना भी बहुत इंपॉर्टेंट है। इसीलिए हम क्या करते हैं, Fastrack का जो प्रिपरेशन है वो जनवरी में नहीं करती है, जनवरी का Fastrack प्रिपरेशन तीन महीने पहले से ही हम करना चालू करते हैं। इसीलिए सभी सिटी में जो साउथ का जो पूरा है, केरला हो, आंध्र प्रदेश हो या तमिलनाडु हो, कर्नाटका हो, उस सभी सिटी में जो जो लीडर मेन मेन करियर बनाने के लिए सोच रहे, उसके लिए ये Fastrack का विशेषता को उसको पता के हम रणनीति खड़ा करती है।
क्या बात है, मतलब गुरु सर ने अपनी रणनीति यहां पर अपने सभी के सामने यहां पर ओपनली रखी है। जी सर।
आ, सर मैं बोलना चाहूंगा, गुरु सर एकदम परफेक्ट बताया है। देखिए सर, Netsurf में पहला कैप लगाने के लिए 9 साल लग गया था और Netsurf में 2016 तक भी मैं बात करूं तो 17 से 18 करोड़पति लीडर था।
हम्म,
लेकिन जैसे Netsurf में Fastrack आया, Fastrack के माध्यम से Netsurf में 1000 दिन में कैप लगाना बहुत सारा लोगों ने शुरू कर दिया और आज 80 से ज्यादा लोग Netsurf में कैप लगा चुका है, आज 100 से ज्यादा करोड़पति भी बन चुका है। मतलब ये Fastrack जो सिस्टम्स है ये सक्सेसफुल है क्या? 100% सक्सेसफुल है। लेकिन आपका रणनीति को और ज्यादा स्ट्रांग करने के लिए Netsurf और एक नया टूल्स लेके आए हैं जिसका नाम है we twenty three. और इस टूल्स के माध्यम से आप आपका, जैसे रिलायंस बोलता है ना दुनिया को कर लो मुट्ठी में, तो Netsurf बोलता है आप आपका पूरा टीम को आपके हाथों में कब्जे में आप कर सकते हैं, जिसका वेबसाइट का नाम है mentor dot Netsurf network dot com. और इसके माध्यम से कंपनी आपको ऐसा सिस्टम देता है, आप आपके टीम में 30 कैप्टन को सिलेक्शन कर सकते हो एज ए मेंटोर, 30 कैप्टन को सिलेक्शन करता है और कैप्टन उसके नीचे 10-10 प्लेयर का सिलेक्शन करता है। और ये जो प्लेयर्स और कैप्टन जो इस वेबसाइट के अंदर होता है, यहाँ पर आपका लॉगिन आईडी पासवर्ड के माध्यम से आप आपका टीम का हर चीज रात को दो बजे, सुबह दो बजे जब भी चाहिए आप चेक करके देख सकते हैं कौन Fastrack में आ रहा है, कौन सुपर बिगिनर हो रहा है, आपके नीचे कितना लोग ज्वाइनिंग किया, कितना लोग एमडीएस हुआ है, कौन सा पॉकेट में एफडीएसएम करना चाहिए, कहां पर आपको सेमिनार करना चाहिए, हर चीज आप चौबीस घंटा आपके फोन ऑन करके आप देख सकते हैं। मतलब मुझे लगता है इस टूल्स के माध्यम से अभी और एक हजार दिन नहीं, सिर्फ तीन सौ से पांच सौ दिन के अंदर Netsurf का लीडर कैप एंड करोड़पति यहां पर बनने वाला है।
क्या बात है, क्या बात है, क्या बात है। मतलब देबू सर ये कहना चाहते हैं Netsurf के टूल्स और वी ट्वेंटी थ्री उसको अगर सही तरीके से आप इसका यूज करोगे तो ये जो सक्सेस का जो टाइम पीरियड था वो बिल्कुल कम हो जाएगा। यानी कि यहां पर बैठा हुआ हर एक व्यक्ति बहुत कम समय में Netsurf में एक बहुत बड़ी ऊंचाई पे पहुंच सकता है। जी सर,
ये Pathfinder अगर इंप्लीमेंटेशन की बात करते हैं तो Netsurf के बाद ऑलरेडी एक जबरदस्त ऐसा सिस्टम है कि जहां पे हम हमारा प्लानिंग ऑलरेडी कर सकते हैं। वो क्या है, तो हमने क्या किया, Netsurf ने जोन बनाए और हर एक जोन के लिए जोनल मैनेजर्स है, जोनल ओसीएम्स होते हैं, उसके साथ साथ रीजन है, रीजनल के लिए रीजनल मैनेजर है, रीजनल, अ, ओसीएम होते हैं, साथ ही साथ उस रीजन के एमसीएम मेंबर्स भी होते हैं। कोई भी नया प्रोजेक्ट आता है या कोई भी नई रणनीति करना है तो ये जोन में और रीजन के MCM members, OCM, zonal manager, ये सारे मिलके वो रणनीति करते हैं। अभी एग्जाम्पल की बात करते तो मेरे पास अगर टीम अलग-अलग रीजन में है तो हर रीजन में मैं नहीं जा सकता हूँ, मैं नहीं पहुंच सकता, तो मुझे क्या करना पड़ेगा कि मुझे उस रीजन का जो प्लानिंग हुआ है, जो रणनीति है, वो मुझे अपनानी पड़ेगी और वो रणनीति मुझे टीम को देनी पड़ेगी और जिसकी वजह से मेरा काम एकदम से आसान होने वाला है।
क्या बात सर।
सर, सर मैं कुछ कहना चाहूँगा इसमें। ये रणनीति, रणनीति ये थोड़ा बहुत कठिन शब्द है, मैं थोड़ा सा इसको आसान करता हूँ।
हाँ।
रणनीति मतलब स्ट्रेटेजी।
हाँ,
अभी देखो कि strategy plays a vital role in team vision, in team development and self development. मतलब हमें जीतने के लिए हमारी एक स्ट्रेटेजी होनी चाहिए। क्या आप लोग जीतना चाहते हो? यस।
हंड्रेड परसेंट।
देखो कल का ये, कल से हम लोग यहाँ पे हैं और कल हम लोग जो शाम का जो हमारा सेशन हुआ था उसमें बहुत सारे लोगों ने हमें यह कहा कि सर ये जो माहौल बना है, ये जो Fastrack का ट्रेनिंग हमने लिया है, ये ट्रेनिंग बहुत ज़बरदस्त ट्रेनिंग है, इसमें हमें सीखने को मिला है। हमें पहले ऐसा लगता था कि इतने ब-, इतना दूर जाके हम लोग क्या करेंगे, लेकिन हमारा पैसा वसूल हो गया। ऐसे बहुत सारे लोगों ने बोला और लोगों ने यह भी कमिटमेंट किया है कल हमें कि सर जनवरी में जो Fastrack आएगा इसमें हम लोग दस दस लोगों को हमारे दोनों साइड से लोगों को लेके आएंगे। तो ये क्या हुआ, ये आपका हुआ विजन है ना, ये आपका एक सपना है। लेकिन ये सपना पूरा करने के लिए आपको एक रणनीति मतलब स्ट्रेटेजी तैयार करनी पड़ेगी। अभी ये स्ट्रेटेजी आप कब तैयार करेंगे? ये स्ट्रेटेजी आपको इसी महीने में नहीं, इसी साइकिल में जब आप अभी जाएंगे ना आज रात को घर पे, वहां पे आपको करनी है। और ये स्ट्रेटेजी क्या होनी चाहिए? अगर मुझे दस दस लोग अगर मेरे मुझे जनवरी में Fastrack में चाहिए तो यही दस लोग कौन है?
ये पहले आपको उतारना पड़ेगा। ये 10 लोगों का ये महीने में, मतलब आने वाले साइकिल में सुपर अचीवर हो रहा है क्या, तीस तीस हो रहा है क्या, कुछ लोगों का क्लब Netsurf आप लोगों ने दिया है तो वो हो रहा है क्या, तो इसके ऊपर हमें क्या करना पड़ेगा, इसके ऊपर पूरा फॉलोअप करना पड़ेगा। इसके बाद में यही लोग दिसंबर में कल जाके उनके नीचे से कुछ सुपर अचीवर होते हैं क्या, कि जिनके जरिए ये जो लोग हैं नवंबर के ये Fastrack में आ सकते हैं और आपका जो सपना है, आपका जो विजन है, इस स्ट्रैटेजी के हिसाब से पूरा हो सकता है। और इसलिए मुझे लगता है कि सर इस प्रकार की स्ट्रैटेजी आज आवश्यक है इन लोगों के लिए आगे बढ़ने के लिए।
क्या बात है सर।
आ, सर अभी ये सभी लोगों ने अपने अपनी स्ट्रैटेजी या रणनीति बताई। आ, मैं थोड़ा सा इसको कंक्लूड करने की कोशिश करूंगा कि ये जो स्ट्रैटेजी है या रणनीति है, ये दिमाग में सिर्फ नहीं चाहिए।
हम्म
देखो, एक जब अच्छा घर बनाया जाता है ना, जो एक दो तीन चार जनरेशन चलता है, ये घर जो बनता है पहले पेपर पे बनता है।
हम्म
वो पेपर पे ये पूरा ड्राइंग किया जाता है कि हमको घर कितना बड़ा करना है, नीचे कितना जाना है, क्या-क्या लगेगा, लोखंड, ईंट, सीमेंट, स्लैब कब होगा, क्या-क्या कब होगा। तो ये पूरा प्लानिंग पहले पेपर पे होता है, जिसको हम बोलते हैं ब्लूप्रिंट। उसके बाद वो घर बनाया जाता है एक्चुअल में। तो ऐसा घर जब बनता है ना, तो ये घर दो तीन चार जनरेशन चलता है। लेकिन आपने ये भी देखा रहेगा, जो ईंट की भट्टी रहती है, वहाँ जो वर्कर काम करते हैं उनका भी घर बनाया जाता है, उसका कोई ब्लूप्रिंट नहीं होता है। उधर के वर्कर के लिए ईंटों के ऊपर ईंट रखी जाती है, ऊपर पतरा डाला जाता है, वही उसका घर रहता है। वो घर कितना जनरेशन चलता है, जनरेशन छोड़ो, जैसे ही सीजन खत्म होता है वही ईंटें उठा के लास्ट में लारी में भरी जाती है और लारी में चली जाती है।
चली जाती है।
तो ऐसा सिर्फ सोचने से या मन में रखने से कोई स्ट्रैटेजी वर्क होने वाली नहीं है। As a leader, serious leader, हमको क्या करना पड़ेगा, अपना हर पंद्रह दिन का पहला एक ब्लूप्रिंट बनाना पड़ेगा। आपके टीम में कितने लोग सुपर बिगिनर हो रहे हैं, कितने लोग सुपर अचीवर हो रहे हैं, किसका क्या अचीवमेंट करना है, वो पहला पेपर पे ड्रॉ होना जरूरी है। इसके लिए उसको कितना टर्नओवर लगेगा वो पेपर पे लिखना जरूरी है। इसके लिए उसके कितने ज्वाइनिंग लगेंगे वो पेपर पे लिखना जरूरी है। इसलिए कितने गेस्ट कवर करेंगे वो लिखना जरूरी है। ये गेस्ट कब कवर करेंगे, वन टू वन कब होगा, ग्रुप मीटिंग होगा, सेमिनार, वेबिनार, जितना डिटेल में आप ब्लूप्रिंट बनाओगे उसमें ज़्यादा टाइम डालोगे। मैं गारंटी के साथ बोलता हूँ, जिसका ब्लूप्रिंट बहुत अच्छा है उसका जो भी टारगेट है वो कम समय में और आसानी से अचीव होता है। तो ब्लूप्रिंट बना के ही आगे जाना चाहिए, ऐसा मेरा बोलना।
मतलब ब्लूप्रिंट बनाओ फिर रणनीति बनाओ, ये सर ने यहां पर बताया। यहां पर हमारे जितने भी Fastrack अचीवर है, ये 100% एक जबरदस्त माइक्रो ब्लूप्रिंट जो है इसको बनाएंगे, एक स्पेसिफिक रणनीति बनाएंगे और जनवरी में जब Fastrack में आएंगे तो एक बहुत बड़े टीम के साथ Fastrack Training में या फिर Fastrack अचीवर आपकी टीम से आप कर सकते हो। तो उसी के साथ मैं एक अलग क्वेश्चन के ऊपर फिर से आना चाहूंगा कि हम सब लोग, ये हमारे जो Fastrack अचीवर है, ये अपने आप की ग्रोथ करना चाहते हैं, अपने टीम की ग्रोथ करना चाहते हैं। तो मुझे आपसे सभी से ये जानना चाहता हूं कि ये फास्ट ग्रोथ जो है ये टीम की, ये कैसे करनी चाहिए? दहीतुले सर।
आ, मैं बोलना चाहूँगा एक्चुअली टीम का ग्रोथ करने के लिए, स्पीड में ग्रोथ करने के लिए कई सारे अलग अलग पॉइंट्स हैं, लेकिन उसमें से सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट जो मुझे लगता है वो हमें थोड़े बेसिक्स के ऊपर काम करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। जैसे हम देखते हैं कि कोई बड़ा बिल्डिंग बनाना है, सौ मंजिला, डेढ़ सौ मंजिला, तो उसका फाउंडेशन जितना स्ट्रांग रहेगा उतना वो बिल्डिंग ऊपर जाता है। तो Netsurf में बेसिक्स मतलब सबसे पहला आता है that is FDM, fresh distributor meet. Team में जैसे जैसे नए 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 लोग आते हैं तो उनका एफडीएम होना जरूरी है। एफडीएम लेने वाले जो हमारे लोग हैं उसकी संख्या बढ़ना भी बहुत जरूरी है, क्योंकि एफडीएम के माध्यम से होता क्या है, हम बोलते हैं ना यूआरएन, यूजर, रिटेलर और नेटवर्कर, तो सही लोगों को सही टाइम पे सही डायरेक्शन अगर मिलेगा ना तो इससे ग्रोथ बहुत ज़्यादा होता है। अभी जो है उससे भी डबल गुना ग्रोथ करने की ताकत उसमें है, तो एफडीएम होना जरूरी है।
जी।
इसी के साथ साथ दूसरा अगर बेसिक पॉइंट है that is CFC, calling, follow up और क्लोजिंग जैसे बोलते हैं। तो ये अगर नीचे लोग करते हैं, कोई कर रहा है उसके नीचे कर रहे हैं, उसके नीचे कर रहे हैं, जितना डुप्लीकेशन फास्ट होगा उतना ज़्यादा स्पीड मिलेगा, उतना ज़्यादा ग्रोथ मिलेगा। और तीसरा सबसे इंपॉर्टेंट बात है that is one to one करने वाले लोगों की संख्या। जिसके टीम में वन टू वन करने वाले लोगों की संख्या ज़्यादा रहेगी उस टीम का ग्रोथ डेफिनेटली हमेशा ज़्यादा रहेगा, ऐसा मुझे लगता है।
ओके जी।
आ, सर मैं यहाँ पर कुछ बोलना चाहूंगा। देखिए, Direct Selling इंडस्ट्री वर्ल्ड का सबसे ग्रोइंग इंडस्ट्री है।
हम्म
तो यहाँ पर बिजनेस क्या होगा, एक तो आपका ग्रोथ होगा, नहीं तो डाउन होगा, समांतराल कभी भी होने वाला नहीं है।
नहीं है,
और ऐसा हर किसी का टीम में एग्जाम्पल है, जो कोई टीम आपका बहुत ज्यादा ग्रोथ ले रहा है और कुछ टीम डाउन ले रहा है। ऐसा एक एग्जाम्पल मैं देना चाहूंगा खुद Netsurf का। Netsurf का बिजनेस 2019-20 में Netsurf ने टर्नओवर किया था 270 करोड़ का। उसके बाद 20-21 में लॉकडाउन आया। लॉकडाउन में अचानक सबको डिजिटल में कन्वर्ट होना पड़ा। उसमें Netsurf का बहुत सारा टीम डिजिटल में कन्वर्ट हुआ और कुछ टीम नहीं हो पाया। लेकिन Netsurf बहुत अच्छा प्लानिंग के साथ काम किया और Netsurf का ग्रोथ जो 270 करोड़ का टर्नओवर था, लॉकडाउन होने के बाद भी Netsurf Netsurf का टर्नओवर को 412 करोड़ में लेके गया। ये क्यों हो पाया, इस बात को समझना बहुत ज्यादा जरूरी है, क्योंकि Netsurf ऐसे प्लानिंग किया, ऐसे आपको भी आपका टीम का प्लानिंग करना पड़ेगा। जो टीम ग्रोथ नहीं ले रहा है उसके साथ आपको एक्टिविटी बढ़ाना पड़ेगा, प्लानिंग करके काम करना पड़ेगा। तो आपके टीम में कुछ भी टीम का बिजनेस डाउन जाता भी है तो भी आपका टोटल बिजनेस कभी भी डाउन नहीं जाएगा, 100% ग्रोथ के साथ आप आगे बढ़ेंगे। मतलब एक्टिविटी होना बहुत ज्यादा जरूरी है, तो ग्रोथ 100% आएगा ही आएगा।
क्या बात है जी सर।
यस सर, इसके ऊपर मैं थोड़ा बोलता हूं।
टीम को ग्रोथ फास्ट लाने के लिए आपको ये चीज करना पड़ेगा, आपका रेफरेंस नंबर आपका खुद का कंपनी है वो समझना बहुत ज़रूरी है। आपके नीचे जो जो आदमी जो लॉगिन हो रहा है वो कोई इंसान नहीं है, वो खुद का कंपनी चलाने के लिए आपके पास आ रहा है। मैं यहाँ पे थोड़ा आपको इंट बताता हूँ। बाहर में जो कंपनीज है वो बहुत स्ट्रगलिंग करके ही स्टार्ट होता है, वो आसान से नहीं स्टार्ट होता है, बहुत स्ट्रगलिंग रहता है स्टार्टअप जो रहता है। वो बाद में क्या करता है, वो स्टार्टिंग का जो टाइम है उसको हम स्ट्रगलिंग टाइम बोलते हैं, बहुत एफर्ट लगाते हैं वो लोग। बाद में तब वो लैंडिंग पोजीशन में पहुंचता है ना, वो एक काम करता है, स्ट्रगलिंग टाइम में पेमेंट तो डिस्ट्रीब्यूट होता ही रहता है, जो लैंडिंग पोजीशन में आते ही उसका इनकम में पचास परसेंट के ज़्यादा वापस इन्वेस्ट या खर्चा करना शुरू करते हैं ना, उसका ग्रोथ बहुत हो जाते हैं। ऐसे ही हम यहाँ पे हमारे जो लोग हैं, हमारे साथ जो जुड़ रहे, उसका इनकम क्विक से बढ़ाना है। इससे सोचो क्या हो रहा है, कंपनी तो इनकम पे आउट डिस्ट्रीब्यूट कर रहा है, उसके साथ आपका टीम में इनकम बढ़ा, वो भी री इन्वेस्ट होने लगा, आपका टीम का ग्रोथ कोई नहीं रुक सकता है।
क्या बात है सर।
आ, बहुत अच्छा पॉइंट गुरु का भी था, मैं थोड़ा आगे बोलूँगा। देखो, ग्रोथ करना है मुझे मेरा टीम का, तो नॉर्मली इंसान है ना आजू बाजू भी देखता है। अगर मेरा परफॉर्मेंस कम है किसी और से, मतलब मैं कंपैरिजन करता हूँ, अगर मेरा परफॉर्मेंस दूसरी टीम से कम है तो मैं फ्रस्ट्रेट हो जाता हूँ, डीमोटिवेट हो जाता हूँ। अगर मैं ऐसी टीम के साथ कंपैरिजन करता हूँ जो टीम का परफॉर्मेंस मेरे से डाउन है, तो मैं और कॉन्फिडेंस हो सकता हूँ।
हम्म, बरोबर।
और ये दोनों चीज़ों में नुकसान हो सकता है, क्योंकि मैं डीमोटिवेट हो गया तो भी लॉस में जाता हूँ, और कॉन्फिडेंस हो गया तो भी नुकसान है।
हम्म,
तो मेरा ऐसा मानना है, तुम्हारा टीम जो है उसका परफॉर्मेंस जो है उसके साथ आपका कंपटीशन होना चाहिए। मेरा लास्ट साइकिल में कितना टर्नओवर गया, कितना अचीवर्स गया, क्या हुआ, उसके साथ मेरा कंपटीशन होना चाहिए। किसी दूसरे के साथ कंपटीशन कंपैरिजन नहीं होना चाहिए, क्योंकि हर एक टीम का सोच अलग होता है, एरिया अलग होता है, लोग अलग होते हैं और काम करने का तरीका अलग होता है। जब आप अपना ही परफॉर्मेंस हर पंद्रह दिन का बीट करना स्टार्ट करोगे, एक दिन ऐसा आएगा कि आपका टीम कभी नीचे आएगा ही नहीं, ऑलवेज ये ग्रोथ में चला जाएगा और टीम का बहुत बड़ा ग्रोथ भी होगा।
जी सर।
थोड़ा मैं इसमें ऐड करना चाहूँगा कि कुछ लीडर ऐसे होते हैं कि जिनको सक्सेस मिलता है,
हम्म,
सक्सेस मिलने के बाद सेटिस्फाई सेटिस्फाई लेवल में चले जाते हैं या कुछ युगो आता है, तो हमें ऐसे लीडर्स को, ऐसे लोगों को ये बताना चाहिए कि ये जो सक्सेस मिला है आपको, जो एक बार मिला है वो बार बार मिलना चाहिए।
हम्म,
बार बार मिलने से ही करियर होता है। ये कैसे होगा? तो टीम में जो लोग हैं उनका भी सक्सेस करने की जिम्मेदारी आपकी है।
हम्म,
मतलब जैसे हमारे Pathfinder में जो Super Track है उनकी अचीवमेंट करवे, कर, करवा के देनी चाहिए, जो फास्ट, Fastrack में उनकी अचीवमेंट करवाना, उनकी मेंटेनेंस करना, ये उन्होंने करना चाहिए। जब ये करेंगे तो टीम की भी सक्सेस होगी। अगर टीम की सक्सेस होती रहेंगी तो हमारी सक्सेस बार-बार हमें मिलती जाएंगी।
और 100% टीम की ग्रोथ होगी। जी सर,
सर, इसमें मैं बोलना चाहूँगा कि अगर कोई भी टीम का ग्रोथ होना चाहिए तो मैं बोलना चाहूँगा कि उनका सोच, सोचने का नजरिया जिसको बोलते हैं एटीट्यूड, वो बदलना होना जरूरी है। कहा जाता है कि Direct Selling में सक्सेस तभी मिलता है जब 90% आपका एटीट्यूड चेंज होता है, 10% काम होता है। देखिए Direct Selling में अगर कोई भी लीडर खुद के लिए काम करेगा, खुद के इनकम के लिए काम करता है, वो लीडर फेल्योर होता है। जो हमारे टीम का इनकम सेट करने के लिए काम करता है उसका नेचुरल ग्रोथ हो जाता है। मतलब मैं बोलूँगा कि हमारे पास एक बहुत अच्छा सिस्टम है, जैसा देबू सर ने बताया कि वी ट्वेंटी थ्री जो सॉफ्टवेयर है वहाँ पे क्या किया कि एक कैप्टन है, उसके अंदर उसके नीचे प्लेयर है, तो हर कैप्टन ने सोचा कि मुझे मेरे 10 लोगों का इनकम सेट करना है, जिस, जिस, जिसको घर चले इतना इनकम सेट करना है। और हर एक आदमी अगर यही सोचना चालू, चालू करेगा कि मुझे मेरे 10 लीडर का इनकम सेट करना है, तो मैं बोलूँगा कि वो टीम कभी भी डाउन में नहीं आएगी, वो टीम 100% ग्रोथ में रहेगी, 100%।
क्या बात है, थैंक यू सो मच. उसी के साथ मैं आखिरी, हाँ सर के पास आता हूं।
यस, मुझे ऐसा लगता है कि एक 3 टीयर प्लान होना चाहिए। हमारा जो टोटल टीम है ना, वो 3 हिस्सों में बटा हुआ है। सबसे पहले अपर मैनेजमेंट, मतलब सीएमडी क्लब, सीएमडी प्लस, करोड़पति हो सकते हैं। एक है मिडल मैनेजमेंट, जिसमें ऑफ सिल्वर, ओएसजीडी से हमारे सारे लीडर्स होते हैं, और एक है फील्ड टीम जो फील्ड पे काम करता है। तो ये तीनों जो लेवल है ना, इनके गोल सेट होने ज़रूरी है। ये तीनों लेवल का एस्पिरेशंस अलग-अलग है। तो हमारा जो एक्टिविटी है या जो भी प्रोग्राम्स हो रहे हैं, ये उनके गोल्स के अनुसार होने चाहिए। और ये एक्टिविटी इतनी सारी होनी चाहिए कि एक मोमेंटम आना चाहिए। ये मोमेंटम बहुत ज़रूरी है। ये मोमेंटम ही है जो टीम को ग्रो कर सकता है, ऐसा मुझे लगता है।
ओके, तो यहां पर बहुत सारे सवाल हमने यहां पर देखे, लगभग मैंने इनको 15 अलग-अलग सवाल पूछे। एक सवाल आपसे पूछना चाहूंगा, क्योंकि आप सब लोग Netsurf में सक्सेसफुल हो, Netsurf में आप प्रूवन लोग हो, तो मैं आप सब लोगों से ये पूछना चाहता हूं कि what is success mantra in Netsurf? Sir
अ, मजदूर हाथों से काम करता है, कारागिर जो है हाथ और दिमाग से काम करता है, और कलाकार जो है हाथ, दिमाग और दिल से काम करता है। अगर हम कलाकार बनेंगे तो Netsurf में लीजेंड बन सकते हैं।
क्या बात है,
आ, मैं एक ही बोलूंगा कि टीम के साथ है ना, दिल का रिश्ता रखो।
दिल का रिश्ता रखो। जी सर,
मुझे ऐसा लगता है टीम बड़ी नहीं, अच्छी होनी चाहिए।
या
मुझे ऐसा लगता है रिल-, अ, अ, रिलेशनशिप जो है वो मेंटेन करनी चाहिए सभी के साथ।
टीम यूनिटी, यही हमारे सक्सेस का राज है।
हमारा स्ट्रेंथ है हमारा ब्रेन, उस पर सही तरीके से प्रोसेस करो और सक्सेस देखो।
क्या बात है।
मेरा टीम टीम नहीं है, मेरा टीम परिवार है। जो परिवार के साथ करता हूँ वही मैं टीम के साथ करता हूँ।
अ, मेरा ये कहना है, सिचुएशन कुछ भी रहे, कोई भी रहे, फील्ड पे टिके रहो, यही बात कहना चाहूँगा।
सर,
सर मेरे मत से कंटिन्यूअस सक्सेस चाहिए तो continuous learning and continuous teaching, तो सक्सेस मिलता रहेगा।
मैं बोलना चाहूँगा कि सिर्फ बोलना नहीं कि ये कैसा काम करना है, तो वो काम कैसा होता है वो भी करके दिखाना चाहिए। इसीलिए बोला जाता है कि genuine leader do not say how to do, they shows how it's done.
Uh, sir मुझे लगता है खुद का स्ट्रांग शेड्यूल बनाना चाहिए और टीम के साथ भिड़ के काम करना चाहिए।
क्या बात है।
Strong communication with team for consistent growth.
Okay, तो यहां पर हमारे सभी 12 सक्सेसफुल मेंटोर्स ने, सभी पैनलिस्ट ने उनके सक्सेस के मंत्रा यहां पर हमें बताए हुए हैं। तो सभी पैनलिस्ट का एक बार जोरदार तालियों के साथ मैं धन्यवाद देना चाहूंगा, जोरदार तालियों के साथ मैं धन्यवाद देना चाहूंगा।